अध्याई 491-510 आखिर आधिकाल के इश्वरिय सम्राट वर्तमान इश्वरिय सम्राटों से कहीं अधिक शक्तिशाली थे. उनके पास और भी कई तरकीवे थी. यदि वे कुछ इश्वरिय सम्राटों के खिलाफ भी बचाव नहीं कर सकते थे, तो वे अभी भी अपने लिए इश्वरिय सम्रा वे शायद बहुत पहले ही खोद कर निकाले जा चुके थे। उन्होंने इससे कैसे खोजा। मैंने सुना है कि उन्होंने दो पवित्र जानवरों को पकड़ा और उनके मुह से इसके बारे में सीखा। ऐसा नहीं था कि ये जियाओने इसके बारे में नहीं सोचा था लेकिन उनके पास उन्हें आसानी से रोकने का कोई तरीका नहीं था। को दबाने का लक्ष्य था। यह इश्वरी ये समराटों का भी विरोध कर सकता था। हाला कि यह तरीका केवल उन इश्वरी ये समराटों के लिए उप्यूक्त था जो मर चुके थे ये जियो नहीं। यह ऐसा ही था जैसे दो लोगों के पास दस हजार डॉलर थे। एक व्यक्ति जो मृत्यू के कगार पर था निश्चित रूप से उस दस हजार डॉलर की परवा नहीं करेगा। यहां तक कि अगर उसे यह सब फेकना पड़े तो भी वह हिचकिचाएगा नहीं। जहां तक एक जीवित व्यक्ति का सवाल है उससे दस हजार डॉलर फेकने के लिए कहना सवाल से बाहर होगा। यदि ये जियाओं ने अपने शरीर में कानून उर्जा का उप्योब किया तो यह गंभीर श्रिंखला बद प्रतिक्रियाओं की एक श्रिंखला का कारण बनेगा। सबसे डरावनी बात यह थी कि इससे उनकी खेती पर असर पड़ेगा। अगर इसे ठीक से नहीं किया गया तो इससे उसकी खेती भी गिर जाएगी। खेती में एक बूंद कोई साधारन बूंद नहीं थी। उसके बाद वह इसकी भरपाय के लिए कानून की उर्जा का इस्तिमाल करेगा। इस तरह की चोट किसी की प्रतिभा को नुकसान पहुचाएगी। यह ठीक वैसा ही था जैसे गर्भवती होने पर एक महिला सामान्य रूप से बीमार हो जाती है। अगर वह बीमार हो जाती तो वह कुछ दवा लेती, कुछ पोशक तत्वा खाती और अपने शरीर को फिर से भर लेती। वह बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। ब्वितिय, अगर वह गर्भवती होती और बच्चे को जन देती, तो उसकी शारीरिक फिटनेस निश्चित रूप से 100% कम हो जाती। भविश्य में वह कितना भी खुद को भर ले, वह उसकी भरपाए नहीं कर पाएगा। इसलिए ये जियाव अपने शरीर में कानून की उर्जा का बलेदान नहीं करेगा ताकि एक पवित्र जानवर को सील कर सके। हाला कि यह जरूरी नहीं की एक बुरी चीज थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि वास्तव में इश्वरिय समराट के मकबरे में प्रवेश करने की आप नहीं था। दो देव कुलों ने पूरे देव वंश को वहां नहीं लाया था बलकि उनमें से केवल एक छोटा सा हिस्सा था। ऐसे में उन्हें कबर को तोड़ने के लिए दूसरी जगहों से और लोगों को इकठा करने का तरीका खोजना पड़ा। क्या उन्होंने आश्चर्य से पूछा क्या इश्वरिये समराटों ने प्रवेश नहीं किया। नहीं। जिया शिनई ने अपना से रहिलाया। इश्वरिये बादशा आसानी से प्रवेश नहीं कर सकते। कुछ समय पहले ऐसा ही एक मामला सामने आया था। इश्वरिये समराट की समाधी का कुछ हद तक परीक्षन किया गया था। यदि कोई इश्वरिय समराट प्रवेश करता है तो यह इश्वरिय समराट के मगबरे की स्थापना से सबसे आधिक प्रतिक्रिया का कारण बनेगा जिसके परिनामस्वरूप विस्फोर्ट होगा। अगर चीजे गलत हो जाती हैं तो न केवल इश्वरिय समराट की कब्र में सभी संसाधन नश्ठ हो जाएंगे बलकि इससे इश्वरिय समराट भी गिर सकता है। यह जियाओ के मुह का कोना हिंसक रूप से फटकने से खुद को रोप नहीं सका। बहुत निर्मम अनाधी युक्के वे इश्वरिय समराट इसी और के द्वारा खोदी जाए। शायद दूसरा पक्ष अपना शरीर भी निकाल लेगा और कुछ अजीब हरकते करेगा। उदाहरं के लिए कुछ महत्वपूर्ण स्थानों को काट देना। कोई इससे स्वीकार नहीं करना चाहेगा। है ना। चूनकी वे इससे स्वी प्रवेश करेगा। हाला कि यदि इश्वरिय राजा अंदर जाता है तो वही इश्वरिय समराट की कब्र को खोलने में सक्षम नहीं हो सकता है। यही मुख्य कारण था कि इश्वरिय समराट के नीचे के अस्तित्व इश्वरिय समराट की कब्र में प्रवेश कर सकते क्या आपको जाच से कोई नतीजा मिला? मैंने किया, ऐसा कहा जाता है कि इश्वरी ये समराट के मगबरे को खोलने और उसमें प्रवेश करने में सक्षम होने के लिए गौडसलेयर दाइरे के पाच्वे स्तर से उपर 9999 अस्तित्वों की आवश्यक्ता होती है. ये जियो ने सिरहिलाया. वह जानकारी बहुत पहले से जानता था लेकिन उसने शुरुवात में यह नहीं कहा. ऐसा इसलिए था क्योंकि अगर उसने सब कुछ बहुत विस्तार से कहा, तो जुवान युवान कभीले को निश्चित रूप से उस पर शक होगा. उसका मकसद क्य था. यदि उसने केवल ईश्वरिय समराट के मगबरे के अस्तित्व का उलेक किया, तो हुवान युवान कभीले के द्रिश्चिकुन से सोच रहा था. कभी-कभी ऐसा ही होता था. यदि आप किसी बात को बहुत स्पष्ट रूप से समझाते हैं, तो दूसरे आप पर विश पिश्वास नहीं करेंगे. अच्छा ही हुआ कि वह ज्यादा दूर नहीं गए. क्या दोनों पक्षब लोगों की भरती कर रहे हैं? जिया शिनई ने जवाब दिया. हाँ, हालाकि गौड़सलेयर दायरे के पाच्वे स्तर से उपर 99999 अस्तित्व बहुत आधिक नहीं थे, छे महान देव कुलों में से सभी वहाँ नहीं थे. वे जितने लोगों को ला सकते थे, उनकी संख्या सीमित थी. वे इस आवश्यक्ता को पूरी तरह से पूरा नहीं कर सके. इसलिए एक छोटी सी चर्चा के बाद, वे पास के ताराक शेत्रों से कुछ निम्न स्तरिय देव कुलों की भरती करेंगे. जब तक वे एक गॉडस लेयर दायरे के पाच्वे स्तर से उपर हैं, वे आ सकते हैं और इश्वरिय समराट की कब्र की खोज में शामिल हो सकते हैं. इसके अलावा, कोई फर्क नहीं पढ़ता कि ये कौन है, वे जिन संसाधनों को लुटते हैं, व लेकिन आभर रहा था. उम्मीद के मुताबिक, बड़े प्रभाव वाले लोगों से काम करवाना आसान था. उनकी दक्षता को देखें, सीधे पास के ताराक शेत्रों से भरती. दबन, बेशक छे देव कुलों को भी अपने स्वयम के देव कुलों से पर्याप्त जनशक्ती मिल सकती थी. हाला कि इश्वरीय समराट की कब्र को खोलने में कम से कम एक महीने का समय लगेगा. इसके अलावा, वे अधिक जनशक्ती खो सकते हैं. उसी समय, वे जनशक्ती की कमी के कारण अपने देव वंश को एक सुरक्षित घेरा में डाल सकते थे. गोडसलेयर दायरे क पाच्वे स्तर से उपर के कई मार्शल आर्ट मास्टर्स जिन्हें पास से भरती किया गया था, उन्हें तोपके चारे के रूप में भरती किया गया था. अगर वे मर गए तो हो. यहां तक कि अगर वे मरते नहीं थे, तो उनके द्वारा प्राप्त संसाधनों को उनके साथ समान रूप से साजह किया जाता था वे ज्यादा नहीं खोएंगे सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि भरती किये गए मार्शल आर्ट मास्टर सबसे मजबूत थे इश्वरिय राजा के दायरे के पाँचवे स्तर को पार करना उनके लिए शायद असंभव था इस बीच छे महान देव कुलों में नौवे स्तर के इश्वरिय राजा थे नौवे स्तर के इश्वरिय राजाओं का सामना करते हुए भले ही वे इश्वरिय समराट की कब्र में प्रवेश करते हैं और कुछ अच्छा सामना करते हैं वे इसे उनसे छीन नहीं पाएंगे इसके बारे में कैसा है आप मेरे लिए एक जगा की व्यवस्था करने का तरीका सोचते हैं समय आने पर आप मुझे साथ ला सकते हैं जिया शिनई ने सिरहिलाया मैं जिया परिवार के एक मार्शल आर्ट मास्टर के रूप में आपके लिए एक पहचान बनाऊंगा समय आने पर आप मेरे पीछे पीछे आ सकते हैं मैं दूसरे पक्ष का दिखावट नक्षा आपको दे दूंगा आप छिपाने की तक्नीक का उप्योग कर सकते हैं और आपके लिए परीक्षा पास करना आसान होना चाहिए मैं कोटा की रिपोर्ट बाद में करूंगा बुजर जाने के बाद हमें बस इश्वरिय समराट की कब्र के खुलने का इंतजार करना होगा ये जियों ने सिरहिलाया फिर जैसे उसने कुछ सोचा हो वो फिर से बोला चार महान देव कुलों से कितने इश्वरिय समराट आये हैं चार आ गए जैसा सोचा था ये जियों की आँखों में सतरक्ता का संकेत दिखा ऐसा लग रहा था कि उसे अभी भी पहरे पर रहना है इश्वरिय राजा के दायरे के सात्वे स्तर से आगे प्रत्येक स्तर के बीच का अंतर स्वर्ग और प्रित्वी के बीच के अंतर जैसा था पिछला क्रॉस रियलम युद्ध डेटा इश्वरिय समराट पर लागू होने के लिए उप्यूप नहीं था वह नहीं जानता था कि इस समय वह इश्वरिय समराट से किस हद तक लड़ सकता है वह कितनी चालों का आदान प्रदान कर सकता था क्या यह केवल एक चाल हो सकती है शायद वह एक चाल भी नहीं टिक पाया आखिरकार जब उसने पहले आकाश में जाकने के लिए अपने मूल शिश्य का उप्योब किया था जुवान युवान कभीले के इश्वरिय समराट और नीदल एंडवल्ड कभीले के इश्वरिय समराट इसे सपष्ट रूप से महसूस कर सकते थे इसलिए वह वास्तब में निश्चित नहीं था कि इश्वरिय समराट कितना मजबूत था यदि यहां के दो इश्वरिय समराट अन्यद दो इश्वरिय समराटों का विरोध कर सकते हैं तो क्या वही इश्वरिय समराट की कब्र में इश्वरिय राजा के दाइरे के नौवे स्तर तक आगे बढ़ पाएगा? यदि वह आगे बढ़ सकता तो वह इतने सारे तरीकों की मदद से एक इश्वरिय समराट का विरोध करने में सक्षम हो सकता था. फिर भी अभी भी एक इश्वरिय समराट था जिसका कोई विरोध नहीं कर सकता था दिन के अंथ में दूसरी पार्टी अभी भी बहुत मजबूत थी संख्या में दमन एक दर्द था इसे भूल जाओ मैं बस एक बार में एक कदम उठाओंगा इस बिंदू पर उनके पास कोई अच्छा विचार नहीं था उसे इश्वरिय समराट की कबर पर जाना पड़ा क्योंकि इश्वरिय समराट की कबर में घुसने के बाद इश्वरिय सामराज्य के खजाने का रहसे उजागर हो सकता है इश्वरिय सामराज्य के खजाने के सामने आने से पहले उन्हें एक और उन्नती करने का तरीका सोचना था तब ही उसके पास यह देखने का मौका होगा कि क्या वह दूसरे पक्ष द्वारा इश्वरिय सामराज्य के खजाने की खोज करने से पहले इश्वरिय समराट के दाएरे में आगे बढ़ सकता है केवल उस तर तक आगे बढ़ने से ही वह कानूनों की सारी शक्ती को अपने शरीर में समाहित कर पाएगा भले ही वह उन सभी को एक साथ परिश्वरित न कर सके लेकिन कम से कम वह उन्हें अपने शरीर में समाहित कर सकता था ताकि दूसरे उन्हें छीन न सके नीचे की दिव्य क्रिस्टल खदाने लगभग खोदी जा चुकी थी फुवान लिवली और अन्य लोगों के कठिन प्रयासों के तहट उन्हें भी नहीं पता था कि उनके हाथों में कितने दिव्य क्रिस्टल थे वे देव्य क्रिस्टल उन्हें Minor Destiny तकनीक का उप्योग करने में मदद कर सकते थे जिस गती से Minor Destiny तकनीक ने आध्यात्मिक उर्जा को जलाया वह बहुत तेज थी भले ही उसके शरीर में Creation Masterpiece तकनीक हो जिसने उसे बिना किसी सीमा के आध्यात्मिक उर्जा को अफशोशित करने की अनुमती दी यह Minor Destiny तकनीक की खपत के लिए नहीं बना सकता था विशेश रूप से भविश्य में इश्वरिये समराट के क्षेत्र में कौतुक से निपटने के लिए उसे रेंकों को पार करना पड़ सकता है ऐसी परिस्थितियों में दिव्य क्रिस्टल एक बहुत अच्छा उपभुज्य बन गया था जो उसे अपनी आध्यात्मे कूर्जा को शीघ्रता से पुना प्राप्त करने की अनुमती दे सकता था फिलहाल उसे पहले से ही कुछ शीर्श्रेनी की कवच और कीमती कलाकृतियों का निर्मान करना चाहिए उनका पिछला कवच पर्याप्त स्तर का नहीं था यह अब ईश्वरिय राजाक्षेत्र के आठवे स्तर पर उसकी वर्तमान साधना से मेल खाने में सक्षम नहीं था यदि वह बहतर कवच बना सकता है तो उसके पास भविश्य में ईश्वरिय समराट के विरुध जीतने की अधिक संभाव नहोगी था जैसा कि उसे बताया गया था उस समय उसने उन सभी सामगरियों को इकठा किया जो उसने पूरे इतिहास में जमा की थी और उन्हें कवच बना दिया था चाहे वह सामगरी हो जो उसने विभिन इश्वरिय राजाओं की कबरों से प्राप्त की थी या त्वचा जो उसने पवित्र जानवरों को मारने के बाद चीली थी ये जियाओं ने उन सभी का उप्योग किया उसे कवच की दो परते बनानी थी, जिन में से एक कथोर थी वो हिल नहीं सकता था, इसलिए उसे बाहर से सक्त लेकिन अंदर से नर्म बनाना पड़ा उसे ये सुनिश्चित करना था कि वो जूरों को ठीक से हिला सके बाहरी परत को बिना किसी नुकसान के इश्वरिय राजा के दाएरे के नौवे स्तर से उपर की क्षती का सामना करने के लिए परियाप्त कथोर होना था इस तरह अगर उसका सामना एक इश्वरिय समराट से होता, तो उसे विरोध करने का मौका मिल सकता था यदि वह इश्वरिय राजा राज्य के नौवे स्तर की क्षती का सामना भी नहीं कर सकता था, तो इश्वरिय समराट का विरोध करने की बात करने की कोई आवश्यक्ता नहीं थी कवच के लचीले हिस्से में अच्छा लचीलापन होने के साथ साथ पर्याप्त कथोरता भी होनी चाहिए ताकि यह आसानी से तूट न जाए यद्यपी मुख्य रक्षा बिंदू कवच की बाहरी सामगरी थी यहा परिहार्य था कि कोई चमड़े के कवच पर हमला करेगा जो आंतरिक भाग से जुड़ा था इसके अलावा ये जियाओ ने इश्वरिय सामराज्य के खजाने से कानूनों की शक्ती का एक हिस्सा भी निकाला और कवच को मजबूत करने के लिए जाली बना दी इस तरह यह आत्म मरम्मत की क्षमता के साथ साथ कवच में एक निश्चित मात्रा में बुद्धि मत्ता जोड़ सकता है ये जियो के वास्तविक हमले को बढ़ा सकता है और दुश्मन के हमले की विशेष्टाओं को भी कमजोर कर सकता है कानूनों की सर्वशक्ति मान शक्ती बहुत उप्योगी थी ये जियो द्वारा कवच की उपस्तिती को बेहत स्टाइलिश बनाया गया था यह उनके पिछले जीवन में किसी फिल्म या टीवी श्रिंखला में शीर्श्रेनी के कवच जैसा था हाला कि वह एक आभासी कल्पना थी जबकि उनकी वास्तविक थी बहुत सारी नर्म सामगरी होने के कारण ये जियो ने एक और लबादा बनाया उन्होंने लबादे में स्पेस वार्पिंग मास्टरपीस तक्नीक विशेश रक्षा और मतिभरम की क्षमता को जोगा इस तरह भले ही वह बेहोश हो गया हो फिर भी लबादा उसे भागने में मदद कर सकता था इसे एक ऐसी चीज के रूप में माना जा सकता है जो एक महत्वपून क्षन में उसकी जान बचा सकती है जिसक्षन कवच का निर्मान हुआ सभी दिशाओं में सुनहरी रोशनी फैल गई तहखाने में जमीन एक बार फिर टुकडों में कट गई भयानक द्रिश्य ने ये जियाओ को बेहद हैरान और भावनाओ से भर दिया कवच का वह सेट कीमती कलकृतियों की स्तर पर सोप्रतिशत था ये जियों ने अपना दाहिना हाथ हिलाया और ग्रेड ड्रेगन को बुलाया उन्होंने उत्कृष्ट तकनीक का प्रसार किया और कवच पर एक रेखा बनाए पूरी प्रक्रिया के दोरान कवच शतिग्रस्ट नहीं हुआ था इस पर सिर्फ एक बेहद कमजोर स्प्रेच दिखाई दे रहा था उस द्रिश्य को देखकर ये जियों खुद को थोगा उत्साहित किये बिना नहीं रह सका वह सफल हो गया था इसके अलावा कानूनों की शक्ती के प्रभाव में इसमें पहले से ही एक निश्कित स्थर की चेतना और खुद को सुधारने की क्षमता थी यह अपने आप ठीक होने लगा उस पर छोटा सा खरोंच पलक जपकते ही पूरी तरह से ठीक हो गया C. परफेक्ट के रूप में यह जियों ने अपने शरीर पर कवच पहन रखा था यह उनके शरीर के काफी करीब था कवच में आध्यात में कूर्जा को अफशोशित करने की विशेशता थी अगला सबसे महत्वपूल्ण खंड था नामकरंग, आखिरकार वे सबी चीजे थी जिन में पहले से ही आध्यात मिक्ता थी यह समझ में नहीं आया कि उनका कोई नाम भी नहीं था हाला कि तुझ जियों के लिए यह स्पष्ट रूप से उस तरह की कीमती कलाकृतियों को बनाने से भी अधिक कठिन था वह दूसरों के बिल्कुल विप्रीत था हो सकता है कि अन्य लोग हजारों वर्षों के बाद भी एक कीमती कलाकृति बनाने में सक्षम नहों लेकिन वह इसे कुछ दिनों में बना सकते थे हाला कि अगर दूसरे कुछ मिंटों में एक अच्छा नाम लेकर आ सकते हैं तो उन्हें कुछ सौद दिनों की आवश्यक्ता हो सकती है उसे क्या कहा जाए ये जियाओ ने अपने मंदिरों को रगणा ज्वलन्ट ड्रेगन कवच्छ हाला कि इसका ड्रेगन से कोई लेना देना नहीं था जब वह रोया तो अजीब लगा हम, गोल्डन बेल शील्ड, लोहे की कमीज, डैनियल, जियो मिंग, लियू नेंग, बुई फेन, निकोलस जाओ सी, लियू शियाओ कुई, वांग दाहोंग, फ्रोस्ट का दुख, एपोफिस, गंदगी जमीन पर गिर गई मेरा सिर इतना दर्द कर रहा है कि यह फटने वाला है, डी, एमेन, यह होना चाहिए क्योंकि गोल्डन बुग दिव्या आत्मा नामकरन में बहुत निराश्टी, इसलिए इसने मुझे उतना ही बुरा बनने के लिए प्रभावित किया, यह जियो ने अपने सिर पर दस्तक और इसके बारे में ध्यान से सोचा, कवच को लिटिल ड्रागन क्यों नहीं कहते, यह ग्रेट ड्रागन का पूरक होगा, आखिरकार ग्रेट ड्रागन पहले बनाया गया था, इतने लंबे समय तक साथ देने के बाद उनमें गहरा रिष्टा हो गया था, इसलिए उन्हें कम इसे कोई दर्जा तो देना चाहिए, लबादे को थरी ड्रागन कहा जाता था, ठीक है, समस्या पूरी तरह से हल हो गई थी, उस समय राजा जूओ अंदर आया, जब उसने यह जियो को देखा, तो उसने उत्साह से कहा, यह जियो, मैंने आखिरकार पौराने की इश्वरिय क्षेत्र में सफलता पूर्वक कदम रखा है, हाँ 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 हाँ, आज हम दोनों को ठीक से सेलिब्रेट करना चाहिए, यह जियो ने सिर हिलाया, हमें ठीक से जश्न मनाना चाहिए, दुपहर के समय, मैं लियोली से कुछ व्यंजन बनाने के लिए मंगवाऊंगी, एह, कवच की ताकत से बहुत दूर थी, यह ऐसा था जैसे कवच एक अंतहीन समुद्र था, वो समुद्र से पूरा समुद्र नहीं देख सकता था, यह जियो ने फिर सिर हिलाया, मैंने अभी इसे बनाया है, इसका उप्योग सुरक्षा के लिए किया जाता है, यह बहुत प्राजा जोओ के दिमाग में वह घ्यान नहीं था, वास्तव में वह अकिला नहीं था जिसे उन चीजों की ऐसी चेतना नहीं थी, समराटजिंड और अन्य लोगों में भी ऐसी चेतना नहीं थी, ऐसा इसलिए था क्योंकि कीमती शिल्पृति की अवधारना कुछ ऐसी थी जिसे सामान ये गौड रियल मार्शल आर्ट मास्टर भी नहीं जानते होंगे। कुवा, ये जियो ने एक ऐसे उत्तर के बारे में सोचने की कोशिश की जिसे समझना आसान था। आप इसे इश्वरिय समराट क्षेत्र के उपर मार्शल आर्ट मास्टर्स द्वारा उप्योग किये जाने के रूप में समझ सकते हैं। ना, ये एक पल के लिए उसने महसूस किया कि जो कुछ हो रहा था उसका दिमाग उसे संसादित नहीं कर सका। ये जियाओ एक इश्वरिय समराट नहीं बन पाया था, लेकिन उसके पास पहले से ही एक इश्वरिय समराट स्तर का खजाना था। क्या उस साथी की सहायक सुविधाय हमेशा इतनी उन्नत होंगी? अब आपके पास ऐसे कितने खजाने हैं? ये जियो ने अपने हाथ में लिये हुए महान ड्रेगन को हिलाया। कहते हैं. क्योंकि कबच और हथियार पुरक हैं, एक सामने और एक पीछे, इसलिए उन्हें ग्रेड ड्रेगन और स्मॉल ड्रेगन कहना आसान है। क्या देखाम आदमी जैसी नहीं थी. अरे हाँ, तुम अब ऐसे उच्चे कोटी के अस्त्र शस्त्र और कवच बना रहे हो? क्या आप उनका उप्योग कर सकते हैं? मैंने सुना है कि बेहद उच्च श्रेनी के हथियारों और कवच को नियंत्रित करने में सक्षम होने के करती है. आपकी वर्तमान साधना के साथ यदि आप उस तर तक नहीं पहुचे हैं, तो इसे नियंत्रित करना खतरनाक होना चाहिए है न? ये जियो ने सिरहिलाया. ठीक है, मेरी वर्तमान साधना इश्वरिय समराट किस तर से अधिक दूर नहीं है. मैं अब भी इसका इस्त करूंगा. यह कहने के बाद, राजा जोओ मुडा और चला गया. खाने को क्या था? कौन अभी भी खाने के मूड में होगा? ये जियो जैसे संकी के साथ खाना असहज होगा, है न? ये जियो अवाक था. उसने मूल रूप से राजा जोओ को कुछ पवित्र जानवर का मास द पनुमान लगाया कि वह बहुत जल्दी अपनी साधना को इश्वरियक शेत्र के दूसरे स्तर तक बढ़ाने में सक्षम होगा. कवच और लबादे के उस सेट को तैयार करने के बाद उससे एक सप्ता पहले ही पूरा हो गया था. उस समय, जिया शिनई ने आखिरकार एक और संदेश भेजा. खुल गई थी इश्वरिय समराठ की समाधी. छे महान देव कुलों ने गौड़स लेर दायरे के पाचवे स्तर से उपर 9999 अस्तित्व एकत्र किये थे. स्वाभाविक रूप से इसमें ये जियो भी शामिल था. ये जियो अब तुम इश्वरिय समराठ की कब्र में प्रवेश कर सकते हो. यहां जल्दी से इकठा हो जाओ. उसी समय इरादे का पत्थर उस व्यक्ति के चेहरे पर भी जागिरा था जिसे जिया शिनई ने जिया परिवार से चुना था. सूचना मिलने के बाद ये जियो ने तुरंट दूसरे पक्ष की उपस्तिती क अनुसार अपना रूप बदल लिया. उसके बाद स्पेस वार्पिंग मास्टर पीस तकनीक सक्रिय हो गई और उसका शरीर तुरंट मौके से गायब हो गया. जब वह फिर से प्रकट हुआ तो वह पहले ही जिया परिवार के सभास्थल पर पहुँच चुका था. उसका रू जियुवान कभीले के लोगों ने एक सूची आयोजित करने के बाद लोगों को धीरे-धीरे आध्यात्मिक हवाई पोत में प्रवेश करने दिया. निंग जियुवान और अन्य लोग केवल नीचे से देख सकते थे, उनकी आखे इर्षय से भरी हुई थी. एक दम बढ़िय वे सभी ईश्वरिय समराट की कबर पर खोजबीन करने जा सकते हैं. यह अफसोस की बात है कि हम केवल यहां से देख सकते हैं. सौन क्विंगक्सियू ने साथ वना दी. इस बारे में हम कुछ नहीं कर सकते. ऐसा इसलिए नहीं है कि हमारी योग्यता बहुत खराब है. हमारी स्तर तक आगे बढ़ने में सक्षम होंगे. क्या वे गौजलेर दायरे के पाच्वे स्तर या उससे उपर की और बढ़ने में सक्षम होंगे. उन लोगों में से जो अब आध्यात्मिक हवाय पोत पर सवार हैं. यंग मास्टर यून के अलावा जो अपने साथ के दशक में थ अगर हम अभी वहां जाते हैं तो हम केवल सभी के लिए बोज बनेंगे. जेंग फेंगुआ ने बेबसी से अपना सिर हिलाया और करवी मुस्कान के साथ कहा, जब वह समय आएगा तो लिली एक भी धंडी हो जाएगी. लिंग शाओयू ने आक्रोश भरे भाव से कहा, ऐसा कौन कहता है? इश्वरिय समराट की समाधी बंदगो भी जैसी नहीं होती. यह सिर्फ इसलिए मौजूद है क्योंकि ऐसा कहा जाता है. शायद हमारे पास अपने जीवन में इश्वरिय समराट की पौरानिक कब्र को देखने का केवल यही एक मौका होगा. अंत में हमारे पा तो उनमें से एक निश्चित रूप से यह जियो था. हाला कि यह जियाओ 30 साल की उम्र तक भी नहीं पहुँचा था. अधिक से अधिक, वह 27 साल से अधिक का होगा. वह 28 साल का भी नहीं था. फिर भी, वह पहले से ही इश्वरिय, प्राजा के क्षेत्र में विलक्षन प्रत सिभा का धनी था. इन तथा कथित युवा उस्तादों को देखते हुए, वह पहले से ही 40 वर्ष से अधिक के थे. उनमें से कुछ को अभी तक इश्वर के क्षेत्र में आगे बढ़ना था. जैसा कि अपेक्षित था, यह जियो अब तक का सबसे महान है. एक छोटी लंबी समय से आध्यात्मिक हवाई जहां जो से भरा हुआ था. उनमें से अंगिनत थे जो जहां तक नजर जा सकती थी वहां तक फैले हुए थे. जब वह पहुँचे तो वे असपश्ट रूप से महसूस कर सकते थे कि कई आध्यात्मिक हवाई पोतों के भीतर 6 अत्यंत शक्तिश काली शक्तिया छिपी हुई थी. ये जियाओ जानता था कि वे 6 इश्वरिय समराट को तुक थे. उसने अपनी धारना को जारी नहीं रखा और बस चुपचाप सभी का अनुसरंग किया. 6 महान देव कुलों की व्यवस्था के तहत उसने जिया शिनई और जिया परिवार के स जब भी बेकार था जब उन्होंने कब्र को उल्टा कर दिया था. ऐसा इसलिए था क्योंकि गौडली किंग्स के मगबरे के अंदर की चीजे ये जियाओ पहले ही ले जा चुका था. वे सामगरी थी जिनका उप्योग लिटिल ड्रेगन को बनाने के लिए किया गया था. आस युवा स्वामी और अन्यत सौ कुलों के गटबंधन के साथ इश्वरिय राजाओं की कुछ कबरों पर लड़े और अंगिनत संसाधन प्राप्त किये. यहां इतने सारे इश्वरिय राजाओं के मगबरे हैं इसलिए अंदर और भी अच्छी चीजे होनी चाहिए. आधिक ह यह देख सकते हैं कि क्या हम इश्वरिय समराट की कबर में और अधिक प्राप्त कर सकते हैं. जैसा कि वे बोल रहे थे, हर कोई पहले से ही एक इश्वरिय समराट की कबर के मुख्य द्वार के सामने आ चुका था. दूरी में और भी कई लोग थे. वे सभी अन्य देवता लिए उत्सुक थे, यह जियाओ अपना सेर हिलाए बिना नहीं रह सका. उन सभी लोगों ने सोचा कि वे इतने भोले होंगे कि बाद में कुछ अच्छी चीजे छीन लेंगे. हाला कि वास्तव में उनके लिए कोई भी अच्छी वस्तु ले जाना असंभव था. उन कुछ इश्वरिय समराटों के बाहर पहरा देने के साथ, जिनके पास ताकत नहीं थी, वे बाहर जाने पर त्वचा की एक परत्खो देंगे. ये जियों ने उसके दिल में विचार किया. अगर उसे कोई अच्छी चीज मिल जाती तो उसे तुरंद जाना पढ़ता. इश्वरिय स समराट के मगबरे के मुख्यक शेतर से दिव्य रक्षीनने के बाद यह बहुत संभावनाती की वह दूसरों के द्वारा महसूस किया जाएगा. यदि वह स्वयम चला जाता है, तो अन्यल लोग हुआन युवान देवता कभीले के बारे में नहीं सोच सकते हैं. आखिरकार अभी भी कुछ देवकुल थे जिन्हें छे महान देवकुलों ने भेजा था. हाला कि अगर वह रुका, तो इस बात की बहुत संभावनाती की इससे एक बड़ा युद्ध छिर जाएगा. हुआन युवान देवता कभीले नुकसान में थे, इसलिए अगर वे लड़े तो बहुत परेशानी होगी. उस समय, कुछ इश्वरिये समराटों के नियंत्रन में, इश्वरिये समराट की कब्र का मुख्यक्षेत्र आखिरकार खुल गया. वह मगबरा जो हजारों वर्षों से खामोश था, आखिरकार खुला गया. अगले ही पल, आध्यात में कूर्जा का एक उच्छाल जो सभी की कलपनाओं को पार कर गया था, बेना रुके तेजी से फटा. यह समुद्र में एक बड़ी लहर की तरह था. गौजलेयर दायरे में कई अस्तित्व इसके बारे में कुछ भी करने में असमर्थ थे, उन्होंने अपने शरीर को स्थिर किया और थोड उत्पन हुई थी. ईश्वरी ये समराट की कब्र में आध्यात्मिकूर्जा वास्तव में इतनी घनी भूत हो गई थी. यह इतना घना था कि हर कोई अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो पा रहा था. हाला कि बहुत जल्दी हर कोई उत्साहित हुए बिना नहीं रह सका. केव इश्वरी समराटों ने आदेश दिया. सभी मार्शल आर्ट मास्टर्ज एक एक करके प्रवेश करें. लाइन काटो या छीनो मत प्रवेश करना शुरू करें. आग्या पाकर सब लोग इश्वरी समराट की समाधी में दाखिल हो गए. शुरू आत में हर कोई अभी भी अप अंत नियंतरंग खो दिया. ऐसा इसलिए था क्योंकि अंदर बहुत सारी अच्छी चीजे थी. बाकी सब चीजों को एक तरफ रख कर अंदर की जमीन को अंगिनत वर्षों की आध्यात में कूर्जा से पोशित किया गया था. यह लंबे समय से उच्चे गुनवत्ता वाले दिव्य क्रिस्टल में बदल गया था. वे बहुरंगी थे और आध्यात में कूर्जा से भरे हुए थे. जब सबने वह मंजर देखा तो उनकी आखे लाल हो गई. इसे चीन लो, मेरा, यह सब मेरा है. जो कोई भी मेरे दिव्य क्रिस्टल को छूने की हिम्मत करेगा, मैं उस से मार डालूंगा. लगता था लोग पागल हो गए है. छीना जपती करने उपर जाते ही उनकी आखे लाल हो गई. इश्वरिय समराटों के लिए वे नियंतरंग जारी रखने के लिए तैयार नहीं थे. एक कारण यह था कि उन्हें केवल संख्या बनाने और इश्वरिय समर की कब्र में प्रवेश करने के प्रतिबंध को पूरा करने के लिए प्रवेश करने की अनुमती दी गई थी. प्रवेश करने के बाद अपने स्वयम के कुलों के अलावा अन्य अब महत्वपून नहीं रह गए थे. दूसरी ओर यह इसलिए भी था क्योंकि इस समय उन्हें ह बाद कमखेती वाले जिया परिवार के सदस्यों का एक हिस्सा भी दिव्य क्रिस्टल के लिए बाहर लर रहा था। उच्छे साधना वाले इश्वरिय समराट की समाधी में उल गए। जिया शिनई ने चुपके से अपनी आवाज प्रसारित की। ये जियो खिया आप अकेले जा रहे हैं या आप हमारे साथ जा रहे हैं। मैं अकेला जा रहा हूँ। कोई बात नहीं। मैं जिया परिवार के इश्वरिय राजा के साथ जा रहा हूँ। यदि आप अकेले जा रहे हैं तो आपको सावधान रहना चाहिए। ये जियो ने सिरहिलाया, अराजक्ता का फाइदा उठाते हुए, उन्होंने स्पेस वार्पिंग मास्टपीस तकनीक का इस्तेमाल किया और तुरंट मौके पर ही गायब हो गए। ये जियो जिसने बड़े समूर को छोड़ दिया था, तुरंट एक जंगली घोड़ा बन गया और नहीं उड़े। इसके बजाए वह काबर के दूसरे आधे भाग की और उड़ गया। उसने सिल्वर ड्रेगन किन की स्मृति को स्कैन किया था, इसलिए वह जानता था कि मकबरे की सनरचना वैसी नहीं थी जैसा की सभी ने सोचा था। सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा कें केंदर में केंदरित था इसके विपरीत ईश्वरीय समराठ की स्थिति किनारे पर थी केंदर में, वास्तव में केवल कुँछ खेती की संसाधन थे जैसे कि खेती की तकनीक गोलिया, स्वर्गिय और सान्सारिक खजाने, कीमती कलाकृतिया, शोधन सामगरी और इसी तरह। पर्याप्ती भले ही उसके पास वे सामरिय नहों फिर भी वह उन्हें छीन सकता था। हाला कि यदि उसकी साधना पर्याप्ती भले ही वह उन सामगरियों को छीनने में काम्याब हो जाता तो यह समभव था कि उसे और भी मजबूत अस्तित्व द्वारा छीन लिया जाएगा। यहीं से समस्या हुई, फिर भी ये जियाओ अभी कुछ समय पहले ही बाहर आया था जब उसने एक अत्यंत कीम्ती दिव्य मश्रूम की खोज की थी. यह एक अत्यंत कीम्ती गोली शोधन सामगरी थी जो गोलियों में विबिन सामगरियों की अस्वीक्रती में मध्यस्थता कर सकती थी यह सोचने के लिए कि यहां वास्तव में इतनी अच्छी बात है यह जियाओ ने अपने बड़े हाथ से हवा को पकड़ लिया और सभी दिव्य मश्रूम जमीन से बाहर निकल आए और तुरंट उसके पास आ गए जमीन पर और मिट्टी नहीं थी और सारी मिट्टी दिव्य क्रिस्टल के अस्तित्व में बदल गई थी अगर ये अंगिनत दैवियस फर्टिको के लिए नहीं होते जिन्हें ये जियाओ ने दिव्य सामराज्य के खजाने के बाहर से खोदा था जो कि वहां से कई गुना अधिक था तो वह शायद उसी क्षन इन दैवियस फर्टिको को खोदने से खुद को रोप नहीं पाता उसने अपना हाथ उठाया और जमीन पर दैवियस फर्टिक परत को विस्फोर्ट से उड़ाते हुए हमला किया उसे जो आश्चर्य हुआ वही यह था कि दिव्य क्रिस्टल के नीचे खाली जगह नहीं थी इसके बजाए यह पूरी तरह से कांसे से बना एक मैदान था कांसे की सतह पर कुछ महीन रेखाये खुदी हुई थी वे पंक्तियां सीधी थी जिनका एक सिरा ईश्वरिय समराट की कब्र के प्रवेश द्वार से जुड़ा था और दूसरा सिरा यह जियाओ के सामने की दिशा से जुड़ा था उसी समय एक या दो लंबवत पटियां भी थी जो उन रेखाओं को जोड़ती हुई इश्वरिय समराट के मगबरे की अन्य दिशाओं की और ले जाती थी यह जियो थोड़ा हैरान था जब जमीन का आकार बनाया गया तो उसकी आखों के सामने चमकीले लाल तरल की कुछ धाराय तुरंट चमक गई यह जियाओ की पुतलिया एक बार फिर सिकुड गई वह स्पाश्ट रूप से देख सकता था कि जो वस्तु अभी अभी उसके सामने से गुजरी थी वह और कुछ नहीं बलकि दिव्यरक्त थी ताजा दिव्यरक्त जिस दिशा से यह दिव्यरक्त आया था वही इश्वरिय समराज्य की कब्र का प्रवेश द्वार था जो की वे अस्तित्व भी थे जो दिव्य क्रिस्टल के लिए लड़ रहे थे उस समय यह जियाओ को एक बुरा पूर्वाभास हो गया था लगा कि उसने कुछ सोचा है प्रारमविक डैवियर सामराज्य में कुल 13 इश्वरिय समराट थे लेकिन वे कई भागों में विभाजित थे उनमें से एक कानूनों की शक्ति थी जो दिव्य सामराज्य के खजाने की रक्षा करती थी दूसरे भाग की तब युद्ध में मृत्यू हो गई थी दूसरा भाग इश्वरिय समराट था जो मरने को तयार नहीं था और भविश्य में पुनर जीवित होने का प्रयास करता था इश्वरिय समराटों को पुनर जीवित करने के लिए इश्वरिय सामराज्य के खजाने से कानूनों की शक्ति की आवश्यक्ता हो सकती है उस समय सर्वोच सनातन के आदेश के कारण आदेम दिव्य सामराज्य को कई मार्शल आर्ट मास्टर्स द्वारा घेर लिया गया था जिन इश्वरिय समराटों ने अंत तक बचाव किया था उनके पास कानूनों की शक्ति को एक साथ इकठा करने और अपने स्वयम के जीवन को समाप्त करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था हाला कि कानूनों की शक्ति प्राप्त करने के लिए उन्हें पहले जागना पड़ा जगाने का तरीका सिल्वर ड्रेगन किंग और अन्य लोगों की तरह ताजा दिव्यरक्त का उप्योग करना था यदि उनका अनुमान सही था तो सिल्वर ड्रेगन किंग और अन्य लोग उस विधी का उप्योग ईश्वरिय समराटों को अंदर से जगाने के लिए करना चाहते थे इश्वरिय समराट के मगबरे की स्थापना के लिए इसे खोलने के लिए 9995 स्थर या गौडसलेयर दायरे के मार्शल आर्ट मास्टर्स की आवश्यक्ता थी इसका कारण था उस परिद्रश्य में जहां सिल्वर ड्रेगन किंग और अन्य दिव्यर रक्त इकठा करने में सक्षम नहीं थे या उस मामले में जहां सिल्वर ड्रेगन किंग और बाकी सभी मारे गए थे ऐसा इसलिए था क्योंकि यदि बाद के देवताओं को प्रवेश करना होता तो उन्हें इतने लोगों को इकठा करना पड़ता उन लोगों के प्रवेश करने के बाद सौप्रतिशत संभावनाती की वे भारी मात्रा में संसाधनों के लिए आपस में लरेंगे मृतक निश्चित थे, जब कोई व्यक्ति मरता है, तो स्वाभाविक रूप से बहुत सारा दिव्यरक्त उत्पन होता है नीचे का कास्यरक्त स्लोट दिव्यरक्त को अफशोशित करेगा और लगातार इश्वरिय समराट को अंदर से जगाएगा ये इश्वरिय समराट जगाना चाहते हैं, जब ये जियाओ ने उस मामले के बारे में सोचा, तो वो एक गहरी सांस लेने से खुद को रोप नहीं सका कितनी बड़ी महत्वा कांच्षा है, इतने लंबे समय तक मरने के बाद भी, वे अभी भी आदेम दिव्य सामराज्य की दिव्य शक्ती को जगाना और फिर से जगाना चाहते थे हाला कि कहने की जरूरत नहीं है, ऐसा करना उनके लिए वास्तव में संभव था ऐसा इसलिए था क्योंकि यद्यपी वे गिर गए थे, उनकी लाशे अभी भी वहीं थी और उनके शरीरों में दिव्य रखत भी भी था उनकी युद्धक शमता को अभी भी आदे से अधिक बनाय रखा जा सकता है मार्शल आर्ट मास्टर्स के रूप में जो कभी एक इश्वरिय समराट के स्तर पर थे, उनकी साधना शायद पहले या दूसरे स्तर के इश्वरिय समराट को भी पार कर गई होगी यदि ऐसा होता, तो उनकी शेश शक्ती अभी भी प्रathम स्थर के इशवरिय समराट ख्षेत्र के आसपास पहुच सकती थी. किसी को यह जानना होगा कि छे महान देव कुलोद्वारा बाहर भेजे गए इश्वरिय समराट केवल प्रतम स्तर के इश्वरिय समराट के दाइरे में थे इस यूग की मार्शल संस्पृती का पहले ही पतन हो चुका था इसकी तुलना प्राचीन यूग की ताकत से नहीं की जा सकती थी वे शायद उन पुरातन इश्वरिय समराटों को पराजित करने में भी सक्षम न हो एक बार वे इश्वरिय समराट बच गए नहीं यदि उनमें से एक भी बच गया तो यह बड़ी परेशानी लाएगा इश्वरिय समराट सिलवर ड्रेगन किन से अलग थे इश्वरिय समराट उसका विरोध करने के लिए परियाप्ट शक्तिशाली थे यही एक कारण था, एक और बिंदू था पुरातन इश्वरिय समराट निश्चित रूप से दिवय समराज्य के खजाने का स्थान जानता था यह वास्तब में परेशानी भरा मामला था इश्वरिय समराज्य के खजाने का स्थान पता था दिवय समराज्य के खजाने को खोलना जानता था कानूनों की शक्ती को आसानी से परिश्कृत कर सकता था और यहां तक कि अपने अस्तित्व का विरोध भी कर सकता था ये जियो वास्तव में इससे बड़े खत्रे के बारे में नहीं सोच सकता था उसने तुरंद जिया शिनई से संपर्क करने के इरादे का इस्तिमाल किया क्या हम हुआन युवान कभीले और नीदरलेंड के कभीले के लोगों को वापस बुला सकते हैं क्या गलत है जिया शिनई का सवाल जल्दी से इंटेंट स्टोन से आगे बढ़ गया ये जियो ने एक बार फिर उत्तर दिया यह एक जाल है आदिकाली इन इश्वरिय समराट हमें एक दूसरे को मारने और उन्हें जगाने के लिए दिव्यरक्त एकत्र करने के लिए उप्योग कर रहे हैं एक बार जब हम पुरातन इश्वरिय समराटों को जगाते हैं तो यह हमारे लिए एक विनाशकारी जटका होगा क्या जिया शिनई आश्चर्य से चिलाए लेकिन जल्द ही उसकी अभिव्यक्ती गंभीर हो गई और उसने कहा भले ही मामला ऐसा ही क्यों न हो हम इन लोगों को अब कैसे जाने दे सकते हैं अगर मैं चाहता भी तो वे तैयार नहीं होते यह जियो को तुरंट सिर्दर्द महसूस हुआ जिया शिने सही थी यह जगह कोई बेतरती बिल्ली या कुत्ते के खेलने की चीज नहीं थी अगर उन्होंने कहा कि वे इसे नहीं चाहते हैं तो वे इसे छोड़ सकते हैं यह एक विशाल इश्वरिय समराट की समाधी थी ना जाने कितने साधन भीतर छिपे थे यहां तक की कई संसाधन ऐसे थे जो इश्वरिय समराटों के लिए बहुत उप्योगी थे जैसा की कहा जाता है धन खत्रे से आता है यदि मृत्यू की वास्तविक संभावना होती भी तो भी इश्वरिय समराट की समाधी पर कोई हारमानने को तैयार नहीं होता यह जियाओ ने अपनी भाहों के बीच की जगह को रगड़ा कोई बात नहीं मुझे अन्य देव कुलों की परवा नहीं है मुझे हुआन युवान कभीले और नीदरलेंड के कभीले के मार्शल आर्ट मास्टर्स को सूचित करना है नाजुक शन में मुझे एक मजबूत निर्ने लेना होगा और समय पर निकलना होगा इसके अलावा एक और बात है यदि आप दूसरे पक्ष से लड़ने से बच सकते हैं तो पूरी कोशिश करें कि आप दूसरे पक्ष से न लड़ें एक बार जब एक मार्शल आर्ट मास्टर मर जाता है तो यह निश्चित रूप से इश्वरिय समराटों के जागरं को गती देगा ठीक है मैं उन्हें तुरंट सूचित कर दूनगा उनसे कहें कि ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दे यदि वास्तव में कोई इश्वरिय समराट पुनर जीवित हो रहा है तो सभी को पहले संभवक्षन में भागने दे जिया शिनई के साथ संबंध काटने के बाद ये जियो ने एक बार फिर से स्पेस वार्पिंग मास्टर पीस तकनीक का इस्तेमाल किया और तेजी से आगे बढ़ी यहां तक कि अगर वे पुनर जीवित करने के लिए उस विधी का उप्योब करना चाहते थे तो भी कम से कम एक बिंदू था पुनर उत्थान को एक पल में पूरा करना उनके लिए असंभव था इसके लिए एक समय अवधी की आवश्यक्ता थी वह समय अवधी उनका मौका था यह जियाओ जहां था वही से तुरंट गायब हो गया जब वह फिर से प्रकट हुआ तो वह पहले ही एक अत्यन साधारन दिखने वाली पहारी पर पहुँच चुका था आदेम पुतली खुल गई और यह जियाओ ने तुरंट इसे स्कैन करना समाप्त कर दिया यह मगबरा दिखने में साधारन लग रहा था लेकिन वास्तव में इसे बहुत सावधानी से बनाया गया था आठ त्रिकोनों में इसे कियांकी स्थिती माना जा सकता है समपूर्ण इश्वरिय समराट की समाधी आठ त्रिकोन के अनुसार बनाये गई थी उन आठ इश्वरिय राजाओं की कबरों को सीमा पर आदेम दिव्य सामराज्य के आठ इश्वरिय समराटों द्वारा रखा गया था वापस जब आदिम दिव्य सामराज ये गिर गया तो कुल 11 इश्वरिय समराट मारे गए उन में से 3 के दिव्य शरीर चकनाचूर हो गए थे और उनकी आत्मा पूरी तरह से बिखर गई थी कुछ भी नहीं बचा था इसलिए उन्हें दफनाने की जरूरत नहीं थी इस प्रकार अभी भी आठ इश्वरिय समराट शेश थे जिन आठ इश्वरिय समराटों को मार डाला गया था वे गुप्त मुहरों का इस्तेमाल ये सुनिश्चित करने के लिए करते थे कि समय बीटने के बाद उनके शरीर का ख्षय न हो उनकी दिव्य आत्माय नश्ट नहीं होंगी और उन्हें पुनर जीवित किया जा सकता है गिरे हुए इश्वरिय समराट आदेम दिव्य सामराज्य के इश्वरिय समराट नालन थे इश्वरीय समराट नालन आदेम दिव्य सामराज्य में सबसे प्रतिभाशाली अस्तित्व था सिल्वर ड्रेगन किन की यादों के अनसार उनके पास स्वर्ग को हिला देने वाली और धर्ती को हिला देने वाली प्रतिभाथी उसके पास शक्तिशाली युद्धक्षमता के साथ 7 शक्तिशाली उपचार तकनीग भी थी वह मौलिक इश्वरिय सामराज्य को पुनर जीवित करने की कुञ्जी था यदि वह जागरित होता, तो वह उन इश्वरिय समराटों को फिर से जीवित कर देता और फिर कानूनों की शक्ती वापस ले लेता, अपनी खेती के आधार को अपनी चरम स्थिती में बहाल कर देता वह बाद की अवस्था के इश्वरिय समराटों का एक समुह होगा, तारों भरे आकाश के नीचे वर्तमान स्थिती पर इसका दूरगामी प्रभाव हो सकता है आठ त्रिग्रामों के स्थान में आठ कब्रे थी और उनमें से एक नौवी कब्र थी ये जियाओ निश्चित नहीं था कि कौन सा इश्वरिय समराट नालन का मगबरा है, इसलिए वह केवल उन्हें एक एक करके मार सकता था यहां तक कि अगर वह पुनर जीवित होने से पहले इश्वरिय समराट नालन को नहीं पास सके, तो कम से कम वह जागरित होने के बाद एक कम इश्वरिय समराट को फिर से जीवित कर सकते थे इसे परोक्ष रूप से उसे कम परेशानी देने वाला भी माना जा सकता है दूसरे पक्ष के ठिकाने की पुष्टी करने के बाद ये जियाओं ने एक गहरी सासली और अपना दाहिना हाथ उपर उठाया ये जियो के नाम पर मेरे सामने सरनी खोलो विस्ने अधिबोधक चिन्ह उधरंड चिन्ह अगले सेकेंड में सरनी स्वचालित रूप से सक्रिय हो गई थी ये जियाओं ने महसूस किया कि उसके शरीर की आधी से आधिक आध्यात में कूर्जा एक पल में समाप्थ हो चुकी थी ये ऐसा था जैसे एक सामान्य व्यक्ति को एक संतोष जनक व्यायाम के बाद ततकाल कुछ गोजी बेरी पीने की आवश्यक्ता हो माइनर डेस्टिनी तक्नीक हर पहलू में अच्छी थी लेकिन जिस गती से आध्यात में कूर्जा जलती थी वह बहुत तेज थी इसके अलावा इसने उससे बिलकुल भी नहीं बताया कि उसे कितनी आध्यात में कूर्जा का उप्योग करने की आवश्यक्ता है इसलिए उसने लापरवाही से इसका उप्योग करने का साहस नहीं किया अगर वह सावधान नहीं होता तो दुश्मन मरने से पहले ही मर सकता था यदि यह एक सामान्य सरनी होती तो यह जियों को निश्चित रूप से माइनर डेस्टिनी तकनीक का उप्योब करने की आवश्यक्ता नहीं होती उसे केवल एक सामान्य विधी का उप्योब करने की आवश्यक्ता थी हाला कि इश्वरिय समराट के मकबरे में सभी सरनियों के साथ कानूनों की शक्ति जुली हुई थी कानूनों की शक्ति पर कबजा करना आसान मामला नहीं था अगर ईश्वरिय बादशा आभी जाए तो भी उसे बहुत मेहनत करनी पड़ेगी सरनी खुल गई और ये जियों ने सीधे उसमें कदम रखा उस मगबरे का इंटीरिय बेहत साधारंग था यह ईश्वरिय समराट की अपेक्षाओं पर खरा नहीं उतरा यह उनकी शांदार अंतियश्टी योजना की आवश्यक्ताओं को पूरा नहीं करता था यह जियाओं ने अनुमान लगाया कि उन्होंने शायद अपने सभी संसाधनों को कबरों में से एक में धेर कर दिया था और यह कब थी जिसे तोड़ना सबसे कठिन था हाला कि वे बाते महत्वपून नहीं थी जो महत्वपून था वह उस इश्वरिय समराट का डिव्यरत था ताबूत से पहले ये जियो आया ताबूत एक अत्यंत कीमती विशेश सामगरी से बना था यह कुछ-कुछ शीशे जैसा था और पूरी तरह पारदर्शी था हाला कि इसमें जीवन को लंबे समय तक चलने और ख्षय ना करने की क्षमता थी यह इश्वरिय समराट के दिव्य शरीर को भी सनरक्षित कर सकता था कोई सोच सकता है कि यह कितना कीमती था भीतर एक अत्यंत रूपवती स्त्री सोई हुई सुंद्री की भाती चुपचाप लेटी हुई थी उसके शरीर पर कुछ धाव थे अंगिनत बार अनुभव करने के बाद भी उनका रखरखाव किया गया था और उनकी मरम्मत नहीं की गई थी कोई कल्पना कर सकता है कि उस समय उसे कितनी गंभीर चोटे लगी होंगी क्या यह महान ईश्वर यह समराथ है यह जियो धीरे से आगे बढ़ा और ताबूत को धक्का दे कर खोला एक विशाल रक्तसार एक सुगंध के साथ मिश्रित होता है जो केवल एक महिला के शरीर पर दिखाए देगा जो उसके नथुने में घुज गया इससे यह जियो को बहुत आश्चर्य हुआ उसने इसे अग्यात संख्या में दसियों हजार वर्षों तक धंक कर रखा था लेकिन वास्तब में समुद्र की कोई गंध नहीं थी पिर भी यह इतना सुगंधित था ताबूप की गुनवत्ता वास्तब में अच्छी तरह से प्राप्त हुई थी यह ताजा और सास लेने योग्य था ताबूप के नीचे कांसे की जमीन पर बने पैटन से जुड़ा था जिसे यह जियाओ ने पहले देखा था यह बहुत स्पश्था की वह इसका उप्योग दिव्यर रक्त को अफशोशित करने और जगाने के लिए कर सकती थी उस समय यह जियाओ ने देखा की दूसरी पार्टी ने अपने हाथ में एक स्पेसियल स्टोरेज रिंग पहनी हुई थी यह है यह जियो की आखे संकुचित हो गई यह अनबूथी वास्तब में एक कीमती कलाकृती थी पौरानिक पुरातन इश्वरियर समराट से अपेक्षा के अनुरूप यहां तक की उसकी स्टोरेज रिंग भी एक कीमती कलाकृती थी यह जियो की शाही जेद सील में इतनी शक्तिशाली भंडारंग शमता थी फिर भी यह एक कीमती कलाकृती नहीं थी कोई सोच सकता है कि वो स्टोरेज रिंग कितनी शक्तिशाली थी अंदर कितने खजाने थे कोई आश्चार्य नहीं कि उस मगबरे के अंदर कुछ भी नहीं था इसके बारे में सोचते हुए सबी खजाने को स्टोरेज रिंग में रखा जाना चाहिए था है ना ये जियाओ ने बिना किसी हिचकी चाहट के अपनी मानसिक उर्जा का इस्तेमाल उन्हें खोजने के लिए किया दुर्भाग्य से भंडारन रिंग में प्रतिरोध करने वाली उर्जा की एक अत्यंत मजबूत परत थी वह स्टोरेज रिंग की शक्ती थी जो उसका विरोध कर रही थी ऐसा इसलिए था क्योंकि उसके सामने इश्वरिय समराट के वल भारी रूप से घायल था और वास्तव में उसकी मृत्यू नहीं हुई थी वह अभी भी इश्वरिय समराट नालन के पुनर जीवित होने की प्रतीक्षा कर रही थी चीटे, अगले सेकेंड में ये जियाओ ने तुरंत अपने माथे को छेदने के लिए ग्रेड ड्रेगन का इस्तिमाल किया उस समय एक अत्यंत शक्तिशाली आक्रोशिपूल्न उर्जा एक जवार की लहर की तरह निकली और ये जियाओ पर हमला कर दिया उर्जा बहुत आधिक शक्तिशाली होने के कारण ये जियाओ लगभग भग गया था अंगिनत वर्षों की प्रतीक्षा के बाद वही इश्वरीय समराट इश्वरीय समराट नालन के पुनर जीवित होने की प्रतीक्षा कर रहा था हाला कि परिनाम यह हुआ कि उसका दिव्य शरीर और उसकी दिव्य आत्मा नश्ठ हो गई मृत्यू के क्षंड में उसने अपना सबसे शातेर पलटवार किया दुर्भाग्य से लंबे समय तक सोने और गंभीर रूप से घायल होने के बाद वह जीवित रहते हुए पूरी तरह से अपनी ताकत का प्रदर्शन नहीं कर सकी अगले ही पल उसने अचानक अपनी आखे खोली वे कैसी आखे थी? यह ऐसा था मानो उन्होंने सितारों और समुद्र को भेर लिया हो वे दिव्या नेत्र थे ये जियो सिल्वर ड्रेगन किंग की यादों से जानता था कि तेरह शक्तिशाली पुरातन इश्वरिय सम्राटों में से तीम के पास दिव्या आखे थी इसके अलावा उन में से एक तारकिय दिव्या आखे थी जो दिव्या आखों की रैंकिंग में 16 वे स्थान पर थी यदि उसने सही अनुमान लगाया है तो उसके सामने उस इश्वरिय सम्राट की दिव्या आखे तारकिय दिव्या आखे होनी चाहिए गंभीर रूप से घायल होने के कारण वो अपने शरीर पर नियंत्रन नहीं रख पा रही थी अपनी आध्यात्मे कूर्जा को मुक्त करने के अलावा वह मृत्यू के क्षण में टॉम रैडर की आत्मा को पूरी तरह से नश्ट करने के लिए दिव्या नेत्र का उप्योग करना चाहती थी यदि यध कोई अन्यव्यक्ति होता भले ही वह नौविस्तर का ईश्वरी राजा होता भले ही वह आध्यात्मे कूर्जा प्रभाव का सामना कर सकता था वह उसकी दूसरी चाल तार्किय दिव्यनेत्र का सामना करने में सक्षम नहीं होता और निश्चित रूप से इसके कारण नश्ठ हो जाता सबसे जहरीला औरत का दिल पुरातन ईश्वरिय समराट वास्तव में भयानक था दुर्भाग्य से वह कदम दूसरों के लिए उप्योगी था लेकिन ये जियों के लिए बेकार था यह और भी बढ़िया बात थी इश्वरिय राजा दायरे का नौवा स्तर कम इश्वरिय समराट दायरे कि उन्नती जैसे ही तारकिय दिव्या आखे ये जियाव से मिली इसने तुरंट प्राथमिक शिश्य के गुनों को सक्रिय कर दिया जो तारकिय दिव्या नेत्र से संबंधित होने चाहिए थे ये जियाव की प्रारंबिक पुतली में एक चित्र ठीक वैसा ही था जैसा कि दूसरे पक्ष का दिव्य नेत्र प्रकट हुआ था। तस्वीर के प्रकट होने से इश्वरिय समराट की दिव्य आख अचानक सिकुल गई जो मृत्यू के कगार पर थी। सपश्ट रूप से वह पहले से ही मूल शिश्य को पहचान चुकी थी। उसकी भावनाओं के उतार चड़ाव के कारण उसके शरीर में उर्जा और भी अधे खिंसक रूप से फूट पड़ी। दुर्भाग्य से वह जो अनादिकाल से पहले ही भारी रूप से घायल हो चुकी थी, अपनी ताकत को उजागर करने में असमर्थ थी। ये जियाओ ने ग्रेड ड्रेगन को दोनों हाथों से कसकर पकड़ लिया और उसे मजबूती से दबा दिया, जिससे वह जरासा भी हिलने दुलने में असमर्थ हो गई। वर्ल्ड डिस्ट्रक्शन एंड ब्लडबेथ मास्टरपीस तक्नीक ने ग्रेड ड्रेगन के तेज ब्लेड का पीछा किया और दूसरे पक्ष के माथे में बेतहाशा उच्छा लाया। अंत में एक अगरबत्ती को जलने में लगने वाले समय को सहन करने के बाद वह पूरी तरह से मारी गई और उसकी आत्मा पूरी तरह से बिखर गई। को मिलाकर वह सफलता पूर्वक उससे मार सकता था। अन्य था अगर यह कोई और होता भले ही वह गौडली किंग दाइरे के नौवे स्थर के शिखर पर कोई होता तो उनकी मौके पर ही मौथ हो सकती थी। हाला कि जल्द ही यह जियाओ के मूँ के कोने मुल गए। पहले इश्वरिय समराट को मारने के बाद वह उस इश्वरिय समराट का दिव्यरक्त प्राप्त कर सकेगा। उस इश्वरिय समराट के दिव्यरक्त से उसकी साधना निश्चित रूप से एक और उन्नती प्राप्त करेगी। जब वह अगले इश्वरिय समराट का सामना करेगा तो निश्चित रूप से इसका प्रभाव बहतर होगा। समय तंग था इसलिए उसने जैसा कहा था वैसा ही किया ये जियों ने तुरंट बलडबात मास्टरपीस तकनीक का इस्तिमाल किया और तुरंट दूसरे पक्ष के शरीर से दिव्यरक्त की एक घनी मात्रा निकाली उलेक नहीं है इश्वरिय समराट का दिव्यरक्त वास्तव मे अत्यंत घना था यह उन 20 इश्वरिय राजाओं से भी आधिक था जिनहें ये जियाओं ने एक ही बार में निकाला था किसी को यह जानना था कि उसके सामने इश्वरिय समराट एक शरीर था जो मृत्यू के कगार पर था और भारी रूप से घायल था उसके शरीर का दिव्य रक्ट बहुत पहले ही उस महान युद्ध में समाप्थ हो चुका था ये जियाओ जानता था कि कई गुप्त तक्निके दिव्यरक्ट का उप्योग करेगी उस तरह की चोटों के साथ युद्ध में अपने दिव्यरक्ट का उप्योग न करना उसके लिए असंभव था दूस प्रतिशत के साथ यह पहले से ही बहुत प्रभावशाली था। फिर भी उसके पास अभी भी बहुत सा दिव्य रक्त था। इश्वरिय समराट वास्तव में इतना शक्तिशाली था कि इसने किसी के भी रोन्ते खड़े कर दिये। परिश्कृत करने के बाद उसके शरीर में साधना पहले से ही आठविस्तर के इश्वरिय राजाक्षेत्र के 70-80 प्रतिशत तक पहुँच चुकी थी। वह अभी भी इश्वरिय राजाक्षेत्र के नौविस्तर एक नए छोटे दायरे में आगे बढ़ने से एक छोटा सा हिस सादूर था। मूल रूप से यदि वह अपने चरम पर एक इश्वरिय समराथ थी तो ये जियो ने अनुमान लगाया कि वह एक कदम में सीधे नौविस्तर के इश्वरिय राजा के दायरे में पहुँच सकता था। दुर्भाग्य से चोटों और कई वर्षों के कर दिया था। फिर भी उन्होंने काफी खेती की थी। वह तब अगले इश्वरिय समराथ के साथ सौधा करेगा। ये जियो ने लापरवाही से एक मुक्का फेका और उसके शरीर को चकना चूर कर दिया। हाला कि उसने सभी दिव्य रक्त को निकाला और परिश्वित किया फिर भी उसका दिव्य शरीर एक इश्वरिय समराथ का दिव्य शरीर था। किसी ने यह गारंटी देने का साहस नहीं किया कि भविश्य में कोई शब परिवर्तन नहीं होगा। यदि वह एक दिव्य लाश में बदल जाती है और उसके साथ फिर से परेशानी का पता लगान को स्कैन करने के लिए किया। अंत में उन्होंने पाया कि अभी भी 7200 से अधिक लोग बचे थे। इससे ये जियाओ मदद करने में असमर्थ हो गया लेकिन कुछ हद तक हैरान रह गया। द्वार छोड़ने से लेकर इश्वरिय समराथ को मारने और इश्वरिय समराथ के र हाला कि इसके बारे में ध्यान से सोचने पर यह वास्तभ में समझ में आया। आदेम दिवय समराज्य के इश्वरिय समराथ मूल रूप से उन लोगों को मारने और उनके शरीर में दिवय रट को लूटने के लिए यहा थे। इसलिए उन्हें एक दूसरे को मारने के लिए प्रेरित करने के लिए संसाधनों का उपयोग करने के अलावा, वे निश्चित रूप से कुछ ऐसे जाल बिछाएंगे जो काफी संख्या में लोगों को मार डालेंगे। हाला कि उस मामले ने ये जियाओ को जगा दिया, उसे अपने समय का सदुपयोग करना था, नहीं तो वो इश्वरिय महराजा जट जाग जाएंगे। उन्होंने स्पेस वॉपिंग मास्टरपीस तकनीक का इस्तेमाल अपने चरम पर किया था, उसके पास इसे देखने का समय भ पहुँच गया, ऐसा इसलिए था क्योंकि इश्वरिय समराट के मकबरे के बारे में जो जानकारी उसने सिल्वर ड्रेगन किन की यादों से प्राप्त की थी, वह उसे दूसरों की तुलना में एक कदम तेज होने और उन मकबरों को आसानी से खोजने की अनुमती दे सकता थ ये जियों के नाम पर इस मकबरे की सरनी खोलो, माइनर डेस्टिनी तकनीक का इस्तेमाल किया गया था और सरनी को तुरंत खोल दिया गया था, ये जियों ने ज्यादा नहीं सोचा और तुरंत प्रवेश कर गया, दूसरा इश्वरिय समराट एक अधेर उम्र का व्यक्ति थ उनके शरीर के आसपास पहले से ही कई प्रतिक्रियाएं आ रही थी, उदाहरं के लिए जब ये जियाओने प्रवेश किया, तो वह सपश्ट रूप से देख सकता था कि उसकी उंगलिया हिल रही थी, उसे प्रतिक्रिया का मौका दिये बिना उसने ताबूत खोल दिया, अचानक अपनी आखे खोली और उसके पास एक भयन कर दहारने का समय नहीं था, ये जियो ने ट्रू ड्रेगन मास्टरपीस तकनीक का प्रसार किया और अपने शरीर पर एक के बाद एक मुके मारे, बूम, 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 धमा का वज्रपात की तरह था, हर हिंसक हमले से उसक शरीर हिंसक रूप से कापने लगता था, कुछ भूसों के बाद उसकी पूरी तरह से सासे थम गई और उसकी मौत हो गई, ऐसा लगता था कि वही इश्वरिय समराट उस महेला के समान भारी घायल नहीं था, हाला कि यह भी एक अच्छी बात थी, इसका अर्थ था कि उसके शरीर में देवियर रक्ट दूसरे पक्ष के रक्ट से थोड़ा अधिक होना चाहिए। दूसरे पक्ष की अनिच्छुक आँखों को देखते हुए, ये जियों ने तुरंत ब्लडबैथ मास्टरपीस तकनीक को सक्रिय कर दिया और दूसरे पक्ष के शरीर में सभी दिवयर रक्त को बाहर निकाल दिया, इसे परिश्कृत करने के लिए अपने शरीर में अफशोशित कर लिया। साथ ही उन्होंने आराम से उनके हाथ से अनबूर्थी लेकर उनकी उंगली में पहना दी। वह अनबूर्थी एक कीमती कलकृती ग्रेट स्थानिक भंडारन अनबूर् वर्तमान युग में कुछ प्रथम या द्वितिय स्तर के इश्वरिय समराटों के पास शायद ऐसा उपचार नहीं था। अपने दिव्यरत को अफशोशित करने के बाद ये जियों ने तुरंत इसे उसी स्थान पर परिश्कृत किया। एक और दिन और रात बीद गई। उ बढ़ा का इश्वरिय राजाक्षेत्र। उस समय, इश्वरिय समराटों के कि आपके और आस्मान में अचानक बिजली का एक बड़ा बादल इकठा हो गया। इश्वरिय समराटों की कब्र में प्रकट होना सामान्य होना चाहिए। शायद यहां पर मरे हुए इश्वर ये समराट, नाराज हैं। उन्होंने हमें अपना मगबरा खोदते हुए देखा, लेकिन वे हमें रोकने के लिए कुछ नहीं कर सके। क्या वे अपना क्रोध नहीं निकाल सकते और थोगा दहार सकते हैं। हाँ हाँ हाँ, मगबरे में ये जियों ने महसूस किया कि उसके शरीर में एक बार फिर से एक नएक शेत्र में खेती की जा रही है। आध्यात में कूर्जा सघन हो गई और ये जियाओ का दिल और अधिक आश्वस्त हो गया। मैं पहले से ही गौडली किन दाइरे के नौवे स शमता के साथ मैं इश्वरिय समराटों के विरुधर लड़ने में सक्षम हो जाऊंगा। इसके अलावा गोल्डन बुप दिव्या आत्मा संचलेशन के अगले चरण से बुझवेगी। ये जियाओ की आखों में उत्सा का एक संकेत चमक उठा। उसने लापरवाही से इश इश्वरिय समराट की लाश को राक में बदल दिया। फिर उन्होंने स्पेस वार्पिंग मास्टरपीस तकनीक का इस्तिमाल किया और मौके पर ही गायब हो गये। उसने इश्वरिय समराट के दिव्यरक्त को पूरी तरह से परिश्कृत नहीं किया था। वह पहले से ही इश्वरिय समराटों को दबाने के लिए परियाब था जो मृत्यू के कगार पर थे। इसलिए उसे अपनी ताकत में सुधार जारी रखने की कोई आवश्यक्ता नहीं थी। एक और बहुत महत्वपूर्ण कारंग था। हाला कि वे मृत्यू के कगार पर थे और अगर वे जाग भी जाते तो भी उनके लिए इश्वरिय समराट की साधना को पूरी तरह से प्रदर्शित करना असंभव था। हाला कि इनसे निपटना उतना आसान नहीं था जितना की जागने के बाद ये गहरी नींद में होते हैं। अगर वह उपर जाता तो वह तुरंत उन्हें एक स्लेश दे देता। यह समय प्रयास और चिंता को बचाएगा। इसके अलावा अगर वह और डेर करता और उन्हें पूरी तरह से जगाने देता तो क्या होता अगर वे एक साथ ही कट्था होते। यह वास्तव में बहुत बड़ी समस्या होगी। खासकर उस इश्वरिय स समराट के क्षेत्र में उन्नत हो सकती थी। यह वाकई घातक होगा। बहुत जल्दी यह जियाओ तीसरे मगबरे पर पहुँच गया। यह जियो के नाम पर मगबरे की सरनी को सक्रिय करे। फिर यह जियाओ ने कदम रखा। कब्र में ईश्वरिय समराट ने अपनी चेतना को पहले से ही सक्रिय कर लिया था वह धीरे धीरे बोलने लगा कौन है कौन इस समराट की कबर में घुसने की हिम्मत करता है दबाव से भरी एक गहरी और सरल आवाज ने रूप को जग जोर कर रख दिया भले ही वह भारी रूप से घायल हो गया था और अंगिनत वर्षों से ग वहों को थोड़ा उपर उठाय बिना नहीं रह सका तुम हो उसे जो जवाब मिला वही एक ठंडी चमक थी वह बहुत शांती से चला गया इससे पहले कि वह कुछ सोच पाता उसे ये जियोद्वारा सीधे नरक भेज दिया गया और ये जियोद्वारा दिव्यरक्ट को पू इश्वरिय समराट का दिव्यरक्ट नहीं था फिर भी उसके शरीर में बचा हुआ दिव्यरक्ट अभी भी एक विशाल आधार आकृती था यह अभी भी काफी नहीं था उसे अभी भी मारना जारी रखना था इश्वरिय समराट सामराज्य की और बढ़ने के लिए उसकी सा बड़ा बंध हो जाता है और यह एक अताश लड़ाए है ये जियो कुछ बुरा हुआ है इश्वरी ये समराग की कब बंध हो गई है उस खबर को सुनकर ये जियाओ बेहद हैरान हुआ जाहिर है उसे ऐसी घटना की उम्मीद नहीं थी ये कैसे हो सकता है नहीं ऐसा लग रहा था कि उसने कुछ सोचा है अपने दिव्य इरादे के साथ ये जियाओ ने पहले ही पता लगा लिया था कि अभी भी 5,000 मार्शल कलाकार बाकी थे जो इश्वरीय समराग की कब्र में प्रवेश कर चुके थे दूसरे शब्दों में 4,999 लोग पहले ही मर चुके थे उन में से पांच्वे स्तर के गौडसलेयर दाइरे के अस्तित्व के साथ साथ उच्च स्तर के अस्तित्व भी थे इतने सारे लोगों के शरीर में दिव्य रख पहले ही एक अत्यंत विशाल स्तर पर पहुँच चुका था दो दिनों में ही इतने लोगों की मौत हो गई ये पुरातन इश्वरिय समराट पुनर जीवित करने के लिए वास्तव में निर्मम थे। हाला कि इसके बारे में ध्यान से सोचने के बाद यह समझ में आया। कौन नहीं जीना चाहता था। इसके अलावा इश्वरिय समराटों की दृष्टी में वे नीच योध्धा कलाकार चीटियों से अलग नहीं थे। ये जियाओं ने अपनी भोहों के बीच की जगह को रगणा। वह चार महान देव कुलों के लोगों और भरती किये गए लोगों से परेशान नहीं हो सकता था। उनका उससे कोई लेना देना नहीं था। हाला कि जुबान युवान कभीले के लोग उसके कारण प्रवेश कर गए थे। इसके अलावा वे सभी तारों वाले आकाश के नीचे एक ही जाती के थे। उनके लिए खड़े होकर उन्हें मरते हुए देखना उनके लिए असंभव था। इसके अलावा अगर सभी को मरना है और उन इश्वरिय समराटों को पूरी तरह से जगाना है तो वह जीवित नहीं रह पाएगा। एक गहरी सास लेने के बाद वह फिर से बोला हुआन युवान कभीले के लोगों को जितना हो सके छिपने दे और फिलहाल तेज किनारों से बचें। विशेश रूप से चार महान देव खुलों के लोगों के साथ लड़ाई न करें। जितना हो सके हताहतों की संख्या कम करने का प्रयास करें। यदि मेरा अनुमान सही है तो ईश्वरिय समराट जागरित होने वाला है। क्या कहा? जिया शिनेची के बिना नहीं रह सकी। इरादे के पत्थर के माध्यम से भी ये जियाओ उस पल में अपने भयानक रूप की कलपना कर सकता था। क्षेत्र में अपनी साधना प्रदर्शित करने में सक्षम नहीं है। हो सकता है कि वे अपनी साधना को केवल इश्वरिय राजा क्षेत्र के शिखर पर प्रदर्शित करने में सक्षम हो। यहां नौवे स्तर के इश्वरिय राजा भी है और नौवे स्तर के इश्वरिय रा वह नौवे स्तर के इश्वरिय राजाक्षेत्र के अंतिम चरण में थी। कुछ शिखर पर पहुँच गये थे जबकि कुछ शिखर पर नहीं पहुँचे थे। फिर ठीक है, मैं जल्द से जल्द जुबान युवान दिव्य जाती को सूचित कर दूंगा। हाला कि मेरी ताकत कम है और ज्यादा विश्वसनियता नहीं होगी, वे शायद मुझ पर विश्वास न करें। मुझे क्या करना चाहिए। ये जियों ने एक पल के लिए सोचा। उसके शरीर में अभी भी दिव्य रक्त का एक अंच्छ था जिसे शुध नहीं किया गया था। यदि वहन्य पुरातन इश्वरिय समराटों के दिव्य रक्त को लेता है, तो वहनिश्चित रूख से इसे चरम सीमा तक परिश्वित करने में सक्षम होगा और खुद को इश्वरिय समराट के दाएरे में पूरी तरह से आगे बढ़ने की अनुमती देगा। उस समय उन्ह इसके अलावा, अपनी शक्तिशाली उन्नती की गती के साथ इश्वरिय समराज्य के खजाने में कानून की उर्जा के साथ मिलकर, यह मध्यस्तर के इश्वरिय समराट के दाएरे में आगे बढ़ने से पहले लंबा नहीं होना चाहिए। जब तक वह उन्शीर श्रेनी की द यदि वे दूसरों पर विश्वास नहीं करते हैं, क्रिपान तलवार अमर का अभी भी कुछ वजन होना चाहिए। कम से कम जेन त्यान्या निश्चित रूप से उसकी बातों पर विश्वास करेगा और नीदरलेंड के कभीले के एल्डर कैंगमिंग भी उसकी बातों पर व उन्होंने अपना संचार समाप्त कर दिया, अगले सेकेंड में ये जियाओ की अभिव्यक्ती थोड़ी गंभीर हो गई। इश्वरिये समराट जाग रहे हैं, हाला कि उनकी खेती इश्वरिये समराट के दायरे की पूरी सीमा तक नहीं पहुंच सकी, लेकिन वे निश्चि इश्वरिये समराट के दायरे में वापस आ गया हो। यहां तक कि अगर वे इश्वरिये समराट के दायरे में वापस नहीं आये थे, तो युद्ध के अनुभब उत्कृष्ट तकनीक, दिव्या आखें, खजाने की कलाकृतिया और अन्य गुप्त तकनीके जो उनके पास इश्वरिये समराटों के रूप में थी, वे कुछ ऐसी नहीं थी, जो साधारन चोटी के नौवे स्थर के इश्वरिये राजाओं की तुलना कर सकें। एक देवता जो नश्वर संसार में पीछे छूट गया था, आखिर वह अभी भी एक देवता ही था। यदि ये रंदवी को हराना चाहता है, तो उसकी साधना के लिए सबसे अच्छा होगा कि वह नौवे स्थर के इश्वरिये राजा के दाएरे में उपर उठे। हाला कि वर्तमान में उसके द्वारा उप्योग किये जाने वाले दिव्यरक्त के साथ यह अभी भी नौवे स्थर के अगले स्थान पर पहुँचे। उसी समय, हुआन युवान कभीले, नीदलेंड वल्ड कभीले और चार महान देव कुलो के मार्शल आर्ट मास्टर्स ने पहले ही एक मदबरे की खोच कर ली थी और इसके लिए एक दूसरे का सामना कर रहे थे। यह ऐसा था जैसे वे यह प्रतिसपर्धा कर रहे थे कि कौन अधिक मजबूत है। यूँचांद किंग जब से हम 30 साल पहले अलग हुए थे, हम दोनों के पास फिर से मारपीट करने का मौका नहीं है। उस समय, मैंने तुम्हें आधी चाल से हरा दिया था। मुझे आश्चर्य है कि क्या तुम आज भी मुझे आधी चाल से हरा सकते हो। यूँचांद किंग ने अपने हाथों को अपनी पीठ के पीछे रखा और सुन लेइफू को उदासींता से देखा। सुन लेइफू, हम सभी इश्वरिये राजाक्षेत्र के शिखर पर हैं। क्या इतनी छोटी सी चाल खेलना तुमने अभी देखा कि तुम्हारे साथ तीन अन्य मार्शल आर्ट मास्टर थे, इसलिए तुम मुझे उकसाना चाहते थे और फिर मुझे मारने के लिए दूसरों के साथ हाथ मिलाना चाहते थे। फिर वापस तुम मुझसे आधी चाल से हार गए। अब तुम अब भी को कभी अपना प्रतिद्वंद्वी नहीं माना। सुन लेइफू की आखे अचानक थंडी हो गई और थंड़क की कुछ किरने निकली। युन चांद किंग सही थे। उनके पास वास्तब में यह विचार था। ऐसा इसलिए था क्योंकि वह जानता था कि अकेले अपने खेत उत्कृष्ट व्यक्ति नहीं था। जबकि युन चांद किंग जुवान युवान कभीले में अपनी पीली के सबसे उत्कृष्ट व्यक्ति थे। सामान में परिस्थितियों में एक देव वन्ष एक शीर्ष प्रतिभा को पोशित करने के लिए बहुत प्रयास करेगा जिन प्रमुक युन चांद किंग से तुलना नहीं कर सकती थी। हाला कि इतने लोगों के सामने वह गुस्सा नहीं कर सकते थे। उसने नौवे स्तर के इश्वरिये राजा के रूप में अपना आचरन खो दिया था। उसने उपहास किया और जारी रखा। युन चांद किंग अ आपके हुएन युवान देवता कभीले की रैंकिंग से उपर हैं। हम कुछ ग्रूप अटेक्स कॉनरेल ट्रिक कैसे खेल सकते हैं। यू चांद किंग की आँखों में थंडी चमक आ गई। लूओ लिश्वी उसके बगल में नीदरलेंड के कभीले के शीर्ष नौवेस्त हैं वो ही इश्वरिय समराट की कब्र में संसाधन हैं। हम एक पल के लिए भी अपना साहस दिखाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। यू चांद किंग ने एक गहरी सास ली और अपने दिल में गुस्से को दबाने की पूरी कोशिश की। लूओ लिश्वी सही थी। कुछ भ हो गई। उसने जोर से चिल लाया, आईपी, 6, 110, क्या, आप एक कदम उठाने की हिम्मत नहीं करते, क्या आप मुझसे हारने और चेहरा खोने से दरते हैं, या तुम मुझसे लड़ने की हिम्मत नहीं करते, एक बार ये शब्द कहे जाने के बाद उपस्थित चार महान दे जेन तिन्या, जो पीछे खड़ा था, जिया शिनई की रिपोर्ट सुनकर चोंग गया, वह तुरंत यून चानकिंग के पक्ष में आया और एक गुप्त संदेश प्रेशित किया, वरिष्ठ यून, नाराज मत हो, प्रिपान तलवार अमर ने संदेश भेजा है, वह चाहता है कि हम जल्दी से पीछे हटे और इस इश्वरिये समराट की कबर के लिए लड़ाई में भाग न ले, यून चानकिंग रह गया, वह मुड़ा और एक हैरान भाव से उसकी ओर देखा, उसकी आखे कुछ खाली थी, जेन तिन्या ने गंभीर भाव से सिरहलाया, उसकी निग अली बार आप इतने भाग्यशाली नहीं होंगे, चलिए चलते हैं, जैसे ही उसने आदेश दिया, अन्यल लोग तुरंत उसके पीछे हो लिए और चले गए, नीदरलेंड के देव कबीले के लिओ लिश्वी ने सपश्ट रूप से यह उमीद नहीं कि थी कि वह अचानक अ हुमा और हुवन युवान देवता कबीले का पीछा किया, नेदरवरल्द देव कबीले के अन्य मार्शल आर्ट मास्टर्स ने तुरंत पीछा किया, चार महान देव कुलो के युद्ध कला के उस्ताद भी उस दृश्य को देखकर भ्रमित हो गए, उन्हें समझ नहीं आ र राज है, भले ही उनकी समग्रशक्ति ओसे कम हो, वे इश्वरिय समराट की शांदार कब्र को इतनी आसानी से नहीं छोड़ेंगे, उनका अनुसरन करें और देखें कि क्या उन्हें कोई नया संसाधन मिला है, प्रित्वी आत्मा देवता कबीले के इश्वरिय राजा ने ए उनके पास क्या अच्छे अफसर हो सकते हैं, वे बस हम से दरते हैं और सीधे हम पर हमला करने की हिम्मत नहीं करते, इसलिए उन्होंने बचना, चुना, चलो अब और समय बरबाद मत करो, इस मगबरे को खोलो, भीता रवश्य ही बहुत सी अच्छी बाते चिपी होंगी, ज चार महान देव वंच के सदस्यों के मूं के कोने सिकोडने के अलावा और कुछ नहीं कर सके, जब तक वे उस मगबरे को खोलते, अंदर के खजाने शायद इतने आधिक होते कि उन्हें मौत के घाट उतारने के लिए काफी होता, इश्वरिय समराट, अंदर एक पुरातन इ आगे बढ़े और सरनी को तोड़ना शुरू कर दिया, हाला कि उसी क्षण कब्र से अच्चानक एक अजीब आभार इसने लगी, भाय चांद के अभी क्या हुआ, महान इश्वरिय समराट की कब्र को खोजना हमारे लिए आसान नहीं था, हम क्यों पीछे हटे, वहां कितने स अगर हम उन सभी को चार महान देव कुलों को देद दें, तो क्या इससे उनकी ताकत नहीं बढ़ेगी? युन चानकी ने एक गहरी सासली और गंभीर अभिव्यक्ती के साथ कहा, मैं विशिष्ट स्थिती के बारे में निश्चित नहीं हूँ, लेकिन यह आदेश जुवान युवान देवता कभीले की क्रिपान तलवार अमर द्वारा दिया गया था, इसलिए मेरे पास इसके अलावा कोई विकल्प नहीं है, उसकी बात सुनो और पीछे हटना शुरू करोू. लुओ लिश्वी दंग रह गई, वह कमोबेश क्रिपान तलवार अमर का नाम जानता था, क्योंकि जब वह पहली बार यहां आया था, तो कैंगमिंग ने उसे उसके बारे में पहले ही बता दिया था. उस समय, लुओ लिश्वी क्रिपान तलवार अमर से भी चौक गया था. उसने यह भी सोचा था कि जुवान युवान देवता कभीले में एक नया पैत्रिक प्रेगन प्रकट हुआ था. हाला कि क्योंकि उसने क्रिपान तलवार अमर को पहले कभी नहीं देखा था, वह नहीं जानता था कि वह कैसे कर रहा था. अंत में उन्होंने युन चानकिंग के मुह से क्रिपान तलवार अमर का नाम फिर से सुनने की उमीद नहीं की. इसके अ देखो. मुझे भी यकीन नहीं है. दूसरी पार्टी वास्तव में कौन है? यह समाचार मुझे जिया परिवार की जिया शिनई ने बताया था. युन चानकिंग ने अपनी निगाहे जिया शिनई की ओर लगाई और जिया शिनई ने तुरंत उत्तर दिया. जहां तक उनकी पहचान की बात है. मैं भी निश्चित नहीं हूँ. उन्होंने ही मुझसे संपर्क करने की पहल की और मुझे इश्वरिय समराट की कब्र के अंदर के मामलों के बारे में बताया. जिया शिनई ने जूट बोला. हाला कि इस बात की बहुत संभावना थी कि ये जिया औबाद की इससे उसे गुस्सा आएगा या नहीं. जिया शिनई बहुत स्पष्टी की भविश्य में जुवान युवान कबीले में ये जियो की स्थिती निश्चित रूप से कम नहीं होगी. उसे उसके साथ एक अच्छा रिष्टा बनाना था. इस कारण से युन चानकी को धोखा देने से ज्यादा नुकसान नहीं होगा. उसने तुमको क्या कहा? उन्होंने मुझे बताया कि इश्वरिये समराट की कब्र में विभिन इश्वरिये समराट वास्तव में पुनर जीवित होने का अफसर लेना चाहते थे. क्या कहा? सभी के हाव भाव अचानक बदल गए जै से उन्होंने कुछ असाधारन सुना हो. इश्वरिये समराटों का पुनरुत्थान होने वाला था. वो कोई मजाक नहीं था. इश्वरिये समराट के मकबरे को एक बार फिर से सील कर दिये जाने के बाद उनमें से सबसे मजबूत इश्वरिये राजाक्षेत्र के शिखर पर यह भी कहा कि यद्यपी वे इश्वरिये समराट जागेंगे, वे सभी अति प्राचीन यूप के दोरान भारी रूप से घायल हो गये थे. यह उनके मरने के बराबर है. जिस साधना स्तर को वे अप्रदर्शित कर सकते हैं वह इश्वरिये राजाक्षेत्र के अधिक्तम दिल कर लेते. एक पल के लिए रुकने के बाद लुओ लिश्वी मदद नहीं कर सका लेकिन पहली में पूछा. हाला कि चुन की इश्वरिये समराट अपनी पूरी ताकत प्रदर्शित करने में असमर्थ हैं, इसलिए हमें उनसे दरने की कोई आवश्यक्ता नहीं है. आप ह साथ ही, वो हमारे दिव्यरक्त का उप्योग उनकी खेती को पुनर स्थापित करने के लिए भी कर रहा है. अगर हम लड़ना जारी रखते हैं, तो इसकी बहुत संभावना है कि वे इश्वरिये समराट के दाएरे में वापस आ जाएंगे. पर्यावरन, या, अगर ऐसा होत है, तो हम बड़ी मुसीबत में पर जाएंगे. इसके अलावा, उन्होंने कहा कि इश्वरिये समराट जल्द ही जागेंगे. यद्यपी हमारे पास विरोध करने के लिए गौडली किन के चरम पर प्रतिभाशाली मार्शल आर्ट मास्टर हैं, क्योंकि दूसरा पक्ष निम् मजबूत करने के लिए अफशोशित किया जाएगा. लड़ने का कोई मतलब नहीं है, इसके विप्रीत यह केवल दूसरे पक्ष की खेती को मजबूत करेगा. जैसे ही उसने कहा कि एक अत्यंत भायानक आभा अचानक पीछे से भड़ा कुठी. जब वह अत्यंत भायानक कन महसूस की. दोनों के भाव अत्यंत गंभीर थे. अभी, वह क्या था? जेन तिन्या कापते हुए पूछने के अलावा और कुछ नहीं कर सकती थी. युन चानकींग ने उत्तर दिया, यह एक इश्वरिय समराथ था. यदि मेरा अनुमान सही है, तो यह वैसा ही होना चाहि यह जैसा कृपान तलवार अमर ने कहा था. अनादी युक का इश्वरिय समराथ वास्तव में बहरा, गया, फिस, हर कोई मदद नहीं कर सकता था लेकिन ठंडी हवा की सास ले सकता था. उनके शरीर पर बाल खड़े होने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते थे. यह ऐसा था म पानों उनके पैरों के तलवों से लेकर उनके सिर के उपर तक खंड़क थी. पुरातन इश्वरिय समराथ वास्तव में पुनर जीवित हो गया था. क्या यह बहुत भायानक नहीं था? लुओ लिश्वी ने गंभीर अभिव्यक्ति के साथ कहा. हाला कि एक चीज है जो अभ भी ठीक है. दूसरे पक्ष का प्रभामंडल वैसा ही प्रतीत होता है जैसा क्रिपान तलवार अमर ने कहा था वह उतना प्रबल नहीं है. वे अभी तक इश्वरिय समराथ के दाएरे में नहीं पहुँचे हैं. वे केवल इश्वरिय राजाक शेत्र के शिखर पर हैं. ऐसा पास युद्ध के अनुभव का खजाना है जो हमसे कहीं अधिक है. समान स्तर पर लढ़ने पर वे अभी एक निश्चित लाब रखते हैं. सौभाग्य से हम अभी जल्दी से भागे. नहीं तो हमें भी इसमें घहसीटा जा सकता है. हाला कि चार महान देव कुलों में चार श सकता. एक साथ जोड़ा गया यह बलनव जागुत इश्वरिय समराट से निपटने के लिए परियाप्थ होना चाहिए. हाला कि यह उसे मारने के लिए परियाप्थ नहीं हो सकता है. यह कमोबेश उसे पीछे हटाने के लिए परियाप्थ है. मैं अभी नहीं जानता कि पान तलवार अमर आगे क्या करेगी? लूओ लिश्वी ने अपना सिर हिलाया और आह भरी. यह साथ ही आता है और बिना किसी निशान के चला जाता है. उसने कभी हमारे सामने अपनी पहचान उजागर नहीं की. मुझे दर है कि हम अब उस पर भरोसा नहीं कर सकते. हाला कि चुन की इश्वरिय समराट पहले ही जाग चुका है और वद के साथ उसकी ताकत धीरे धीरे बढ़ेगी. मुझे लगता है कि हमें आगे की योजना बनानी चाहिए और एक सरनी स्थापित करने के लिए जगा ढूंधनी चाहिए. यदि दूसरा पक्ष खत्म हो जाता है तो हमारे पास उसे वापस बुलाने के लिए कुछ साधन हो सकते हैं. यू चांदकी ने सिर हिलाया और उस योजना से सहमत हो गए. जैसा आप कहेंगे हम वैसा ही करेंगे. दूसरी तरफ ये जियाओ पहले ही चौथे इश्वरिय समराट की कब्र के पास आ चुका था. हाला कि जब वह उस स्थान पर पहुँचे तो उनकी अभिव्यक्ति तुरंत बदल गई. ऐसा इसलिए था क्योंकि वह महसूस कर सकता था कि कब्र में इश्वरिय समराट उस समय अपने ताबूत से पहले ही जाग चुका था. इसका मतलब था कि दूसरे पक्ष में घुसने और उसक हत्या करने की उसकी योजना को बेकार घोशित कर दिया गया था. हाला कि ये जियों ने अपना गुसा शांत नहीं किया. उसे उस इश्वरिय समराट को चाहे कुछ भी हुपराप्त करना था. इश्वरिय राजाक्षेत्र की शिखर नौवे स्तर तक पहुँचने के लिए आ पश्ट रूप से एक रास्ता सोचा. फिर उसने अपनी आभा को पूरी तरह से धाल लिया और एक बिर्भी लीक नहीं हुआ. जल्दी कबर पर सरनी दिखाए दी. कुछ हलके उतार चड़ाव के साथ यह अपने आप खुल गया. प्रकाश की एक चमक के साथ प्रतिदवंद की शक्तिशाली आभा धीरे-धीरे रिसने लगी. उसके बाद एक बड़ा पैर सरनी से बाहर निकला. उसके बाद मगबरे के सामने एक लंबी और मजबूत आकृती दिखाए दी. आखिरकार मैं इन अंतहीन वर्षों से गुजरा हूँ और एक बार फिर इस दुनिया की रो अनाया से एक लापरवाह भावना पैदा हुई. उसके सिर के उपर से थोड़ा थोड़ा करके उसने उसके पूरे शरीर को घेर लिया. उन्होंने अपना आभामंडल जारी किया और इसे थोड़ा महसूस किया. क्या मेरे अलावा और कोई इश्वरिय समराथ निकले हैं? उन अभी वह अभी भी इतना बुरस वभाव रखता है. उन्होंने जरा सी असेहमती पर हमला बोला, लेकिन इसे भूल जाए, अभी हर कोई पुनरुत्तित होने की प्रतीक्षा कर रहा है और उनकी शक्ती अभी अपने चरम पर नहीं पहुँची है. मुझे जाना चाहिए और म इश्वरिय समराथ वास्तव में इश्वरिय समराथ होने के योग्य था. यद्यपी उसकी वर्तमान शक्ती उसकी चरम शक्ती नहीं थी, फिर भी एक इश्वरिय समराथ के रूप में उसकी शक्ति शाली छटी इंड्रिय अभी भी अस्तित्व में थी. सामान्य नौवे स्त या यहां तक कि शिखर नौवे स्तर के इश्वरी राजाओं के साथ व्यवहार करते समय ये जियाओं की छिपी हुई विधी शायद उसे महसूस भी नहीं कर पाएगी। कोई उस पर हमला करना चाहता था तो महान ड्रेगन ने पहले ही उसकी गर्दन कात दी थी। प्लॉक उस इश्वरी ये समराट का सिर्ख अमजोर होकर जमीन पर गिर गया। एक त्वरित मार अगर ये चुपके से हमला नहीं होता तो ये जियो शायद और भी खुश होता। ये जियाओ ने यहां तक महसूस किया कि उस पल में उसकी हत्या का स्तर बहुत उचा था, हास्यास पदरूप से उचा था। इस प्रकार इश्वरी ये समराट का सिर्जो भूमी पर गिर पड़ा था, वह भी उस शंगोर निराशा और हैरानी से भर गया। बहुत कोशिश कर तब यह हुआ कि दूसरा पक्ष शुरू से ही यहां इंतजार में पड़ा हुआ था। लेकिन उस आदमी को क्या पता था कि वह जाग जाएगा। वह कौन था। जैसे ही वह अचंभे में था, ये जियाओ की तलवार अचानक उसके ग्लैबेला में घुस गई। उस समय वह पास्तब में पहले ही तीन इश्वरिय समराटों को मार डाला था। एफ सी के उस वक्त उनका दिल पूरी तरह से तूट गया था। साथ ही उनके होसले भी पस्त हो गए। ये जियाओ ने सीधे तोर पर अपने शरीर में सभी आध्यात में कूर्जा और रक्त सार को अफशो पूटित हुई। यह डरावना था और ऐसा लगता था जैसे आस्मान तूट गया हो। सम्रिद और विशाल उर्जा उमर पड़ी। ये जियों की अभिव्यक्ति जम गई। वह जानता था कि इसका क्या मतलब है। एक और इश्वरिय समराट भी निकला था। जो अभी बाह आया था। उसमें पहले से ही दो इश्वरिय समराट कहर बरपा रहे थे। उसने चार इश्वरिय समराटों को मार डाला था और अभी भी तीन ऐसे थे जो अभी बाहर आने बाकी थे। खाला कि उन्होंने अनुमान लगाया कि वे जल्द ही बाहर आएंगे। दोड़ने के लिए पर्याप्त समय नहीं था। हाला कि सभी इश्वरिय समराट बुरी तरह घायल अवस्था में थे लेकिन उसने अभी अभी एक इश्वरिय समराट की हत्या की थी। उसके चुपके से किये गए हमले के कारण ही वह बच पाया था। दूसरे पक्ष के पास उसकी कीमती क अलकृतियों को निकालने का मौका भी नहीं था। यदि वे उसका आमने सामने सामना करते हाला कि उन्हें विश्वास था कि वे लड़ सकते हैं तो वे निश्चित रूप से एक गतिरोध में होंगे। यदि वे अन्य इश्वरिय समराटों का ध्यान आकरशित करते तो वे बड़ी मुसीबत में पर जाते। उनके शरीर में पहले दिव्यरक्त को शुध करना बहतर था। ये जियाओ ने हाथ उठाया और उस इश्वरिय समराट की लाश को नश्ट करते हुए हमला किया। फिर उसने इश्वरिय समराट की कब्र में प्रवेश किया और उसके इश्वरिय समराटों के दिव्यरक्त को परिश्कृत किया, जिसे उसने एकत्र किया था, अपनी आध्यात में कूर्जा और रक्त सार को एक उच्चे दाइरे में धकेल दिया। वही इश्वरिय राजा क्षेत्र के शिखर पर पहुँच गया था। उसक्षन उसने अपने अंतरिक अंगों, मध्याह और रक्त वहिकाओं को देखा। उसने महसूस किया कि उसका शरीर कठोरता की एक अभूत पूर्व और अकलपनिय डिग्री तक पहुँच गया था। उसने यह भी महसूस किया कि उसका मास और खून इतना मजबूत था कि जब वही इश्वरिय र बंद कर ली और अपनी उंगलिया बंद कर ली। इतनी छोटी सी हल्चल से वास्तव में उसकी रक्त वहिकाओं से गलगडाहट की आवाज आई। गलगडाहट ये जीयो हैरान था, उसके शरीर में दिव्यरक्ट चला गया और यह वास्तव में बिजली के समान शक्तिशाली शक्ती के साथ फूटने में सक्षम था, क्या यह दरावना नहीं था, हाला कि इसके बारे में ध्यान से सोचने के बाद वह समझ गया, उनकी ताकत अब एक अभूपोर स्तर पर थी, जैसे जैसे उसके शरीर में दिव्य रक्ट बढ़ता गया, उसका रक्ट चाब भी असीमित रूप से बढ़ता गया, उनका शरीर एक शिखर नौ सितारा दैविय हतियार के बराबर भी हो सकता है, जो एक कीमती कलाकृती के असीम रूप से करीब है, इश्वरी ये समराट बनने के बाद उनके शरीर की तुलना एक कीमती शिल्पृती की कथोर्ता से भी की जा सकती है, उस तर के एक शरीर को न केवल अत्यदिक शक्तिशाली ड्राइविंग शमताओं की आवश्यक्ता होती है, बलकी ड्राइव करते समय शरीर में दिव्यरक्त की गती से घर्शन के कारण भारी मात्रा में विद्यूत उर्जा उत्पन होती है, यह एक वड़ाउं मार्शल आर्ट मास्टर बनने का प्रतीक था, किताबों में एक बार कहा गया था कि जितनी उची केती होगी, पहाडों को हटाना और समुद्र को भरना उतना ही, आसान होगा, एक हाथ के एक जटके से कोई भी बादलों को उलट सकता है और बारिश कर सकता है, एक साधारन ख्रिया एक बड़ा परिवर्तन लाएगी, वास्तव में ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि उन्होंने कोई विशेश तरीका इस्तिमाल किया था, यह केवल इसलिए था क्योंकि उनके शरीर में एक सटीक और विसफोटक ताकत थी, हर तरह से वे आम लोगों से अरबों गुना मजबूत थे, ऐसा लग रहा था कि सभी के शरीर बिलकुल एक जैसे थे, हाला कि वास्तव में पानी और मिश्र धातू इस पात की तरह उनके बीच की कठोरता की तुलना नहीं की जा सकती है, अंतर बहुत ज़्यादा था, अभी, मैं अभी भी महान इश्वरिय समराट के दायरे में आगे बढ़ने से एक कदम दूर हूँ, हाला कि यह अंतेम चरन आसान नहीं है, प्राचीन काल से ही इस कदम पर असंख्य भौतिक कलाओं के आचारियों और अद्वितिय प्रतिभाओं की मृत्यू हो गई थी, वे केवल इश्वरिय समराट राज्य को देख सकते थे, जुकी निकट था और आगे नहीं बढ़ सकता था, इश्वरिय समराट के दाइरे में आगे बढ़ने का मौका और भी मुश्किल होगा अगर कोई पहली बार असफल हुआ हो, इसके अलावा जितना आगे जाएगा उतना ही मुश्किल होगा, मुझे एक बार में सफल होना चाहिए, इश्वरिय समराट के दाइरे में आगे बढ़ने के लिए भारी मात्रा में उर्जा की आवश्यक्ता होती है यह नौवे स्तर से इसके शिखर तक आगे बढ़ने से कई गुना अधिक शक्तिशाली था पांच इश्वरिय समराट दो इश्वरिय समराटों और एक कम एक से दो गुने थे उस स्तर पर वो इश्वरिय समराट के दाइरे में आगे बढ़ने में सक्षम नहीं हो सकता था यह जियाओ की आखे लगातार जिल मिला रही थी शायद उसे और दिव्यरक्त की आवश्यक्ता होनी चाहिए वर्तमान में उस मगबरे में न केवल पुरातन इश्वरिय समराट थे बलकी कुछ नौवेस्तर के इश्वरिय राजा या यहाँ तक की नौवेस्तर के शिखर इश्वरिय राजा क्षेत्र रस्तित्व भी थे उदाहरन के लिए चार महान देव कुलो के लोग चार महान देव कुलों के लोग मूल रूप से जुवान युवान कबीले और नीदरलेंड वल्ट कबीले के विरोधी थे जुवान युवान कबीले की तुलना में चार महान देव कुलों की रैंकिन फोली अधिक होने के कारण वे निश्चित रूप से जुवान युवान और नीदरलेंड के कुलों को दबा देंगे दोनों पक्षों के बीच संधर्शा परिहार्य था जब तक हुवान युवान कभीले और नीदरलेंड के कभीले खुद को बहतर बनाना चाहते थे तब तक वे अपनी स्थिती को खत्रे में डालेंगे वास्तव में इतने सालों तक चार महान देव कुलों ने हुवान युवान कभीले को कई बार दबा दिया था उन्होंने हुवान युवान कभीले के काफी संख्या में सदस्यों को भी मार डाला था अगर उन्हें जुवान युवान कभीले को नश्ट करने का मौका दिया गया तो ये जियो गारंटी दे सकता था कि वे जरासी भी दया नहीं दिखाएंगे तब उनमें से कुछ को मारने का अफसर लेना उनके लिए बहुत उचित था ये सोचकर ये जियाओ के मून के कोने थोड़ा मुर्य बिना नहीं रह सके फिर उसने जिया शिनई को एक संदेश भेजा उसके बाद वह आधिकारिक रूप से आगे बढ़ा और इश्वरिय समराट की कब्र खोली जहां वह था उसी समय दूसरी ओर छे महान देव कुलों के कुलों को पहले से ही एक साथ मजबूर किया गया था इश्वरिय समराट की कब्र को सील कर दिया गया था और पांच इश्वरिय समराटों को पुनरजीवित किया गया था भले ही जब वे जीवित थे तब उन्हें भारी चोटे लगी थी, वे केवल अपनी साधना को इश्वरिय राजा सामराज्य के शिखर पर प्रदर्शित कर सकते थे, हलाकि उनकी कीमती कलाकृतियों, उत्कृष्ट तक्निकों और इश्वरिय समराट स्तर पर समृद्ध युद जो बच गए वे मार्शल आर्ट के उस्ताद थे, जो थोड़े मजबूत थे, जैसे की गौडसलेयर दायरे के साथवे या आठवे स्तर से उपर के लोग, इसका अर्थ यह भी था कि उनके पास अधिक दिव्यरक्त था, यदि उन इश्वरिय समराटों को अपना दिव्यरक प्राप्त करना था, तो कौन जानता था कि उनकी खेती का आधार कितना ठीक हो जाएगा? उस समय, वे अपने पक्ष में इश्वरिय समराटों को मारने में भी सक्षम हो सकते हैं. यह एक सच्ची आपदा होगी, यह उनकी देव जाती के लिए विपत्ती होगी. इसलिए, छ एक के बाद एक हिंसक विसफोट हुए. उस विसफोट ने पूरे आकाशी आक मगबरे को थोड़ा हिला दिया. हाला कि उस वक्त किसी तरह की कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई. इमेनिट, खुला हुआ, इसे मेरे लिए खोलो. सनलेफू बार-बार दहारा, उसकी आखे लाल. लाल, उसकी एक आख पहले ही फोर्डी गई थी. पुरातन ईश्वरिये समराट के आतन को व्यक्तिगत रूप से देखने के बाद वह पहले से ही अपनी बुद्धी से डर गया था. एक ईश्वरिये समराट एक ईश्वरिये समराट था. भले ही वह भारी रूप से घायल हो गया था और उसने अंगिनत वर्षों का लाब उठाते हुए केवल अपनी साधना को इश्वरी राजा राज्य के शिखर पर प्रदर्शित किया, फिर भी यह कुछ ऐसा नहीं था जिससे वियासानी से तुलना कर सकें। उसने यह भी कहने का साहस किया कि यदि वह उनसे आमने सामने लगता है, तो वह निश्चित रूप से उनमें से किसी को भी पराजित नहीं कर पाएगा। वह शायद उनकी दस हजार चालों से भी नहीं बच पाएगा। उस तरह की निराशा ने उन्हें मानसिक और शारीरिक रूप से ठका दिया। उसक्षन वह एक के बाद एक उग्र दहारने की प्रतीक्षा नहीं कर सकता था। ठीक उसी समय वह केवल उस मुहर को नश्ट करना चाहता था और शीग्रता से उस थान से भाग जाना चाहता था। तियानकांद गौड कभीले के एक और मार्शल आर्ट मास्टर ने उसे साथ वना दी। इसे भूल जाओ, लगता है इस इश्वरिय समराट की कब्र नहीं खुलेगी। क्या ऐसा हो सकता है कि हम यहां मरने के लिए तैयार हैं। चिंता मत करो, हमारे इश्वरिय समराट जल्दी अंदर की समस्याओं पर ध्यान देंगे। जब तक वे चलते रहेंगे, हम बचेंगे। हाला कि जैसे ही उन्होंने बोलना समाप्त किया, पांच अत्यंत शक्तिशाली आभामंडल उभराए। सब के हाव भाव बदल गए, ये वे हैं, ये वे हैं, डी, इमेनिट, अपनी पूरी ताकत से लड़ाई के लिए तैयार रहो। इश्वरिय राजा के दायरे से नीचे की सभी, पीछे हट जाते हैं। जो इश्वरिय राजा के दायरे से उपर हैं, उपर जाओ और अपनी पूरी ताकत से दुश्मन का सामना करो। वे अपनी साधना को केवल इश्वरिय राजाक्षेत्र की शिखर पर प्रदर्शित कर सकते हैं। यदि वे ईश्वरिय समराट के राज्य में अपनी साधना प्रदर्शित नहीं कर सकते हैं, तो हम उन्हें रोक सकते हैं। सनलेइफू ने हुआ निवान गौट कबीले और नीदलेंड वल्ड गौट कबीले की तरफ देखा और थूपने से खुद को रोक नहीं सका। वो एक ही समय में क्रोधित और नाराज था। उन दो डीतारानकन मन देवता कुलो ने वास्तव में अपने स्वयम के देवता कबीले के कमजोर सदस्यों की रक्षा के लिए अग्रिम रूप से एक गठन किया था। उन्हें सबसे कम नुकसान हुआ था। जब पाच इश्वरि समराटों ने हमला किया तो चार महान देव कुलो और वहां भीजे गए देव कुलो के युद्धकला के स्वामी क्षती का सामना करने में सक्षम थे। फुवान युवान देवता कबीले और नीदरलेंड के भगवान कबीले ने पूरी प्रक्रिया को देखा। उसके बाद चार महान देव कुलों में बहुत अधिक हताहत होंगे। हाला कि उस समय प्रवेश करने वाले अभिजात वर्क के कुलीन थे और उनके परिवारों के पैत्रे खॉल में उनका दिव्य रक्त और दिव्य शरीर होगा और साथ ही उन्हें पुनरजीवित करने के लिए चिकित स तक्निकों का उप्योग किया जाएगा, पुनरजीवित होने के बाद उनकी खेती और योग्यता भी गिर जाएगी। क्या इसका मतलब यह नहीं होगा कि चार महान देव कुलों की समगर शक्ती भी गिर जाएगी। दुवान युवान और नीदल एंवुल्ट कुलों के पक्ष में जबरदस्ती धकेलने के तरीके के बारे में सोचना था। जैसा वह सोच ही रहा था पाच परम आभा आगई। वे पाच अत्यंत प्रभाव शाली व्यक्ति थे। वे इश्वरिय समराट थे। केवल दबाव भी उन्हें दराने के लिए कापने के लिए काफी था। इश्वरिय समराग की कब्र के भीतर पाच आकृतिया हवा के माध्यम से चली गई। उनके द्वारा उठाया गया हर कदम एक काटने वाले के कदम की तरह था जिसने सभी को इस हद तक दबा दिया कि वे सास भी नहीं जुन्द थे। वे सभी यहां छिपे हुए हैं। क्या वे भागने की कोशिश कर रहे हैं। हे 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 मूर्क साथियों, बस चीटियों का एक जुन्द। क्या वे वास्तव में सोचते हैं कि हमारी योजना कुछ ऐसी है जिसे वे तोड सकते हैं। क्या मजाक है। जबकि पुर करने के लिए तैयार हो जाओ, अपने शरीर में सभी दिव्य रक्त को इकठा करें ताकि आपका साधना आधार पहले ठीक हो सके, तभी आप एक मजबूत खेती का आधार और एक मजबूत उपचारक्षमता प्रदर्शित करने में सक्षम होंगे ताकि हम अपनी कुछ चोटो क ठीक कर सके, धर्मी समराट नालन ने सिरहिलाया, उसी क्षन अचानक आकाश में दबी हुई गलगणाहट की लहर गूंज उठी, गलगणाहट की आवाज को भाम पते हुए उसकी टक्टकी गहरे अर्थ के साथ आकाश में फैल गई, नालन क्या गलत है, इश्वरी ये नालन की दृष्टी गहरी थी क्योंकि वह उदासींता से बोलता था, मुझे नहीं पता, यह बस इतना ही है, मुझे हलका सा अहसास हो रहा है कि कुछ सामान्य नहीं है, ज्यादा मत सोचो, हम अचानक जाग गए हैं और इस छोटे से मकबरे में भारी मात्रा में उर्जा इक नालन के आदेश के बाद पक्ष के दो इश्वरिय समराटों ने बाहर निकलने की पहल की, जिसक्षन वे दोनों दिखाए दिये, वे भीडों के जुन्ड में प्रवेश करने वाले बाग की तरह थे, वे यहाँ हैं, सभी सावधान रहें, यू चानकी जोर से चिल लाया, उ और लू लिश्वी एक ही समय में आकाश में उठे, उसी समय, चार महान देव कुलों की ओर से चार आकृतियां भी प्रकट हुई, वे सभी शिकर स्तर के इश्वरिय राजा और कम इश्वरिय समराट थे, उनमें से छे आकाश में उठे और दो इश्वरिय समराटों के हमलों का सामना किया बाई और के इश्वरिय समराट ने ताय आह मास्टपीस तकनीक का उप्योब किया जो तारों वाले आकाश में उन्तीस्वे स्थान पर था हर हमले में एक विशाल विस्फोटक बुन होता है जो हमले की आकरामक सीमा को बहुत बढ़ा देता है दाई और वाला थं मास्टपीस तकनीक का उप्योब कर रहा था जो तारों वाले आकाश में चोंतीस्वे स्थान पर था हर हमले में एक हिंसक गलगणाहट की विशेश्टा होगी एक आकस्मिक चाल के साथ गलगणाहट का एक अराजक प्रवाह होगा एक के बाद एक बादलों की गलगणाहट और बिजली गिरी यह धातकता से भरा था दूसरी तरफ 6 लोग भी एक ही समय में 6 मास्टपीस तकनीकों का उप्योब कर रहे थे हाला कि दूसरे पक्ष की उत्कृष्ट तकनीक की तुलना में उनकी तकनीक बहुत हीन थी उनके द्वारा उप्योब की जाने वाली पस्वे स्थान पर स्थान दिया जा सका यहां तक कि अगर वे इश्वरिय राजाक्षेत्र के चरम पर थे तो वे पुरातन इश्वरिय समराटों की मुख्यकृती तकनीक की साथ सीधे संपर्क में नहीं आ सकते थे उन्हें विक्सित करने से पहले उन्हें इश्वरिय समरा भी थोड़ी कापने लगी। किसी को यह जानना होगा कि यह ज्योर बिल्लू स्टार फील्ड नहीं था। यह इश्वरिये समराट की कब्र थी। यह अंदर एक विशेश स्थान था। अंतरिक्ष की गुनवत्ता उनके द्वारा उप्योग की जाने वाली स्थानिक उर्जा की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली थी। दोनों पक्षों के बीच बुनवत्ता में अंतर मिट्टी और लोहे के बीच अंतर जैसा था। हाला कि इतना बड़ा अंतर होने पर भी आच शिखर इश्वरिये राजाओं का सयोगता क्रमन इश्वरिये समराट की समाधी के अं वा में पहले से ही एक अत्यंत हिंसक। विसफोट हो चुका था, जिसक शन प्रकाश का गोला दिखाए दिया, वोहे एक चमकदार छोटे सूरज की तरह था जिसने भूमी को रोशन कर दिया। गौड़सलेयर दायरे के आठवे स्तर से नीचे कोई भी सपश्ट रूप से न आ तक चार महान देवकुलों और अधिनस्तों का सवाल था, उनके पास बचाव के लिए अपनी आध्यात्मिक उर्जा बाधा का उप्योग करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। गौड़ली किन्द की चोटी से इस तरह का करीबी हमला अभी भी उनमें से आठ के बीच तकराव था। उनके संयुक्त हमले की ताकत कुछ ऐसी नहीं थी जिसका वे आसानी से सामना कर सकें। थोड़ी कम खेती वाले कई अस्तित्व अपने रक्षात्मक अवरोध का उप्योग करने के बाद भी पीछे हटने को मजबूर थे। वे बेरहमी से उनके पीछे स्थान एक बाधासरनी गठन की दीवार में धस गए थे। कमपन के कारण उनके आंतरिक अंग फट गए क्योंकि उन्होंने ताजा रक्त उगल दिया। टकराना, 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 टकर की दबी हुई आवाजें एक के बाद एक भूंचती रही। इश्वरिय राजा के दायरे के साथवे या आठवे स्तर पर कुछ मार्शल आर्ट मास्टर्स ने उनकी रक्षा के लिए एक बाधा खोलने के लिए तुरंत अपनी ताकत का इस्तिमाल किया। एक ही चाल के बाद दो पुरातन इश्वरिय समराटों को कुछ सौ फीट पीछे धकेल दिया गया। हाला कि छे इश्वरिय समराट इश्वरिय समराट होने के योग्य थे। भले ही वे केवल उसी चोटी के इश्वरिय राजा शक्ती का उप्योग कर सकते थे, फिर भी वे उन्हें आसानी से दबा सकते थे। वास्ताव में घायल हुए बिना हम दोनों के एक हमले का सामना करने में सक्ष उसके बाद एक और ताय आह मास्टपीस तकनीक डाली गई। चार महान देव कुलो के शिकर स्तर के इश्वरिय राजाओं ने लापरवा होने की हिम्मत नहीं की। उन्होंने एक ही समय में आगे चार्च किया। चार चोटी स्तर के इश्वरिय राजा दूसरी पार्टी के खिलाफ लड़ रहे थे। उस समय उन्हें कोई नुकसान नहीं हुआ था। वे बमुश्किल अपने बीच की खाये को पाट पाए। जहां तक दूसरे इश्वरिय सम्राट की बात है। उसकी निगाह जुवान युवान देवता वंश के युन चांद कींग और में तीन लोग होंगे। हाला कि उन्हें थोड़ी सीहानी होगी लेकिन वे कम से कम कुछ समय के लिए ठिके रहने में सक्षम होंगे। उस समय उन में से चार एक साथ काम कर रहे थे और उन दोनों को छोड़कर वे पहले से ही घाटे में थे। उनसे निपटना और भी मुश् जैसा कि अपेक्षित था उस ईश्वरीय समराट ने एक बार फिर थंडर मास्टरपीस तकनीक को सक्रिय किया और सीधे उन दोनों के लिए चल पड़े ट्रैकल, केवल एक चाल से ईश्वरीय समराट की विशाल दिव्यशक्ती इतनी शक्तिशाली थी कि उसने किसी के रोंते खड़े कर दिये यूँ चांद कींड और लुओ लिशुई एक ही समय में पीछे हट गए, उनकी बाहें सुनना महसूस हो रही थी वे दोनों अपने दिल में डर की लहर महसूस किये बिना नहीं रह सके पीश्वरी ये समराट की शक्ती वास्तव में भयानक थी जब वे पहले दूसरी पार्टी से लड़ रहे थे, तो एक ही समय में 6 लोगों ने हमला किया था उनकी ताकत थोड़ी संतुलित थी, इसलिए वे अब भी इसका सामना कर सकते थे उसक्षन, उन्होंने केवल अपने शरीर में आध्यात्मिक उर्जा और रक्त के सार को महसूस किया दो लोगों के भाव और भी गंभीर हो गए और उनके हृदेयों को अत्यदिक घुटन महसूस हुई ऐसा इसलिए था क्योंकि यह केवल शुरुआत थी, वे अंतक कैसे टिके रह सकते थे परदे के पीछे तीन इश्वरिय समराटों में से भगवान समराट नालन ने उदासीन द्रिष्टी से कहा एक और व्यक्ति को आगे बढ़ना चाहिए जितनी जल्दी हो सके इस लड़ाई को खत्म करें मैं समय बर्बाद नहीं करना चाहता तो मुझे यह करने दो सफेद, दाड़ी और सफेद बालों वाला एक बुजुर्ग उसके दाहिनी और निकला एक और इश्वरिय समराट के साथ छे महान देव खुलों पर दबाव नाटकिय रूप से बढ़ गया बड़े ने हाथ उठाया और तलवार की रोशनी से कार दिया यह आठ चरम चरन वाले इश्वरिय राजाओं के बीच युद्ध से निकली और सीधे चार महान देव खुलों के पीछे क्रिश्कों के पास चली गई ठीक नहीं, चार महान देव खुलों के मार्शल आर्ट के स्वामी भै से पीले पड़ गए वे मदद के लिए वापस लोटना चाहते थे लेकिन उनके सामने इश्वरिय समराट ने उन्हें रोक लिया अरे, चीटियों, समराट हुआन से लड़ते समय विचलित नहो इश्वरिय समराट हुआन की ताया उत्कृष्ट तकनीक ने उन चारों के तैयार नहोने और सीधे हमला करने का फायदा उठाया इसने चार इश्वरिय राजाओं के जीवन रक्त को मथने और युद्ध की लेको बादित करने का कारण बना उस हमले के तहट वे चारों समय पर मदद के लिए वापस नहीं आ पए पीछे के कभीले के लोग हमले का सामना करने में असमर्थ थे तलवार की रोशनी एक अजगर की तरह थी क्योंकि यह चार देव कभीले के मार्शल आर्ट मास्टर्स के शरीर पर फट गई थी उस समय चार महान डेव कुलों के सभी इश्वरिय राजाओं ने एक ही समय में अपनी आध्यात में कूर्जा जारी की उन्होंने रक्षात्मक बाधा बनाने के लिए अपनी सारी शक्ती इकठी कर ली उनके पीछे निम्न स्तर के इश्वरिय राजा और यहां तक की गौड़सलेर क्षेत्र के मार्शल आर्ट मास्टर्स ने भी अपनी ताकत को इकठा किया और इसे अपने सामने बाधा में डाल दिया 2000 हाय एंड मार्शल आर्ट मास्टर्स की मदद से जिन्होंने उस बाधा का उप्योग करने के लिए अपनी पूरी ताकत इकठी कर ली थी वे उस तलवार के हमले का सामना करने में सक्षम थे बूम तेज धमाके के साथ बैरियर टिड़ा हो गया सब के शरीर काम पुठे सौभाग्य से उन्होंने अपने दाथ पीस लिये और इस कदम को रोग दिया सभी ने राहत की सांस ली हाला कि इस से पहले की वे अनंदित होते सफेद बालो वाले इश्वरिये समराट के हुंट फुरे से मुर गए आपने पहले हमले को रोग दिया फिर मुझे आश्चर्य है कि क्या आप दूसरे हमले को रोग सकते हैं जैसा कि उन्होंने कहा कि चार महान देव कुलो के सामने अचानक एक हिंसर क्विस्फोर्ट हुआ और आकाश में उड़ गया उर्जा की लहर ने मौके पर रक्षात्मक बाधा को बेरहमी से तोड़ दिया सदमे की लहर बह गई और यहां तक की चार महान देव कुलो के मार्शल आर्ट मास्टर्स को भी वापस जाने पर मजबूर कर दिया गौडली किन दायरे के नीचे कुछ अस्तित्व उस शौकवेव का सामना नहीं कर सके और उनके आंतरे कंग मौके पर ही फट गए उन्होंने खून बहाया और मर गए शक्तिशाली उर्जा ने निर्दैता पूर्वक आपदा से बचने की खुशी को कुचल दिया एक बार फिर उनमें निराशाला दी किसी ने यह उम्मीद नहीं की थी कि इश्वरिये समराट तलवार की सुनहरी रोशनी के अलावा वास्तव में रंगीन तलवार की रोशनी का इस्तिमाल करेगा पुरातन ईश्वरिय समराटों ने मार्शल पुन्य की बात नहीं की नहीं, जब चार महान देवकुलों के शिखर ईश्वरिय राजाओं ने उस द्रिश्य को देखा तो उनके दिल में इतना दर्ध हुआ कि उनका खून टपकने लगा यह वास्तव में खून टपक रहा था वे 2000 से आधिक लोग चार महान देवकुलों के बीच सभी संभरांत अस्तित्व थे बस उस हमले की वजह से उनमें से सेकडों नश्ट हो गए थे बाकी सभी को अलग-अलग दिग्री की चोटे लगी थी नुकसान वास्तव में बहुत अधिक थे हाला की बुड़ा नहीं रुका तीसरी तलवार की किरन फिर से शुरू हो गई हर कोई मायूस था चार महान देवकुलों के शिखर इश्वरिय राजा हरिदेविदारक और चरम सीमा तक निराश थे उस प्रहार से किसे पता था कि उनके कितने वंश के लोग मारे जाएंगे उस हर्ताल के खत्रे को देखते हुए चार महान देवकुलों के शिखर इश्वरिय राजाओं ने इसे और लेने की हिम्मत नहीं की उन्होंने तुरंट बचने के लिए अपनी पूरी ताकत जूँग दी जैसे ही वे बच निकले तलवार की किरन बेरहनी से चार महान देवकुलों के मार्शल आर्ट मास्टर्स के बीच आ गई उस हर्ताल का इश्वरिय राजाओं ने विरोध नहीं किया गौड़स लेयर रियल मार्शल आर्ट के चार महान कुलों के मास्टर इसका बिलकुल विरोध नहीं कर सकते थे उस स्ट्राइक के तहट 1000 से अधिक गौड़स लेयर रियलम मार्शल आर्ट मास्टर्स की मृत्यू हो गई थी शक्तिशाली बलनेना केवल चार महान देव कुलों के गौड्स लेयर दाइरे के मार्शल आर्ट मास्टर्स को नश्ट कर दिया बलकि इसने जुवान युवान गौड कभीले और नीदल एंडवल्ड गौड कभीले की सरनी सनरचनाव को भी तोर दिया ऐसा इसलिए था क्योंकि वह हमला बहुत शक्तिशाली था चार महान देव कुलों से बच निकले दरजनो ईश्वरिय राजाओं ने उस द्रिश्य को देखा और उनके दिल दर से दोड़ गए उनकी आखे खुली की खुली रह गई उस समय वे उन लोगों की मृत्यू के शोक की परवा नहीं कर सकते थे उनके दिल में केवल एक ही चीज बची थी एक आपदा से बचने का दर यदि वे पहले नहीं चक्मा देते तो वे गंभीर रूप से घायल हो जाते और ततकाल न मरने पर भी खुन की कमी से मर जाते जब चार महान देव कुलो के नित्रित्व में चार चोटी के इश्वरिय राजाओं ने उस द्रिश्य को देखा तो उनकी आखे रक्त लाल हो गई और उनकी हत्या का इरादा फूट पढ़ा उनके दिलों में दर उनके क्रोध से पहले ही शांत हो चुका था जो बचा था वह सब क्रोध की लप्ते थी उनकी चार उत्कृष्ट तक्नीकों को चरम सीमा तक परिचालित किया गया था आकाश में अंगिनत रोष्णी चमक उठीकियों की चौकाने वाली उत्कृष्ट तक्नीक की शक्तिया लगातार फैल रही थी एक पल में उन्होंने वास्तव में पुरातन ईश्वरिय समराथ हुआ नानलुओ को थोड़ा दबा दिया था हुआन युवान देवता कभीले और नीदरलेंड के भगवान कभीले के सदस्यों की अभिव्यक्ती बेहत गंभीर थी सरनी सनरचना टूट गई थी इसलिए वे शायद अगले थे युन चांदकींड और लुओ लिश्वी ने उनके सामने पुरातन ईश्वरिय समराथ का सक्त विरोध किया वे वापस जाकर उसे बचाना चाहते थे हाला कि यह अफसोस की बात थी कि वे दोनों पहले से ही दूसरी पार्टी से कमजोर थे यहां तक कि अगर वे अपनी क्षमताओं को बलपूरवक सक्रिय करते हैं तो वे वहाँ पर चार चोटी वाले ईश्वरिय राजाओं जैसे उच्चस्तर के नुकसान का सामना नहीं कर पाएंगे हम दोनों पहले से ही एक नुकसान में हैं अगर ले बिगड़ी तो यह हम दोनों के लिए घातक होगा मेरा विश्वास करो हम ठीक हो जाएंगे हाला कि उन्होंने कहा कि वास्तब में यू चांद की ने यह सुनिष्चित करने की हिम्मत नहीं की कि वे ठीक हो जाएंगे वह केवल शर्त लगा रहा था कि महान क्रिपान तलवार अमर वास्तब में आएगी उस समय वह पहले से ही अपने दिल में बुदबुदा रहा था प्रिपान तलवार अमर तुम अवश्य आओ यदि आप नहीं आते हैं तो हमारे हुवन युवान कभीले को इस बार वास्तब में भारी नुकसान होगा एक हजार से अधिक गौट्सलेयर रेल्म मार्शल आर्ट मास्टर गिर गए थे डिव्यरक्ट जमीन से रिसने लगा और गारा हो गया वह उस दिशा में चलने लगा जहां इश्वरिय समराट नालन था सफेद बालों वाले इश्वरिय समराट स्वाभाविक रूप से उन पर ध्यान नहीं देंगे उसने चार महान देव कुलों के इश्वरिय राजाओं पर नजर डाली जो बच गए थे फिर उसने जुवान युवान देवता कभीले और नीदरलेंड के देवता कभीले के लोगों पर अपनी नजर डाली भले ही इश्वरिय राजा अच्छे थे लेकिन उनकी गती धीमी भी नहीं थी वे चूहों की तरह थे उन्हें पकड़ना आसान नहीं था फुवान युवान और नीदलेंड वुल्ट कुलों से बहुत सारे लोग थे यदि वे पहले उन्हें मार देते तो उन्हें भी धेर सारा दिव्यरक प्राप्त हो जाता सफेद बालों वाले इश्वरिय समराट ने अपना हाथ फिर से उठाया और फिर से बाहर निकल गया बीस मील लंबी तलवार की रोशनी दो महान देव कुलों के लोगों की और बढ़ी जेंक तिन्या, जिया शिनई और अन्य लोगों के दिल की धड़कन चरम सीमा तक बढ़ गई थी उनका दिल उनके गले में था जब उन्होंने दूसरों को देखा तो वे और भी डर गए कम खेती करने वालों में से कुछ ने तो अपनी पैंच से भी गर्मी निकालना शुरू कर दिया उस हर्ताल से बहुत से लोगों के मारे जाने की संभाव ना थी दो देव कुलों के इश्वरिय राजा चार महान देव कुलों के समान बच नहीं पाए उन्होंने पूरी ताकत जोग दी और रक्षात्मक अवरोध बनाने के लिए अपनी ताकत जुटा ली उनके पीछे गौद्जलेर क्षेत्र के मार्शल आर्ट मास्टर्स ने भी अपनी ताकत का योगदान दिया हाला कि यह अफसोस की बात थी कि उनकी संख्या चार महान देव कुलों की तुलना में बहुत कम थी भले ही वही इश्वरिय राजा क्षेत्र हो या इश्वरवादी क्षेत्र वे दूसरी पार्टी के आदे हिस्से तक भी नहीं पहुँच सके दूसरे पक्ष की रक्षात्मक बाधा पुरातन इश्वरिय समराट के एक कदम का सामना कर सकती थी उनकी रक्षात्मक बाधा शायद एक चाल का भी सामना नहीं कर सकती थी अतुलनी ये शक्ती के साथ तलवार की रोशनी तुरंत आ गई क्योंकि ये सीधे दो महान देव कुलों के कुलों की और जा रही थी भयानक आभा इतनी दमभोटू थी कि कुछ लोगों ने घुटने टेक दिये जेन तिन्या के दिल की धड़कन उस पल जमी हुई लग रही थी हाला कि वह गौडली किंग दाइरे के नौवे स्तर पर मौजूद नहीं था लिकिन वह समझ सकता था कि वे इस समय उस कदम को रोक नहीं सकते वह समाप्त हो गया वे चार महान देव कुलों के पच्चिनों पर चलने वाले थे हाला कि उस महत्वपून क्षन में एक चोकाने वाली तलवार की रोशनी अचानक आस्मान से तूट गई बूम! वह तलवार का प्रकाश इतना शक्तिशाली था कि रोंटे खड़े कर देता था यह तलवार की रोशनी से भी अधिक शक्तिशाली थी जिसका उप्योग सफेद बालों वाले पुरातन ईश्वरिये समराट करते थे तलवार सीधे उसे काटती है विसफोर्ट से प्रकाश आकाश में चमका और उस विसफोर्ट के कारण सभी ने चलना बंद कर दिया केवल स्वर्गी जानता था कि उसक्षन, जेन तिन्या, जिया शिनई और अन्यल लोगों की तनावग्रस नसों को अंततह राहत मिली थी उस पल, जीवन और मृत्यू के दबाव ने उन्हें ऐसा महसूस कराया जैसे वे गिरने वाले थे जिया शिनई ने जीवित रहने की मुस्कान प्रकट की और कहा सौभाग्य से मुझे पता था कि वह निश्चित रूप से आएंगे प्रकाश जल्दी से गायब हो गया, केवल धूल और धूवा रह गया धूल में एक हथियार था जो प्रिपान जैसा दिखता था, लेकिन प्रिपान नहीं, और तलवार, लेकिन तलवार नहीं क्या एक शीर्ष ग्रेड कीमती कलाकृति है? महिला ईश्वरियर समराट चिल्लाय बिना नहीं रह सकी उसने यह कहने का साहस किया कि उस कीमती शिल्प्रिती की शक्ती प्राचीन यूग की कीमती कलाकृतियों की शक्ती से कमजोर नहीं थी हाला कि अती प्राचीन यूग के दोरान मार्शल आर्ट संस्कृती का विकास हुआ इसलिए ऐसे कई खजाने थे जो वर्तमान यूग को पार कर गए इसके अलावा उस कीमती कलकृती में वह प्राचीन आभा नहीं थी यह नया जाली होना चाहिए उस यूग में जो उनके लिए पहले से ही अराजक्ता का यूग था वास्तब में कोई था जिसके पास इस तरह के एक शीर श्रेनी के कीमती कलकृती बनाने के लिए ऐसा मानक था यह वाकई चोकाने वाला था धर्मात्मा समराट नालन ने अपना से राकाश की और थोड़ा उपर उठाया उसे लगा जैसे उसे अन्ततः उस बेचैनी की भाबना का स्रोत मिल गया हो ऐसा लगता है कि हमारी कबर में एक असामान्य आतिथी आया है उसके बगल में स्थित ईश्वरिय समराट ने तुरंत ईश्वरिय समराट नालन की दिशा में देखा दुर्भाग्य से उसने कुछ नहीं देखा अगले सेकेंड में इश्वरिय समराट नालन की द्रिष्टी धीरे-धीरे नीचे उतरी और हुवन युवान देवता कबिले के लोगों के सामने आ गई महिला इश्वरिय समराट ने जल्दी से इधर उधर देखा और वह फुगा स्तब्ध महसूस किये बिना नहीं रह सकी तिर जानवर की आत्मा को कैद किया जा रहा हो कवच से हर कोई स्पश्ट रूप से एक दबाव महसूस कर सकता था जो संचित था और मुक्त होने के लिए तैयार था क्या एक शीर श्रेनी का कीमती विरूपन साक्ष कवच इश्वरिय समराट की आँखों ने एक बार फिर ए साधारन था चार महान देव कुल और अन्य पुरातन इश्वरिय समराट सभी ने ये जियो को एक साथ देखा वे कुछ सहम गए और कुछ भ्रमित भी बस वह साथी कौन था वह बिना किसी कारण के यहां कैसे प्रकट हो सकता है यू चांद कींग और लुओ लिश्वी और भ पीछे छोड़ दिया अपनी दाहिनी उंगली की एक हलकी सी हरकत के साथ ड्रेट ड्रेगन स्वचालित रूप से जमीन से उड़ गया और उसके हाथ में आ गया उसके लिए वह धीरे-धीरे सफेद बालों वाले इश्वरिय समराट की और चला उन इश्वरिय समराटों ने गौड़सलेयर दाइरे के पाचवे स्टर से उपर एक हजार से आधिक दिव्यरक्त को अफशोशित कर लिया था यह काफी था इश्वरिय समराट के दाइरे में आगे बढ़ने के लिए उन दिव्यरक्त का योग पर्याप था प्रिपान, मित्र, सावधान रहना वह बहुत शक्तिशाली है यद्यपी वह अपनी साधना को केवल इश्वरिय राजाक्षेत्र के शिखर पर प्रदर्शित कर सकता है वह समान स्तर के कई लोगों के विरुध लर सकता है आप लापरवाह नहीं हो सकते यूँ चांद की मूल रूप से क्रिपान तलवार को अमर कहने के ल प्रोफाइल रखने की जरूरत थी दुर्भाग्य से ये जियो ने उसे कोई जबाब नहीं दिया वह सफेद बालों वाले इश्वरिय समराट की और बढ़ता रहा सफेद बालों वाले इश्वरिय समराट ने अपनी आखे थोड़ी सिकोड ली उनकी चमदार आखों की सूस कर सकता था कि उसके सामने मौजूद ये जियों के पास असाधारन स्तर का कोशल है अन्य इश्वरिय समराटों ने भी कोई चाल नहीं चली वे सभी ये जिया और सफेद बालों वाले इश्वरिय समराट के बीच लड़ाई को बड़े चाव से देख रहे थे मार्शल आ ये जियाओ को देखते हुए जो लगातार उपर की ओर चल रहा था सफेद बालों वाले इश्वरिय समराट ने भी कोई कदम नहीं उठाया इसके बजाए उन्होंने अपनी साधना और युद्ध के इरादे को एक बिंदू पर केंडरित करते हुए और इसे यथा समभव सर निर्धारित हो जाता था उसके और ये जियाओ के बीच की लड़ाई परिनाम को निर्धारित करेगी और जीवन और मृत्यु को भी निर्धारित करेगी इसल eliminating अपनी पूरी ताकत जोखनी पड़ी जैसे ये जियाओ और सफेद बालों वाले इश्वरिय समराट के बीच की दूरी बढ़ती गई, हर कोई अपनी सासे रोग कर उन दोनों को एक टक देखने लगा। कोई भी उस अप्रत्याशित द्रिश्य को याद नहीं करना चाहता था। उन में से एक पुरातन ईश्वरिय समराट था जो अंगिनत वर्षों तक भारी रूप से घायल होने और पुरात बालों वाले इश्वरिय समराट ने एक चाल चलने की पहल की। मार्शल आठ कोटुक में मार्शल आठ कोटुक का गौरव था। सामान्य परिस्थितियों में वे कदम उठाने की पहल नहीं करेंगे। हाला कि उस समय वह पीछे नहीं हट सका। उसे यकीन नहीं था कि यह प्राचीन यूब में लगाई के कारण था जिसने उसे अपनी इच्छा शक्ती खोदी थी या अगर समय के शरंग ने उसे कुछ हट तक दरपोग बना दिया था। हाला कि उसने महसूस किया कि उसके सामने मौजूद ये जियों ने उसे अनिश्चित और बहुत खतरन बना दिया था। इसलिए वह केवल पहले एक चाल चल सकता था और बढ़त हासिल कर सकता था। जैसे ही उसने चाल चली ये जियाओ का फिगा मौके से तुरंद गायब हो गया। इससे पहले की हर कोई प्रतिक्रिया कर पाता, ये जियाओ पहले ही सफेद बालों वाले इश् नहीं हुआ कि वह मारा गया है। एक ही चाल से एक पुरातन इश्वरिय समराट को तुरंद मार डालना। उसी क्षण अचानक सभी की धरकने तेज हो गई। प्लॉप सफेद बालों वाले इश्वरिय समराट के सिर और शरीर ने उनकी पूर्ण मृत्यू के कारण नियंत्र पुरातन इश्वरिय समराट था जिसने उन्हें इस हद तक पीटा था कि उनके पास वापस लड़ने का कोई रास्ता नहीं था। यह एक पुरातन इश्वरिय समराट था जो अभी भी अपराजित रह सकता भले ही वह इश्वरिय राजाक शेत्र के शिखर पर अपनी साधना प्रदर्शित कर सकता। था, अंत में, वह वास्तव में एक ही चाल में ये जियो द्वारा तुरंत मारा गया। सभी ने यह भी नहीं देखा कि उसने अपनी चाल कैसे चली। ये जियो ने अपना हाथ हिलाया और सफेद बालो वाले इश्वरिय समराठ के सभी दिव्यरक्त को निकालने के लिए ट्रू ड्रेगन मास्टरपीस तकनीक का इस्तिमाल किया और इसे अपने स्थानिक वलय में सनरहीत किया। नाम में ब्लिडबैथ मास्टरपीस तकनीक एक अत्यंत दुष्ट तकनीक थी। अगर इसे सारवजनिक तोर पर इस्तिमाल किया जाता तो अगर कोई इसे पहचान लेता तो ये उसके लिए बुरा होता। उन लोगों ने ट्रू ड्रेगन मास्टरपीस तकनीक को पहले कभी नहीं देखा था और ये उतना बुरा नहीं था। वे लोग भी इसे बुरी तकनीक से नहीं जोडेंगे। पहले पुरातन इश्वरिय समराट के दिव्यरक्त को अफशोशित करने के बाद शेश-चार पुरातन इश्वरिय समराटों के भाव पहले से ही थोड़े गंभीर होने लगे थे। मूल रूप से वे उसी श्वरीय समराट की कब्र में लगभग अजेयर अस्तित्व थे आमने सामने की लड़ाई के बारे में भूल जाओ भले ही यह आमने सामने की लड़ाई हो वे दरेंगे नहीं हाला की उस समय एक अस्तित्व जो उन्हें तुरंत मार सकता था वास्तव में प्रकट हुआ था उनके लिए यह एक अत्यंत शक्तिशाली खत्रा था अच्छा अच्छानक चार महान डेव कुलों में से सनलेईफू चिल लाया वह जल्दी से ये जियाओ की तरफ गया और अपने हाथों को सहलाया यह वरिष्ठ वास्तव में अद्भूत है वह वास्तव में एक पुरातन ईश्वरिय समराट को एक चाल में तुरंत मारने में सक्षम था यह जूनियर वास्तव में उसकी प्रशंसा करता है यदि वरिष्ठ हार नहीं मानते हैं तो हमारे चार महान देवता इन चार पुरातन ईश्वरिय समराटों से निपटने के लिए वरिष्ठों के साथ हाथ मिलाने को तैयार है जब सभी ने उस द्रिश्य को देखा तो वे मदद नहीं कर सके और अंदर ही अंदर सुन लेइफू को बेशर्म होने के लिए कोसने लगे जब उन्होंने देखा कि ये जियाओ कितना शक्तिशाली है तो वे तुरंट उसके पास गय और उसकी चापलूसी की उसे अपने शिविर में खीचना चाहते थे हाला कि हर किसी ने यह उम्मीद नहीं की थी कि अगले सेकंड में ये जियो अचानक शैतिज रूप से फिसल गया स्लेश के बाद सुन लेइफू का सिर मौके पर ही उड़ गया उपस्थित सभी लोग तुरंट स्तब्ध रहे गए किसी को उम्मीद नहीं थी कि ये जियो वास्तव में सन लेइफू के खिलाफ कोई कदम उठाएगा एक को यह जानना था कि यद्यपी वह वर्तमान में पुरातन इश्वरिय समराट का सामना कर रहा था चार महान देव कुलों के सदस्यों ने उसके खिलाफ कोई कदम नहीं उठाया अगर उसने इस तरह की चाल चलने की पहल की तो क्या यह अपने आप में और दुश्मन नहीं जोड़ लेगा वास्तव में ये जियाव मूल रूप से चार महान देव कुलों के साथ अच्चे पदू पर नहीं थे और बहुत पहले ही उनके 20 से अधिक इश्वरिय राजाओं को मार चुके थे उस समय कोई जूठा दिखावा करने की जरूरत नहीं थी एक सच्चे मार्शल आर्ट कौतुक के साथ शुरू करने के लिए निदर था चार महान देव कुलों की तरह अधिक शत्रूओं का होना बहुत अधिक नहीं था और उनमें से कम होना भी कम नहीं था वह जितना अधिक मारेगा उसे उतना ही अधिक दिव्यर रख प्राप्त होगा इश्वरी ये समराट के दाएरे में आगे बढ़ना उसके लिए उतना ही अधिक स्थिर होगा ये जियाओं ने सन लेइफू के शरीर में रख्त का सारा सार भी निकाल दिया चार महान डेव वंश के सदस्यों के भाव तुरंट बदल गए इमेनिट उसने वास्तव में हमारे चार महान देव खुलो के इश्वरिय राजा को मार डाला क्या ऐसा हो सकता है कि वह सोचता है कि हमें धमकाना आसान है शत्रू के शत्रू कई पुरातन इश्वरिय समराटों के मित्र हैं मुझे लगता है कि हम अपने विवादों को एक तरफ रख सकते हैं और पहले इस व्यक्ति से लड़ने पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं दुर्भाग्य से चार पुरातन ईश्वरिय सम्राटों ने उन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया उन्हें ये जियाओ से निपटने में मुश्किल हो सकती है लेकिन उनकी अपनी गरिमा थी इसके अलावा ये जियाओ ने अब तक जो ताकत दिखाए थी उसके साथ चार महान देव कुलों के इश्वरिय राजा किसी काम के नहीं होंगे उनके साथ गट जोड करना केवल उनके मानकों को कम करेगा इस से चार महान देव कुलो के इश्वरिय राजा इतने ख्रोधित हुए कि उन्होंने खून की उल्टी कर दी। उन्होंने पहले ही अपनी स्थिती कम कर दी थी और गठबंधन का अनुरोध किया था। अन्थ में दूसरी पार्टी ने उन्हें पूरी तरह से नजरंदाज कर दिया और उन्हें कोई चहरा नहीं दिया। यह बहुत ही शर्मनाक था। हुए नानलुओ एक साथ हमला करो। उस समय इश्वरिय समराथ जो पहले यून चांद कींड और लुओ लिशुई के साथ लड़े थे ने ये जियाओ का विरोध करने के लिए इश्वरिय समराथ हुआ नानलुओ को बुलाया। इसी दोरान दोनों ने हमला कर दिया। थंडर मास्टरपीस तकनीक और ताय अह मास्टरपीस तकनीक तेजी से प्रसारित हुई और ये जियो पर दबाव पढ़ने लगा। उन दोनों को आक्रमन करते देखकर चार महान देव कुलो के तीन शिखर ईश्वरिय राजाओं ने एक दूसरे की और देखा और एक ही समय पर आक्रमन कर दिया। हाला कि पुरातन ईश्वरिय समराट उन्हें हेयर द्रिश्टी से देखते थे और उनके साथ हाथ मिलाने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन उनके पास ये जियो से निपटने के लिए अपने हमलों में सहयोग करने के लिए अपनी स्थिती को कम करने और उनके साथ हाथ मिला आने के अलावा कोई विकल्प नहीं था ऐसा इसलिए था क्योंकि ये जियो सुन लेइफू पर हमला करेगा वह निश्चित रूप से उन पर हमला करेगा इसके अलावा समझदार आखो वला कोई भी व्यक्तिस पश्ट रूप से देख सकता था कि ये जियाओ का खत्रा पुरा भाविक रूप से उससे निपटने के लिए एक साथ इकठा होंगे लुओ लिश्वी बोले बिना नहीं रह सकी चांड किंग क्या हमें उपर जाकर उसकी मदद करनी चाहिए क्या यह साथ ही आपके हुआन युआन कभीले का सदस्य नहीं है युन चांड किंग ने कहा युन शिनई ने फिर से बात की सेबर तलवार इंमोटल ने हमें एक जटका रोकने में मदद की उसने पहले ही हमारे साथ अपने संबंधों को लेकर संदेह पैदा कर दिया है यदि आप अभी अपनी चाल चलते हैं तो क्या यह निश्चित नहीं हो जाएगा कि हम उसी पक्ष में हैं यहां तक कि अगर चार महान देव कुलों के सभी सदस्यों की मृत्यू हो जाती है तो वे सभी पैत्रिक हॉल में पुनर जीवित हो जाएंगे उस समय वे निश्चित रूप से हम दो देव कुलों पर हमला करेंगे मुझे पता है तुम्हारा क्या मतलब है लेकिन हाला कि वह बहुत मजबूत है मुझे डर है कि वह एक साथ इतने सारे विरोधियों के खिलाफ पकड़ नहीं बना पाएगा है ना सीनियर यू मुझे लगता है कि आप इस बिंदू पर निश्चिंथ हो सकते हैं अगर यह मेरी उम्मीद के मुताबिक है तो शायद वह नहीं चाहता कि आप कोई कदम उठाएं क्योंकि अगर आप कोई कदम उठाते हैं तो यह उसके लिए बोज हो सकता है यह उनके प्रदर उनकी खेती नकली और घटिया उत्पाद थी उन दोनों ने एक ही समय में यह जियाओ को देखा उन्होंने कोई चाल नहीं चली और केवल पहले देखा उस समय दो पुरातन इश्वरिये समराटों ने तीन शिखर वाले इश्वरिये राजाओं के साथ सबी ने एक चाल चली पुरातन कृती तक्नीक से प्रकाश की पाच किरणों ने यह जियाओ पर पाच अलग-अलग दिशाओं से हमला किया खिंसक उर्जा का हमला अभी तक ये जियो के सामने नहीं आया था लेकिन इसने पहले ही ये जियो के पीछे के चमकीले लाल लबादे को बेताशा फरफ़़ाने का कारण बना दिया था यह चमकीले लाल रक्त के धब्बे या एक सुन्दर जंडे की तरह था पुरातन कृती तकनीक के प्रकाश में यह इतना चमकदार इतना उज्जवल और आख को पकड़ने वाला था पाच पुरातन कृती तकनीकों के हमले का सामना करते हुए ये जियो के हाथ में ग्रेड ड्रेगन ने अच्छानक ब्लेड बदल दिये विश्व विनाश मास्टर पीस तकनीक को जोड़ा गया और एक तलवार प्रदर्शित की गई बूम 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 पाच पुरातन मास्टर पीस तकनीक तुरंत अलग हो गई सभी की सासे तुरंत थम गई एक चाल के साथ उन्होंने पाच चोटी के इश्वरिय राजाओं द्वारा फैलाई गई पुरातन कृति तकनीकों को तोड़ दिया उनमें से दो पुरातन कृति तकनीके भी थी जिन्हें शीर्ष चालीस में स्थान दिया गया था यह जियों की हरताल बेहद आश्चार्यजनक थी यह कैसे संभव है महिला ईश्वरिय समराट चिल्लाए बिना नहीं रह सकी दूसरी ओर ईश्वरिय समराट नालन की आखों में एक उत्साह की चमक चमक उठी यह विश्व विनाश की उतक्रिष्ट तकनीक है क्या यह वास्तव में प्रसिद विश्व विनाश मास्टरपीस तकनीक है यह सरवोच मास्टरपीस तकनीक रैंकिंग में तीसरे स्थान पर है महिला ईश्वरिय समराट ने एक बार फिर कहा और उसके दिल की धर्कन तेज होने के अलावा और कुछ नहीं कर सकी धर्मी समराट नालन ने सिरहिलाया मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं वास्तव में उनके शरीर पर विश्व विनाश की उत्कृष्ट तक्नीक देख पाऊंगा किसी को पता होना चाहिए कि हमारे यूग में भी विश्व विनाश की उत्कृष्ट तकनीक एक अत्यंत दुरलब अस्तित्व थी तारों भरे आस्मान में जो कोई भी इस तकनीक को समझने में सक्षम था वह एक अत्यंत प्रतिभाशाली प्रतिभा था इस व्यक्ति की प्रतिभा और योग्यता युगो युगों में दुरलब थी कोई आश्चर्य नहीं कि वह इतनी शक्तिशाली शक्ति को उजागर करने में सक्षम था दिल्चस्प वास्तव में बहुत दिल्चस्प हाला की महिला इश्वरिय समराट की आँखों में कुछ डर था वे कभी कभार लालची रोशनी से चमाक उठती थी विश्व विनाश मास्टरपीस तकनीक यहां तक की आदिकालीन देविय सामराज्य के विभिन ईश्वरिय समराटों के पास उस तरकी सर्वोचकृती तकनीक नहीं थी यदि वे उस सर्वोच उत्कृत तकनीक को प्राप्त कर सकते हैं तो कौन जानता है कि आदिम दिव्य सामराज्य के पुनर निर्मान के लिए उनके लिए कितने लाब होंगे केवल जब युन चांद की और जिया शिनई ने उस द्रिश्य को देखा तो उन्होंने जिया शिनई की बातों पर पूरी तरह से विश्वास किया उसने जो कहा वह सही था यदि वे दोनों उपर जाते हैं तो वे वास्तब में ये जियाओ की लड़ाए में देरी करेंगे पृत्वी पर इस आदमी ने इतनी शक्तिशाली पुरातन पृति तकनीक कहां से प्राप्त की मुझे लगता है कि पुरातन पृति तकनीक का ये स्तर पहले से ही स्टाररी स्काई रेंकिंग के शीर्ष दसमें होना चाहिए है ना मैं भी नहीं जानता हो सकता है कि उन्हें किसी प्रकार की विशेश विरासत मिली हो आखिरकार पुरातन कृती तकनीके वही हैं जो हम उन्हें कहते हैं अती प्राचीन युग में पुरातन कृती तकनीकों को सरवोच कृती तकनीक कहा जाता था उस समय मार्शल आर्ट संस्कृती आज की तुलना में कई गुना अधिक सम्रिध थी इसलिए कई मार्शल आर्ट कौतुप जब वे गिरते हैं तो बेहत शक्तिशाली मास्टरपीस तकनीक ले जाते हैं लुओ लिश्वी ने सिरहिलाया वो अभी भी युन चांद किंग की बातों से सहमत था उसी समय दो पुरातन इश्वरिय समराटों और तीन चोटी के इश्वरिय राजाओं के भाव बदल गए जब उन्होंने एक ही चाल में पाँच हमलों को ये जियुद्वारा नश्ट होते देखा अगले सेकेंड में उन्होंने जल्दी से अपना रूप बदल लिया हाला कि सभी ने पहले कभी सहयोग नहीं किया था और वे अभी भी एक सेकंड पहले दुश्मन थे जब उनकी ताकत अपने स्तर पर पहुँच गई तो उन्हें संगत बनने के लिए केवल एक या दो चालों का आदान प्रदान करने की आवश्यक्ता थी उस समय दो पुरातन ईश्वरिय सम्राटों ने हमला करने की पहल की और ये जियों के चहरे पर तुरंट बंध हो गए अन्य तीन ने हमले में सहाय ताकी और उसे पीछे बैं और दाय पंखों से घेर लिया इन पाचों ने एक साथ हमला किया ये जियों पर पाच बेहत शक्तिशाली हमले मजबूती से बंध हो गए ये जियाओ कितना भी मजबूत क्यूं न हो वह संभवत तह एकी समय में पाच दिशाओं से अस्तित्व के खिलाफ लड़ सकता था इसलिए निश्चित रूप से इससे उसे काफी नुकसान उठाना पड़ेगा हाला कि उन पाच लोगों के सयुक्त हमलों का सामना करते हुए अपनी टोपी के पीछे ये जियों की अभिव्यक्ती थोड़ी सी भी नर्वस नहीं थी पुनरजन मास्टरपीस तकनीक सक्रिय हो गई थी एक निश्चित सीमा के भीतर पाच लोगों की गती तुरंट धीमी हो गई जबकि उनकी गती तुरंट बढ़ गई इसके साथ ही दोनों पक्षों के बीच की खाए बिलकुल नई स्तर पर पहुँच गई थी ये जियाओ शांत और अविचलित था उसने लापरवाही से एक तलवार और आधा चांद काद दिया जिसमें बाएं, सामने और दाएपक्ष शामिल थे तलवार का इरादा फैल गया और विश्व विनाश की उत्कृष्ट तकनीक के साथ इसने एक ही समय में चार मार्शल आर्ट मास्टर्स को दबा दिया उसके पीछे वाले के लिए ये जियों ने वास्तब में बिल्कुल भी कदम नहीं उठाया उसने दूसरे दल के हमले को अपने कवच पर उतरने दिया बूम एक जोरदार विस्फोट के साथ ये जियाओ के बाएं सामने और दायपक्ष के चार मार्शल आर्ट मास्टर्स को एक ही समय में वापस जाने के लिए मजबूर किया गया उसके पीछे वाले का वार भी उसके कवच पर गिरा हर तरफ धमाकों की आवाज सुनाए दी और रोश्नी विस्फोटक रूप से चमक उठी अंतरिक्ष की ताकत एक बार फिर हिल गई क्या सभी के भाव एकाएक तीवर हो गए अत्यंत शक्तिशाली इससे पहले जब वह अकेले पाच लोगों से लड़े थे तो पाच लोगों की मास्टरपीस तक्नीक को पहले ही नश्ट कर चुके थे यह पहले से ही किसी के रोंटे खड़े करने के लिए काफी चौकाने वाला था उसी समय पाचों लोगों ने अपना रूप बदल लिया और फिर से हमला कर दिया उसने वास्तव में चार लोगों को एक बार फिर से मजबूर कर दिया था इसके अलावा इससे भी ज़्यादा भयानक बात यह थी कि उसके पीछे किये गए हमले ने वास्तव में उससे बिलकुल भी घायल नहीं किया यह उसके शरीर पर कीमती कलकृती कवच द्वारा पूरी तरह से सन्रक्षित था हुआ किस प्रकार की स्वर्ग विरोधी प्रतिक्रिया थी उन्होंने यह भी महसूस किया कि इस समय वे किसी प्रकार के भ्रम की चपेट में आ गये हैं वे जरूर सपना देख रहे थे आन्य था सामान्य ज्यान की अभेलना करने वाली ऐसी बात क्यों प्रकट होती ऐसी अविश्वस नियबात, हाला की जट का खत्म नहीं हुआ था ऐसा इसलिए था क्योंकि ये जियों ने आखिरकार पलटवार करना शुरू कर दिया था जब उस चोटी के गौडली किंग ने ये जियाओ के पीछे से हमला किया तो वह एक पल के लिए स्तब्ध रह गया क्योंकि वह ये जियाओ के बचाव को सफलता पूर्वकपार नहीं कर पाया दूसरी चोटी के गौडली किंग ने अचानक चिल लाया लिंग फैंग जल्दी से पीछे हटो दुर्भाग्यर से वह बहुत देर से चिल लाया जैसे ही उसने चिल्लाना समाप्त किया ये जियाओ घूमा और अपनी तलवार घूमाई उसके कंदे पर ब्रश किया और तुरंट लिंग फैंग के माथे को चेद दिया इश्वरिय समराट नालन द्वारा चीने जाने से रोकने के लिए ये दूसरे पक्ष के दिव्यरक्त को लूटने के बाद ये जियाओ ने महान ड्रेगन को वापस कीच लिया लिंग फैंग की लाश एक टूटी डोर वाली पतन की तरह निर्दैता से जमीन पर गिर गई उसके बाद ये जियो ने अपना बाया हाथ हिलाया और स्पेस वार्पिंग मास्टरपीस तकनीक को सक्रिय किया उसने फौरन अपनी बाई और के गौडली किन्ट शिखर को अपनी और कीच लिया सबके शिश्य सनकुचित हो गए उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वास्तब में उनके पास ऐसी तकनीक है वह दुश्मनों को तुरंद दूर से अपनी तरफ भेज सकता था सभी लोगों और उस चोटी के इश्वरिय राजा की प्रतिक्रिया की प्रतिक्षा किये बिना महान ड्रैगन ने एक बार फिर हमला किया एक थंडी चमक के साथ उसका जीवन और दिव्य रखते एक बार फिर से ये जियाओ द्वारा काटा गया इमेनिट उस समय चार महान देव कुलों में से अंतिम शिखर इश्वरिय राजा जो इश्वरिय समराट की कब्र में ये जियाओ के अधिकार में प्रवेश कर गया था पूरी तरह से ढह गया एक श्राप के साथ वो ही इश्वरिय समराट की कब्र की दूसरी दिशा की ओर उड़ गया उस समय उनका आत्म विश्वास पहले ही चकनाचूर हो चुका था उसके पास ये जियो के साथ लड़ाए जारी रखने का साहस नहीं था अंगिनत लोगों के लिए वो द्रिश्य और भी रोमान चक था उनके दिल की धड़कने तेज हो गई और वे अचमवित होकर वही खड़े रह गए किसी को यह जानना होगा कि चार महान देव कुलों के शीर्श इश्वरिय राजा उस समय भैवी नहीं हुए थे जब वे पुरातन इश्वरिय समराट के खिलाफ लढ़ने के लिए सेना में शामिल हुए थे एओ फिर भी उनके पास दो पुरातन इश्वरिय समराट और तीन शिखर इश्वरिय राजा एक साथ ये जियाओ पर हमला कर रहे थे अंत में वे उसके द्वारा अपनी बुद्धी से डर गए उनमें लढ़ने की इच्छा ही नहीं थी ये जियो के आतंक ने एक बार फिर सभी की विश्वद रिष्टी को ताजा कर दिया हाला कि ये अफसोस की बात थी कि ये जियो ने चाहकर भी उसे भागने नहीं दिया वर किसी को भी जाने नहीं देता था जो उस पर हमला करने की हिम्मत करता था और उसे मारना चाहता था भले ही उनके पास केवल हत्या करने का इरादा था वर्ल्ड डिस्ट्रक्शन मास्टरपीस तक्नीक को जोडने के साथ ये जियों ने ग्रेड ड्रेगन के हैंडल पर अपना हाथ उठाया और उसे बाहर धकेल दिया जाओ, ग्रेड ड्रेगन तुरंद दिव्य प्रकाश में बदल गया और दूरी में चार्ज हो गया वह रोशनी इतनी चमकिली थी कि ऐसा लगता था जैसे वह अंतरिक्ष और समय को पार कर सकती है एक शन बाद गलगणा हट की आवाज और दूर से एक दैनिय चीक सुनाई दी सबका दिल एक आएक उच्छल पड़ा सभी जानते थे कि शिकर ईश्वरिय राजा भी समाप्थ हो गया था यह बहुत निर्मम था एक के विरुद्ध पाँच जिनमें से दो पुरातन ईश्वरिय समराठ थे इसे स्पश्ट रूप से कहें तो यह ऐसा था जैसे एक के खिलाफ पाँच परिद्रश्य में होना ये जियो के लिए बहुत आसान था इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह केवल दस के विरुद्ध एक और अधिक है फिर भी तीन अभी भी उसके द्वारा मारे गए केवल दो को छोड़क वह आदमी इतना संकी था कि लोगों के रोंटे खड़े कर देता था इससे भी अधिक भयानक बात यह थी कि उसकी वर्तमान साधना को अभी इश्वरिय समराट के क्षेतर में आगे बढ़ना था यदि वह भविश्य में उस क्षेतर में आगे बढ़ा तो वह कितना शक्तिशाली होगा उस तरह के अत्यंत भायानक दमन ने सभी को ऐसा महसूस कराया जैसे वे एक पल के लिए सास नहीं ले पा रहे थे जब दो पुरातन इश्वरियर समराटों ने ये जियाओ को एक महान ड्रैगन को बाहर फेकते देखा तो उनकी आखे तुरंथ चमक उथी उन्होंने उसी समय ये जियो पर हमला किया हर कोई जानता था कि युद्ध में कीमती शिल्कृती की वृद्धी साधारन नहीं थी जबकि ये जियो के हाथों में कीमती कलाकृती नहीं थी उसकी युद्धर शक्ती निश्चित रूप से बहुत कम हो जाएगी बहुत कम हो जाएगी उस पर हमला करने के लिए उस पल का फायदा उठाते हुए निश्चित रूप से एक अप्रत्याशित प्रभाव होगा ताय अह मास्टपीस तकनीक और थंडर मास्टपीस तकनीक को एक बार फिर दो ईश्वरिय समराटो द्वारा सीमा तक परिचालित किया गया जिससे हमले की उर्जा की दो गेंदे बन गई जो सीधे ये जियो के लिए चली गई उर्जा के उन दो गोलों में एक ऐसी उर्जा थी जो स्वर्ग और प्रित्वी को नश्ट कर सकती थी यदि वे एक साधारन शिखर गौडली किन पर हमला करते हैं तो वे निश्चित रूप से दूसरे पक्ष को भारी चोट पहुँचाने या यहां तक की मारने में सक्षम होंगे दो ईश्वरिये समराट स्वाभाविक रूप से इतने अहनकारी नहीं थे कि यह सोच सके कि वे सिर्फ दो चालों से यह जियाओ को नश्ट कर सकते हैं खाला की उनका मानना था कि कीमती कलAKरितियों के बिना यह जियों जिसके ताकत बहुत कम हो गई थी निश्चित रूप से दबा दी जाएगी यह निश्चित रूप से काफी था कम से कम ग्रेट ड्रैगन को पुना प्राप्त करने से पहले ये दोनों ये जियों को काफी पीडित करने के लिए पर्याप्त थे जब बड़ा अजगर लोटा तो ईश्वरिय समराट नालन और अन्य ईश्वरिय समराट निश्चित रूप से चुपचाप खड़े नहीं रहेंगे वे निश्चित रूप से ग्रेट ड्रैगन को रोख देंगे उसके बाद एक और ईश्वरिय समराट आएगा और ये जियाओ को नश्ट करने का अफसर लेगा यह हो चुका है फीमेल गॉडली समराट के मुग का कोना थोड़ा मुडा हुआ था वो किसी भी समय हमला करने के लिए पहले से ही तैयार थी जब तक ये जियो किसी दोश का संकेत प्रकट करता वो तुरन्त आगे बढ़ती और ये जियो को एक धातक जटका देती हाला कि ईश्वरिय समराट नालन ने उस पर थोड़ा सिर हिलाया महिला ईश्वरिय समराट कुछ हैरान थी नालन अपना सिर क्यों हिला रहे हो इश्वरिय समराट नालन ने ये जियो को देखा और उदासिंता से कहा वे दोनों मरने वाले हैं क्या महिला इश्वरिय समराट का दिल अचानक चौप गया इतने अच्छे अफसर के साथ भले ही उन दोनों को ये जियाओ से बहुत आधिक लाब न मिला हो वे उसके द्वारा मारे नहीं जाएंगे है ना नालन क्या तुमने गलती की हाला कि इससे पहले की वह कुछ और कह पाती उसकी पुतलिया अचानक सिकुल गई जब हुआ नानलुओ और उसके साथियों के हमले ये जियो के सामने आए तो ये जियो वास्तव में चक्मा नहीं दिया उसने तुरंत अपने हाथ फैलाए और आगे बढ़ा दिया सभी ने सपाश्ट रूप से पतली हवा से प्रकट होने वाले एक विशाल अजगर की दहार सुनी इसके बाद वास्तव में ये जियो की हथेलियों पर दो विशाल ड्रैगन पंजे बन गए जो हुआ नैनलुओ और उसके हमले की उर्जा गेंदों को बंद कर देते हैं क्या, दो लोगों की पुतलिया अचानक सिकुल गई इससे पहले की विप्रतिक्रिया कर पाते, ये जियाओ ने पहले ही उन दो उर्जा गेंदों को कुछल दिया था बूम, उर्जा का एक बड़ा विसफोट हुआ ना केवल ये जियाओ शामिल था, बलकि दो ईश्वरिय समराट भी प्रभावित थे रोश्णी ने तीनों को अपने आगोश में ले लिया उस समय प्रकाश पिछली सभी रोश्णी से भी अधिक सघन और चमकदार था केवल ईश्वरिय समराट नालन और महिला ईश्वरिय समराट ही सपष्ट रूप से देख सकते थे कि क्या हुआ था उस अतुलनीय रूप से चकाचोद करने वाली रोश्णी में उर्जा तरंग ने हुआ नानलुगों को बुरी तरह घायल कर दिया उसी समय यहंत में ये जियाओ के शरीर पर कीमती कलाकृतियों के निशान को भी नश्ट कर दिया ये जियाओ की बाहों के बीच का मास तुरंट फट गया मूल रूप से उन तीनों को एक ही समय में चोट लगनी चाहिए थी उनके लिए कोई नई युद्ध शक्ती होना असंभर था कम से कम उन्हें तब तक इंतजार करना पड़ा जब तक विसफोट शांत नहीं हो गया हाला कि ये जियाओ ने उनकी उम्मीदों से अधिक प्रदर्शन किया और तुरंट अपनी चोटों को ठीक कर लिया पलक जपकते ही उसकी तवचा और मास नए जैसा हो गया इसके बाद उन्होंने एक बार फिर स्पेस वार्पिंग मास्टरपीस तकनीक का इस्तेमाल किया सदमे की लहरों को नजरंदास करते हुए उसने जबरदस्ती अपने और दो इश्वरिये समराटों के बीच की दूरी को करीब खीच लिया उसके दोनों हाथ बाहर निकले और दोनों इश्वरिये समराटों की गर्दने पकड़ ली उन्होंने ट्रू ड्रेगन मास्टरपीस तकनीक का अत्यदिक उप्योग किया और दो इश्वरिये समराटों के गले को तुरंत कुछल दिया दो इश्वरीय समराट स्वर्ग में भेजे गए बत्ती गुल हो गई और सभी ने तेजी से इधर उधर देखा जब उन्होंने देखा कि ये जियाओ दो इश्वरीय समराटों की कोमल लाशों को ले जा रहा है जैसे वह दो मरे हुए कुट्टों को ले जा रहा हो तो पूरी जगह एक बार फिर मौत के सन्नाटे में डूब गई उस समय सदमे के अलावा हुआन युवान भगवान कभीले के मार्शल आर्ट के उस्तादों को भी आश्चर हुआ जो अंदर की कहानी जानते थे जब भीर में मौजूद युन जुवान युवान ने उस द्रिश्य को देखा तो वह खुद का उफास करने से खुद को रोप नहीं सका जब मैं छोटा था मैं वास्तब में उनका विरोधी बनना चाहता था अब ऐसा लगता है कि मैं वास्तब में उनके जूते उठाने के लायर भी नहीं हूँ वह अवाक रहकर फूट फूट कर मुस्कुराया वह शायद उनके जीवन का सबसे बेवकूफी भरा पल था जिया शिनई ने सीधे ये जियाओ को देखा उसकी खुबसूरत आखे अंतहीन प्रशंसा और प्रशंसा से भरी हुई थी जेंग तिन्या ने अपनी मुठी भींचली उसकी आखे उत्तेजना से लाल हो गई वह जानता था कि हुवान युवान कबीले का एक और चमकदार नया सितारा धीरे धीरे उभर रहा है वह नया तारा पूरे तार की आकाश को भी रोशन कर सकता है जिससे पूरा ब्रहमान एक और देख सकता है उनका भविश्य बिलकुल असीन था इसके अलावा जुवान युवान कबीले के एक सदस्य के रूप में जो उसी वंश से संबंधित था वह कैसे उत्साहित नहीं हो सकता था यदि यह इस तथ्य के लिए नहीं था कि वहाँ जुवान युवान कबीले के चार अन्य सदस्य थे तो वह अपने फेफ़़ों के शीर्ष पर चिलाना चाहता था यह हमारे हुवान युवान कबीले का सदस्य है यह हमारे कबीले की क्रिपान तलवार अमर है लुओ लिश्वी ने यू चान्द किंग के कंदे पर थपथपाया और उन्हें आशिरवाद देते हुए मुस्कुराया बधाए हो चान्द किंग आपके हुआन युआन कबीले ने इस बार एक और ड्रैगन पैदा किया है यू चान्द किंग के मुँँ का कोनद दो बार हिल गया सच कहून तो वहां के हुआन युआन कबीले के सभी लोगों के बीच उसकी खेती का आधार सबसे आधिक था और वह सबसे ज़्यादा हैरान भी था तब तक वह सदमे से उबर नहीं पाया था एक पल की चुपी के बाद आखिरकार वह बोला लिशुई मुझे उसके शरीर पर एक आकृती दिखाई दे रही है लिशुई मंद मंद मुस्कुराई क्या संयोग है मैंने उनके शरीर पर एक आकृती भी देखी यू चांद की ने और कुछ नहीं कहा क्योंकि वह जानता था कि लिशुई किसके बारे में बात कर रहा है पेत्रिक ड्रेगन वह अस्तित्वज जिसने कभी जुवान युवान कभीले को तारों भरे आकाश में चमकने का कारण बनाया था दुर्भाग्य से पेत्रिक ड्रेगन ने अंत में हुवान युवान कभीले को छोड़ने का फैसला किया हाला कि वह नहीं जानता था कि वह साथ ही आखिर में क्या चुनेगा क्या वह हुआन युवान कभीले के साथ होगा और क्या वह कभीले को अधिक उचाई तक ले जाएगा उस समय महान अजगर पहले ही उस चोटी के इश्वरिय राजा की लाश के साथ वापस आ गया था वास्तव में आसानी से हार को जीत में बदल सकता था ओली कीमती कलाकृती के बिना वह वास्तव में कीमती कलाकृतियों के साथ उससे अलग नहीं था वह आदमी उससे अचानक कुसने का मन हुआ हाला कि वह नहीं जानती थी कि कैसे शाप देना है सभी के बीच केवल ईश्वरिय समराट नालन के होंट मुड़े हुए थी जब उन्होंने ये जियाओ को उच्चा आत्माव में देखा विश्व विनाश मास्टरपीस तक्नीक तीसरे स्थान पर है अंड़ेंग मास्टरपीस तक्नीक चौथे स्थान पर रही यह सिर्फ एक व्यक्ति है फिर भी वह इतनी सारी उत्प्रिष्ट प्रिती तक्नीकों को धारंग करने में सक्षम है आपने मुझे बहुत सारे सर्प्राइज दिये हैं जब महिला ईश्वरिय समराट ने यह सुना तो उसका शरीर सिवाएक आपने के नहीं रहा नालन, आप, आपने क्या कहा? ईश्वरिय समराट नालन की अभिव्यक्ति उदासीन थी क्योंकि उन्होंने कहा मेरी वर्तमान ताकत के साथ मैं आभी भी उससे निपटने के लिए परियाप्त मजबूत नहीं हूँ मुझे अपना दिव्यर रक्ट दो जब मैं उसे नश्ट कर दूंगा और ईश्वरिय राज्य का खजाना पा लूंगा तो मैं उस कानून उर्जा को वापस ले लूंगा जो हमारी है मैं तुम्हें फिर से जिन्दा करने का एक तरीका सोचूंगा महिला ईश्वरिय समराट चौक गई लेकिन उसने तुरंट अपने दाथ पीस लिये और कहा लेकिन मैं अब केवल गंभीर रूप से घायल हूँ इतने सालों से मेरी उम्र जमी हुई है मैं आभी भी जिन्दा हूँ धर्मात्मा समराट नालन ने उस पर एक द्रिष्टी डाली और उस पर अधिक ध्यान नहीं दिया उसने तुरंट मौके पर ही उसकी छाती पर मुक्का मारा छीटे, फीमेल गौडली एमप्रेस मुह भर खून थूकने के अलावा और कुछ नहीं कर सकती थी वो हैसी उम्मीद कैसे कर सकती थी वो ही इश्वरिय समराट नालन वास्तब में उस पर आख्रमन करेगा उसने उसे मार डाला, जो अभी भी जीवित थी लेकिन गंभीर रूप से घायल हो गई थी और फिर अपनी ताकत बढ़ा दी नालन, तुम, अगर हम उसे नहीं मार सके, तो हम सब मर जाएंगे अगर मैं उसे हरा देता हूँ, तो आप सभी को जीने का मौका मिलेगा एक साधारन व्याख्या के साथ, इश्वरिय समराट नालन ने उसके दिव्यरक्त को बहा दिया था चार महान देव कुलो के एक हजार से अधिक गौडसलेयर रियलम मार्शल आर्ट मास्टर्स के दिव्यरक्त के साथ मिलकर, इश्वरिय समराट नालन के शरीर में शक्ती बढ़ती रही वो ही ये जियाओ से लड़ना चाहता था, वो उससे लड़ने के लिए बहुत उत्सुप था, ये जियाओ के साधना प्रदर्शन ने वास्तव में उसे स्तब्ध कर दिया था प्रारमविक डेवियर सामराज्य के विलक्षन प्रतिभा के रूप में, डेवियर समराट नालन ने अपने जीवन में अंगिनत प्रतिभाओं से मुलाकात की थी हाला कि उसने ये जीवन जैसा अस्तित्व कभी नहीं देखा था, ये उनके जीवन में पहली बार था जब उनके मन में जी भरकर लढ़ने का विचार आया एक जीनियस की सोच हमेशा सामानने से बाहर थी, हाला कि इश्वरी ये समराट नालन के कारिय आकस्मिक नहीं थे और फिर इश्वरी ये समराट के दायरे में आगे बढ़ना था, जिसक्षन से दोनों पक्ष मिले, यह एक ऐसी स्थिती थी जहां वे तब तक आराम नहीं करेंगे जब तक उनमें से एक की मृत्यू नहीं हो जाती महिला इश्वरी ये समराट को आत्मसाद करने के बाद, इश्वरी ये समराट नालन के शरीर पर उर्जा और आगे बढ़ी और एक और भी विशाल आभा फूट पढ़ी जिस किसी ने भी इस आभा को महसूस किया वह कापने से खुद को रोक नहीं सका गौडसलेयर दायरे के कुछ अस्तित्व मदद नहीं कर सकते थे लेकिन खुद को जमीन पर गिराना चाहते थे इश्वरी ये समराट उसने पहले से ही इश्वरी ये समराट क्षेत्र के पहले स्तर तक अपनी साधना का आधार पुनः प्राप्त कर लिया है सबकी आँखों से डर का इशारा जलक रहा था यद्यपी वे पहले पुरातन इश्वरी ये समराट के प्रतिभए महसूस करते थे उस समय पुरातन इश्वरिय समराट इश्वरिय राजा सामराज्य के शिखर पर ही अपनी साधना का आधार प्रदर्शित कर सकता था वे अभी भी इसे जेलने में सक्षम थे उस बिंदू पर दूसरा पक्ष पहले से ही इश्वरिय समराट के दायरे के पहले स्तर पर पहुँच चुका था, एक सच्चा इश्वरिय समराट बन गया था। कौन जेल सकता था, जिस बात की सभी को उम्मीर नहीं थी वह यह थी कि इश्वरिय समराट नालन ने महिला इश्वरिय समराट की कीमती कलाकृती भंडारन की अनबूर्थी निकाली और उसे पहन ली। उसी समय उसने अपने और उसके दो स्टोरेज रिंगों को घुमाया और पलक जपकते ही उनके शरीर कवच की एक परत में धंक गए, कोव थे, वे दोनों कीमती कलाकृतिया थी, उसी समय दो कीमती आर्टिफेक्ट हथियार थे, एक पूर्निमा कैची थी और दूसरी लंबी के अलावा, क्या ये जियाओ अभी उसे हरा सकता था? ये जियो ने दो इश्वरिय समराट की लाशो को नमकीन मचली की तरह अपने हाथों में फेक दिया. फिर, वो उनके हाथों पर कीमती कलाकृतियों के भंडारं के छले को अपनी उंगली पर ले आया. उसके हाथ में, उ कीमती आर्टिफेक्ट ग्रेड स्टोरेज रिंग होंगे. उन छलों के अंदर नौ पुरातन इश्वरिय समराग थे और उन्होंने अपने जीवन भर जो खजाना जमा किया था, वह तुल्मिय रूप से कीमती था. वह और धर्मी समराट नालन दूर से ही आमने सामने थे. ज उनके आभामंडल के बीच घर्षन से उत्पन बिजली और गलगला हट थी. उनमें से दो अलग अलग दुनिया का प्रतिनिदित्व करते लग रहे थे. नहीं, सटीक होने के लिए उन्होंने दो यूगों का प्रतिनिदित्व किया. अती प्राचीन यूग और अराजक्ता क एक उस यूग से आया था जहां मार्शल आर्ट संस्कृती सबसे अधिक दीपतिमान थी, जबकि दूसरा उस यूग से आया था जहां मार्शल आर्ट संस्कृती सबसे कमजोर थी. अंत में, ये जीयो चले गए. लगभग उसी समय इश्वरिय समराट नालन भी चल बसे. मार प्राश में एक सफेद रोशनी चमक उठी, अगले ही पल दस हजार सफेद रोशनी उठी, एक पल में उन दोनों ने दस हजार से अधिक बार युद्ध किया था। ये जियाओ और इश्वरिय समराट नालन ने एक दूसरे के साथ मारपीट की। कुछी सेकंड में उनके द्वारा एक दूसरे पर वार करने की संख्या बढ़ती चली गई। 10,000 1,20,000 2,30,000 2,40,000 2, हर सेकन उन दोनों के बीच जितनी बार मार पीट हुई उसकी संख्या 100.000-0.000 गुना तक पहुँच सकती है दो अत्यंत उच्ष तीवृता वाली उरजाओं के टकराने से पूरा इश्वरिय सम्राट का मगबरा भर गया हर कोई अचंभे में था और उन्हें कांच की तूटने की आवाज भी सुनाई दे रही थी ऐसा इसलिए था क्योंकि यह छोटा स्थान एक ऐसे हमले से प्रभावित था जो उसके सहनशक्ती को पार कर गया था जिससे अंतरिक्ष में ऐसी स्थिती आ गई थी जहां वह दरार डालना चाहता था यह जियो और इश्वरिय समराट नालन पूर्व से पश्चिम तक डक्षिन से उत्तर तक लड़े उन दोनों की गती भी तेज थी इश्वरिय समराट की कब्र के प्रवेश द्वार पर जो अस्तित्व थे वे अपनी आखृतिया भी नहीं देख सकते थे वे केवल बढ़ती हुई शक्ती को महसूस कर सकते थे क्योंकि वे मारपीट का आदान प्रदान जारी रखते थे जिस तरह इश्वरिय समराट नालन और ये जियाओ अच्छा समय बिता रहे थे उसके माथे पर अचानक एक तीसरी आख आ गई स्वर्गिय दिव्य शिष्य डिवाइन आई रैंकिन में दर डिवाइन आई तेरह वे स्थान पर है जिस शन ये आख दिखाए दी ऐसा लगा जैसे ये जियाओ का प्रक्षे पिवक्र निर्धारित हो गया हो ये जियाओ के अगले एक हजार हमले इश्वरिय समराट नालन द्वारा समय रहते काट दिये गए हाला कि आदे सेकंड के भीतर ये जियों ने दूसरे पक्ष के समय में बदलाव को देखा उन्होंने अपनी आदेम पुतली को सक्रिय किया और तुरंथ ही दैविय पुतली के रूप में अपनी आदेम पुतली में समान गुनों को सक्रिय कर दिया दा प्रिमोर्डियल प्यूपिल, धर्मी समराट नालन की पुतलिया सिकुर गई और वह तुरंत जोर से हस पड़ा। हाँ हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, मुझे उम्मीद नहीं थी कि आपके पास। आदेम शिश्य जैसी कोई चीज भी होगी। चलो फिर से करे। इश्वरी समराट नालन ने दो कीमती शिल्प्रितियों को अपने हाथों में पकड़ा और आगे बढ़ने लगे। लराई का सामना करने के दोरान ये जियों ने अपने हाथ में ग्रेड ड्रैगन को पकड़ रखा था। हर बार जब दोनों टकराते, तो न केवल आध्यात में कूर्ज में रहेंगे। हाला कि उस समय अचानक परिवर्तन हुआ, जब ईश्वरिय समराट नालन ये जियाओ के खिलाफ लड़ रहा था, तो उसकी ताकत अचानक दोगुनी हो गई। वह जो मूल रूप से ये जियों के बराबर था, अचानक ये जियों को कुचलने की स्थिति में आ गया। ये जियाओ को पकड़ लिया गया और ईश्वरिय समराट नालन की तलवार से जमीन पर गिरा दिया गया। इससे पहले कि वह प्रतिक्रिया कर पाता, ईश्वरिय समराट नालन ने एक फिंग सील बनाए और ये जियाओ को दबाने के लिए तुरंत कारावास लेहर को सक्रिय कर दिया। उसके बाद इश्वरिय समराट नालन ने अपनी तलवार को ये जियाओ के कवच में गोब दिया। हालाकि लिटिल ड्रेगन भी एक कीमती कलाकृती थी, लेकिन उस समय इश्वरिय समराट नालन ने जो शक्ती प्रदर्शित की थी वह और भी मज पूछे ये स्वीकार करना होगा कि आप बहुत शक्तिशाली हैं। आपने वास्तव में अपने आप से बहुत सारी मास्टरपीस तक्नीके प्राप्त की हैं। हाला कि मैंने अभी अभी बहुत से दिव्यरक्त को अफ्शोशित किया है। दिव्यरक्त को शुध करने की प्रक्रिया के दौरान मेरी साधना भी लगातार बढ़ रही है। हाला कि मैं कभी उजागर नहीं हुआ। मैं केवल एक महत्वपून क्षन में अचानक प्रकट हुआ और आपको अचम्भे में डाल दिया। अब मैं आपको दबाने के लिए इश्वरिय समराट की कब्र की पूरी शक्ती का उप्योब कर रहा हूँ। हाला कि मेरा साधना आधार पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ है और मैं पूरे इश्वरिय समराट की कब्र को नियंतरित नहीं कर सकता, फिर भी मैं पूरे इश्वरिय समराट की कब्र को नियंतरित करने में सक्षम हूँ। इनेव, हाला की मेरी वर्तमान शक्ती पहले से ही आपके उपर है इसलिए इश्वरिय समराट के मगबरे की शक्ती जिसे मैं नियंत्रित करता हूँ, वह भी आपके उपर है यद्यपी तुमने ईश्वरी ये समराट के दिव्यरक्त का बहुत कुछ लिया, तुम मैं नहीं हो मैं पहले से ही एक लाश हूँ, इसलिए जब मुझे दिव्यरक्त मिलता है तो मैं इसका सीधे उप्योग कर सकता हूँ और तुमें एक जीवित व्यक्ती हो, इतना दिव्यरक्त मिले तो भी व्यर्थ है इस लड़ाई की शुरुआत से आप हार गए, ये जियाओ के मुझे कोने भी थोड़े मुले हुए थे आप कैसे सुनिश्चित हो सकते हैं कि मैं अन्तक हार जाऊंगा क्या आपको लगता है कि मैं नहीं जानता कि आप एक जाल बिच्छा रहे हैं लेकिन आपने ध्यान नहीं दिया कि मैं आपको इश्वरिय समराट की कब्र के द्वार से दूर, उन देवताओं से दूर कीच रहा हूं धर्मी समराट नालन ने अपनी भोहेत फूली उपर उठाई अगले सेकेंड में उन्होंने एक बेहद अविश्वसन ये चीज देखी ये जियाओं ने उस दिव्यरक्त को जारी किया जिसे उसने शिखर चरंग के इश्वरिय राजाओं और पुरातन इश्वरिय समराटों से एक अत्र किया था फिर दिव्यरक्त ने सबसे तेज गती से ये जियाओं के शरीर में प्रवेश किया यह उनके द्वारा अफशोषित और परिश्पृत किया गया था यह महसूस करते हुए कि यह जियाओ की खेती लगातार बढ़ रही थी इश्वरिय समराट नालन स्थब्ध रह गया किसी को यह जानना था कि वह एक मृत व्यक्ति था दिव्यरक्त को अफशोषित करना केवल उसे अपने शरीर में दबाना था उसे शुध करना नहीं जबकि यह जियाओ एक जीवित व्यक्ति था वह दूसरों के दिव्यरक्त के अनुकुल नहीं हो सकता था यदि वह इसे प्राप्त करना और उप्योग करना चाहता था तो उसे इसे परिश्कृत करना पड़ा। अन्य था ना केवल वह इसका उप्योग नहीं कर पाएगा बल्कि वह विस्फोट करके मर भी जाएगा। यह है। यह है। आपने वास्तब में महान ब्लडबैथ मास्ट पीज तकनीक की खेती की। एश्वरिय सम्राट नालन ने पहले ही ये जियाओ की तकनीक को पहचान लिया था। जैसे जैसे ये जियाओ की ताकत बढ़ी, आस्मान में गरजने वाले बादल फिर से घनीभूत होने लगे, गहरे बेंगनी रंग के गरजने वाले बादल। य ये जियाओ ने अचानक इश्वरिय समराट नालन की लंबी तलवार को तोड़ दिया और अपनी ताकत का इस्तिमाल करके उसका दमन तोड़ दिया. ठीक नहीं, इश्वरिय समराट नालन ने अलार्म में चिलाया और पीछे हटने की इच्छा रखते हुए, तेज करने के अनरजन्म मास्टरपीस तकनीक सक्रिय हो गई, उसकी गती को तुरंत कम कर दिया और उसी समय ये जियो की गती को बढ़ा दिया. उसके बाद, ये जियाओ ने कीमती शिल्पृती को बाहर निकाला जिसे इश्वरिय समराट नालन ने अपने शरीर से काट दिया था और अतिर इश्वरिय समराट नालन के शरीर में बेरहमी से वार किया. उस तीव चुभने वाले दर्द और हमले के कारण इश्वरिय समराट नालन का शरीर तुरंत रुक गया. सब खत्म हो गया, ये विचार तुरंत उसके दिमाग में कौन्ध गया. उम्मीद के मुताबिक, अगले ह पल्क, ये जियाओं ने अपने हाथ में ग्रेट ड्रेगन पकड़ा और निर्दैता से उसकी छाती में छेद कर दिया. विश्व विनाश की उत्कृष्ट तकनीक इसमें डाली गई थी, बेतहाशा और निर्दैता से इश्वरिय समराट नालन की आत्मा को नश्ट कर रही थ धर्मी समराट नालन की भुजाये धीरे-धीरे नीचे जुग गई. हाथ, वह हसे, मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं अब भी अंत में हार जाओंगा. हाला की आप सबसे शक्तिशाली मार्शल आर्ट कौतुक नहीं है, जिससे मैं अपने जीवन में मिला हूँ, आप वह हैं जिसकी मैं सबसे अधिक प्रशंसा करता हूँ. यह कल्पना करना कठिन है कि आप अकेले ही इतनी सारी सर्वोच श्रेनी की मास्टरपीस तक्नीकों को धारन कर सकते हैं. यदि मेरा अनुमान सही है, तो भाविश्य में आप निश्चित रूप से एक योका नित्रित्व करेंगे. दुर्भाग्य से मैं वह द्रिश्य नहीं देख पाऊंगा. हाला कि आप जैसे स्वर्ग के चुने हुए लोगों के खिलाफ लढ़ने में सक्षम होने के लिए मुझे कोई पच्चतावा नहीं है. मार्शल आर्ट विलक्षनताओं के लक्षे अक्सर अधिक सरल और अलंकृत होते थे. उदाहरं के लिए इश्वरिय समराट नालन आदिम दिव्य सामराज्य को पुनर जीवित करने के लिए ये जियों के साथ एक संकोषजनक लढ़ाई की तुलना करने में सक्षम नहीं हो सकता है. कोई घ्रिना नहीं थी, कोई लाब नहीं था और कोई चिंता नहीं थी. यह सिर्फ एक शुदर लड़ाई थी. वह प्रतिभाओं के बीच आपसी प्रशन सा थी. हाला कि यह पहली बार था जब उन दोनों की मुलाकात हुई थी और वे जीवन मरंग की लड़ाई में लगे हुए थे, लेकिन उस लड़ाई के कारण वे घनिष्ट मित्र बन गये थे. यह जियों ने उदासींता से कहा, यह जीवन और मृत्यू का मामला है. जीवन और मृत्यू भाग्या है. आदिकालीन देवियर सामराज्य लंबे समय से एतिहास की धूल में दबा हुआ है. जहां जाना चाहिए वहां जाएं. धर्मी समराट नालन ने थोड़ा से रहिलाया. मेरे आदिम दिव्यर सामराज्य के खजाने आपके हाथों में गिर ग जानों में से एक है. हम में से तेरही ईश्वरिय समराटों द्वारा खेती की जाने वाली कानून उर्जा है. यदि आप इसे हटा देते हैं तो आपके पास भाविष्य में उस भी तारांकन स्टा का विरोध करने का एक बहतर मौका होगा. डिव्यर सामराज्य का खजाना है इश्वरिय समराट नालन चौक गया लेकिन उसने तुरंट से रहिलाया. ऐसा लगता है कि आपको पहले से ही दिव्यर सामराज्य का खजाना मिल गया है. बुरा नहीं, वास्तव में बुरा नहीं. मैं भविष्य में आपके मृतकों की दुनिया में जाने की प्रतीक्षा कर रहा हूं. मुझे बताओ, क्या तुमने उसे नश्ट कर दिया? ये जियाओ ने अपने ग्रेट ड्रेगन को बाहर निकाला और उदासीन भाव से कहा. फिर मुझे दर है कि तुम इंतजार नहीं कर पाओगे. हाला कि मैं उस सर्वोच शाश्वत को भेज दूनगा. आप उसे पूछ सकते हैं. इश्वरिय समराट नालन के मूह के कोने मुड़े हुए थी क्योंकि उसका शरीर धीरे-धीरे जमीन पर गिर गया. कभी-कभी वह सोचता, मुझे इतने साल इंतजार क्यों करना पड़ा? मैं अभी भी क्या कर रहा हूं? मैं अभी किसका इंतजार कर रहा इसका मतलब क्या हुआ? आखिरकार भले ही उन्होंने खुद को फिर से जीवित कर लिया. पूरे आदेम दिव्य सामराजय में सभी इश्वरिय समराटों को फिर से जीवित कर दिया, फिर भी उनके लिए उस परम शाश्वत को पराजित करना असंभब होगा जो एक महान सम् जाया. वह इसी युद्ध की प्रतीक्षा कर रहा था और एक ऐसे अस्तित्व की आशा भी कर रहा था जो परम सनातन को नश्ट कर सके जिसे वह हिला नहीं सकता था. सब कुछ के बाद उसने आखिरकार इसका सामना किया. इस प्रकार जब उन्होंने दिव्य सामराज्य के ख बादल और भी सघन होता जा रहा था. बादलों में दबाव भी सघन से सघन होता जा रहा था. यह इतना दमनकारी था कि इसने लोगों को सास लेने में असमर्त बना दिया. दूर्क शितिज में दो आकृतिया उल गई. वे लुओ लिश्वी और युन चान्द किंग थे. व कायद ये जियाओ की उम्र उन दोनों से बहुत छोटी थी. हाला कि उसने इश्वरिय समराट को भी मार डाला था. वह शक्तिशाली साधना उन दोनों के जुकने के योग्य थी. ये जियों ने सिर उठाया और आस्मान की तरफ देखा. उसके हाथ में बड़ा अजगर अभी इश्वरिय समराट का भहुरंगी रख टपक रहा था. ड्रिप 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 ये जमीन पर टपक गया और जमीन को रंग दिया, इसे भहुरंगी बना दिया. मैं क्लेश को पार करने वाला हूँ. आप लोगों को बचने के लिए समय को जबत करना चाहिए. मुझ अगर इसे सही तरीके से नहीं किया गया, तो इससे आपको ऐसी चोटे आएंगी जिनसे आप कभी उबर नहीं पाएंगे. वे दोनों चौक गए. क्या ये जियाओ इश्वरिय समराट के क्लेश को पार करने वाला था? यदि वह क्लेश से उपर उठ जाता है और एक इश्व ये समराट बन जाता है, तो जुवान युवान कभीले के पास वास्तव में एक और इश्वरिय समराट होगा. हाला कि क्लेश से पार पाना भी बहुत बड़े जोखिम के साथ आया था. बहुत से लोग क्लेश से उपर उठने के स्तर पर गिर गए थे. यदि ये जियाओ क्ल पर आने के बाद ये जियाओ को क्लेश से उपर उठना पड़ा. लेकिन अब इश्वरिय समराट की कब्र को पहले ही सील कर दिया गया है. हमारे पास बचने का कोई रास्ता नहीं है. ये जियो ने बड़े ड्रेगन पर नजर डाली और धीरे से उसके शरीर को सहलाया. कुलों के लोगों को स्थानिक भंडारन के चल्ले में रखो. वे एक पल के लिए स्थानिक भंडारन के चल्ले में रह सकते हैं. उनके भाग जाने के बाद हम उन्हें छोड़ देंगे. दोनों बहुत खुश हुए और तुरंत अपने हाथों को ये जियो की और बड़ाया. भन्यवाद, जाओ, यदि आप बाद में हैं तो बहुत देर हो चुकी होगी. हाँ, दोनों तुरंत पीछे हट गए. आकाश को भरने वाली बैंगनी दिव्य बिजली को देखकर उनके हृदय आत्यदिक दबे हुए थे. चांद कीं, यह बैंगनी दिव्य बिजली है. यू एक साधारन व्यक्ति साधारन दिव्य बिजली का सामना करते हुए एक इश्वरिय समराट बन जाता है, तो इसे बाल-बाल बचना कहा जा सकता है. दस लोगों में से केवल एक ही इश्वरिय समराट बनने के लिए आगे बढ़ पाता है. इसके अलावा, जो बैंगनी दिव बुद महान ड्रेगन ने एक कमजोर ड्रेगन की दहार निकाली. यह एक कीमती कलाकृती थी और बेहत बुद्धिमान थी. यह स्पष्ठा की उस समय, यह जियाओ बड़े खत्रे का सामना करने वाला था. वह खत्रा उसके गिरने का कारण बन सकता है, इसलिए वह यह जियो क चोड़ना नहीं चाहता था. यह जियाओ ने धीरे से उसके शरीर पर हाथ फेरा और उदासीनता से कहा, चिंता मत करो, मैं एतनी आसानी से मरने वाला नहीं हूँ. आपका मिशन दूसरों को बाहर लाना है ताकि मैं मानसिक शांती के साथ कलेश का सामना कर सकूँ. क्या आप समझे. गरजन, डग ड्रेट ड्रेगन ने स्वर्ग को हिला देने वाली दहार निकाली. हाला कि वहने चुक था, फिर भी उसने अंत में यह जियाओ के आदेशों को सुनना चुना. यह जियाओ थोड़ा मुस्कुराया और उसे बाहर फेक दिया. ड्रेट ड्रेगन इश्वरिय समराट नालन के शरीर में सभी दिव्यरक्त को अफशोशित कर लिया. उसके शरीर में दिव्यरक्त इश्वरिय समराटों के शरीरों की तुलना में बहुत आदिक शक्तिशाली था. शक्तिशाली रक्त सार यह जियाओ के शरीर के चारों और लिपता हुआ है. ब बिजली का एक गोला जो तीन फीट मोटा था, आसमान को चीरता हुआ ये जियाओ के शरीर पर गिरा। शक्तिशाली बल ने ये जियाओ के चारों और की कठोर जमीन को खोल दिया, जो पहले से ही दिव्य क्रिस्टल में बदल गई थी। लिटल ड्रेगन आर्टिफेक्ट और ये जियो के शरीर पर थरी ड्रेगन्स लबादे ने उसे उस दिव्य बिजली का विरोध करने में मदद की। फिर आया दूसरा तीसरा, डिवय बिजली एक के बाद एक गिरी, यहां तक कि लिटल ड्रेगन आर्टिफेक्ट और थरी ड्रेगन्स भी इसका सामना नहीं कर सके, थरी ड्रेगन्स सबसे पहले फटे हुए थे, इसकी ताकत लिटल ड्रेगन से काफी कमजोर थी, फिर लिटल आया, डैवी यह शक्ति के सामने कोई भी कलाकृती इसका सामना नहीं कर सकती थी, वह प्रकृती के महान नियमों की शक्ती थी, बिजली के क्लेश से बचने के लिए किसी भी तरीके का उप्योग करने के बारे में सोचना अवास्तविक था, अंत में लिटल ड्रेगन के विखर की जान ले सकता है, उस समय ये जियाओ ने खत्रे की एक अभूतपूर्ध भावना महसूस की, उसके शरीर के सारे बाल बेकाबु होकर खड़े हो गए, डैवी ये बिजली के एक ही जटके ने उसके शरीर को भायल कर दिया था, हाला कि ये जियो इसकी वजह से नहीं जुके इसके बजाए उसने दिव्य बिजली का शुद्धिकरन प्राप्त करना जारी रखा, पलक जपकते ही दिव्य बिजली का एक और जटका लगा, ये जियाओ के शरीर में दर्द बढ़ता ही जा रहा था, अमर कृती तकनीक तेजी से प्रसारित हुई और उसके क्षतिग्रस् फोनिक्स की चीखें, किलिन की लंबी चीखें, राक्षसी आवाजें और सर्वोचे ब्रम्हा की आवाज, ऐसे भजन थे जो जीवन की सर्वोचेता की प्रशंसा करते थे, साथ ही एक समराठ की आवाज जो सब कुछ नियंत्रित करती थी, कुछ अजीब लाइने दिखाए देने लगी ये जियो के शरीर की सत्र, यह मचली के तराजू की तरह लग रहा था, एक गहरे बैंगनी प्रकाश का उतसर्जन कर रहा था, और कुछ पंखो की तरह, एक शुधसुनहरी रोशनी के साथ जिल मिला हट, ये जियो को लगा कि वो मरने वाला है, उसकी चेतना पह जीवन और मृत्यू के बीच की उस अवस्था में ये जियाओ को लगा जैसे वो कानूनों की शक्ती को महसूस कर सकता है, डैवी या बिजली के भीतर ऐसा कुछ प्रतीत होता था जिसे देखा या छुआ नहीं जा सकता था, पिर भी यह वास्तव में अस्तित्व में था, अ आखिर क्या थी वो, चीज, यह एक उत्क्रिश्ट तकनीक थी, True Lightning Masterpiece तकनीक, यह Lightning Masterpiece तकनीक नहीं थी जिसे कुछ दरजन या तो तारो वाले आकाश में स्थान दिया गया था, लेकिन True Lightning Masterpiece तकनीक को आठवी स्थान पर रखा गया था, ये जियाओ ने उस Masterpiece तकनीक को समझन के बाद ट्रू लाइटनिंग मास्टरपीस तकनीक स्वाभाविक रूप सी ये जियों की भौवों के बीच की जगह में गिर गई और बाद में गोल्डन बुप दिव्या आत्मद्वारा अफशोशित कर ली गई उस समय ये जियाओने पहले ही उन सभी मास्टरपीस तकनीकों को अपने बैग में ले लिया था जिन्हें स्टाररी स्काई रंकिंग सूची में शीर्ष दसमें स्थान दिया गया था उसके बाद उसकी चेतना एक बार फिर उसके शरीर में लोट आई वह अपने शरीर को तराशने और अपनी ताकत बढ़ाने वाली दिव्य बिजली का आ कत्र हो गए उस भयानक स्वर्ग और प्रित्वी की घटना ने तुरंद बाहर के कुछ ईश्वरिय समराटों के भावों को जन्दिया जो जमने के लिए प्रवेश नहीं कर पाए थे कितना शक्तिशाली दबाव है ऐसा दबाव अचानक क्यों प्रकट होगा क्या ऐसा हो सकता है कि कोई उन्नत हो गया है यह ईश्वरिय समराट बिजली का क्लेश है जो तब होता है जब कोई ईश्वरिय समराट के दाएरे में आगे बढ़ने वाला होता है उन सभी ने पहले वजरपात का अनुभव किया था इसलिए वे इसकी आभासे बेहर परिचित थे। क्या ऐसा हो सकता है कि उनमें से एक इश्वरिय समराट के दाइरे में पहुँच गया हो। इसके बारे में ध्यान से सोचने पर छेह महान देव कुलो में इश्वरिय राजा के दाइरे में प्रवेश करने वाले शिखर पर युद्धकला के स्वामी थे। उन्होंने जिस चीज की उम्मीद नहीं की थी, वही यह थी कि यहां दिखाए देने वाला लाइटनिंग क्लेश वास्तव में एक डाग परपल लाइटनिंग क्लेश था। किंवदंतियों में यह एक अत्यंत दुरलब प्रकार का लाइटनिंग क्लेश था। इस तरह के बिजली के क्लेश को उत्पन करने और आगे बढ़ने में सक्षम होने के लिए भविश्य में निश्चित रूप से एक उत्कृष्ट स्वर्ग चुना हुआ इश्वरिय समराथ होगा। वे निश्चित रूप से इश्वरिय समराट क्षेत्र के मध्य चरण या यहां तक की इश्वरिय समराट क्षेत्र के पौरानिक अंतिम चरण तक आगे बढ़ने में सक्षम होंगे। उस समय, जुवान युवान कभीले के यू चांद कींग और नीदरलेंड के कभीले के लुओ लिशुई अचानक बाहर निकल गए। जब चारों देवकुल के इश्वरिय समराटों ने उस द्रिश्य को देखा, तो वे तुरंत आती उतसाहित हो गए। हाँ हाँ हाँ, ऐसा ल प्रकट होना न केवल सोने पर सुहागा था, इससे होने वाले लाभंगिनत थे। उदाहरन के लिए परिणाम स्वरूप मार्शल आर्ट मास्टर्स की संख्या में वृद्धी होगी। इश्वरिय समराटों की संख्या पहले से ही अत्यंत दुरलब थी। यह एक अत्यंत मह हित्वपूर्ण और दुरलब युद्ध शक्ती थी। एक और भी एहम बात थी। एक इश्वरिय समराट के प्रकट होने के बाद पूरे देव वंश की रक्त रेखा शक्ती बहुत बढ़ जाएगी। उन कभीलों की साधना योग्यता एक अभूत पूर्ण स्तर तक बढ़ है। वह चक्रसमस्त देवकुल के लिए हितकारी होगा। इसके अलावा और भी कई फायदे थे। एक उदाहरन के रूप में यह पूरे देवकुल की रैंकिन को प्रभावित करेगा या यह देवकुल के दिव्यरत की गतिविधी को बनाए रखेगा। संक्षेप में एक इ देवल छे शिखरचरन वाले इश्वरिये राजा थे जिन्होंने प्रवेश किया था। ये दोनों बाहर आ गये थे। वे अपने पैर की उंगलियों से समझ सकते थे कि जो इश्वरिये समराट बनने के लिए आगे बढ़े हैं वे निश्चित रूप से चार महान देवकु के लोग होंगे। चांदकिंग क्या चल रहा है। कौन इश्वरिये समराट बनने के लिए आगे बढ़ने वाला है। यून कांदकिंग ने धीमी आवाज में पुछा। यून चांदकिंग के बारे में उन्होंने कहा। यह बात करने की जगह नहीं है। चलो जल्दी से चल उठे। यून कांदकिंग और अन्य लोगों के व्यवहार ने उन्हें यह महसूस कराया कि वे सौप्रतिशत निश्चित थे कि उनका अपना एक व्यक्ति इश्वरिये समराट बनने के लिए आगे बढ़ा था। यून कांदकिंग और अन्य आवारा कुत्तों की तरह थे ज इतनी तेजी से वे भाग सकते थे भाग रहे थे। बेशक उन्होंने उनका पीछा नहीं किया। एक कारण यह था कि वे खुश मिजाज में थे इसलिए उन्होंने यून कांदकिंग और अन्य लोगों को जाने दिया। दूसरा कारण यह था कि दूसरी और अभी भी दो सकते थे लेकिन वे कब्र से भाग नहीं सकते थे उनके लोग आगे बढ़ने में सफल होने के बाद वे पांच इश्वरी ये समराटों को इकठा करेंगे और उन पर हमला करेंगे यह आसान और अधिक सुखद होगा यून कांद कियोनग और अन्य लोगों के जल्दी से दूर भाग जाने के बाद यू चांद किंग और लूओ लिश्वी ने तुरंत कभी लेके लोगों को उनके स्टोरेज विंड में छोड़ दिया यह देखकर कि उन कुलों को लगभग कोई नुकसान नहीं हुआ था यू कांद किंग और लूओ लिश्वी दंग रह गए क्या हो र पहान देव कुलों के लोगों की संख्या सबसे कम थी दूसरी तरफ इतने सारे लोग थे और इस बात की 100% संभावनाती की वे उनसे निपटने के लिए सेना में शामिल होंगे ऐसा नहीं होना चाहिए था कम से कम उन्हें अपनी आधी से ज्यादा सेना गवानी चाहिए थी चांद कींग वास्तव में क्या चल रहा है यून कांद की ओंग मदद नहीं कर सकता था लेकिन पहली में पूछ रहा था यून चांद कींग और लुओ लिशुई ने एक दूसरे की और देखा लुओ लिशुई ने कहा वरिश्ठ यू आपका हुआन युआन कबीला वास्त तब में इस बार धन्य है यून कांद की ओंग और भी भ्रमित था उसे नहीं पता था कि क्या चल रहा है यून चांद कींग ने तब सब कुछ समझाया जो अभी उसके साथ हुआ था जब यून कांद की ओंग और इश्वरिय समराट वूयंग ने जो कुछ भी हुआ था उस इश्वरिय राजाओं का सामना करते हुए वास्तव में उन सभी को मार डाला था उन्हें समान स्तर के लोगों के बीच अजय कहा जा सकता है यह इस हद तक भी था कि पुरातन इश्वरिय समराटों में से एक ने अपने साधना आधार को प्रतम स्तर के इश्वरिय समराट क् किया था हुएन युवान कभीले ने वास्तव में ऐसी स्वर्ग को चुनोती देने वाली प्रतिभा पैदा की थी उसके कारण चार महान देव कुलों को भारी चोटे भी आये थी स्वर्ग वे सभी अच्छी चीजे थी यू कानकियोनक को भी ऐसा लगा जैसे वह सपना प्रकाश अचानक तिम्टिमाने लगा उसके बाद कुछ उची आकृतियां इश्वरिये समराट के मगबरे की दिशा में घुटने टेकने लगी यह है एक प्राचीन वीर आत्मा घुटने टेक रही है यह भगवान भाय कान की उनग आपके भगवान कभीले से यह बववा प्रद्भूत है एक अमर वीर आत्मा घुटने टेक रही है कि दंतियों में कोई केवल स्वर्ग का चुना हुआ व्यक्ति बनने की पहचान प्राप्त कर सकता है फिर वापस पैत्रिक ड्रेगन स्वर्ग का चुना हुआ एक था और अब एक और दिखाए दिया है आपका हु पान युवान कबीला वास्तव में स्वर्ग को चुनोती देने वाला है युन कांध कियों बेहद उत्साहित थे उन्होंने यह भी उम्मीर नहीं की थी कि यह वास्तव में स्वर्ग का चुना हुआ है तारों भरे आकाश में अगर कुछ सुपर स्वर्ग विरोधी भाशालिते जो एक खरब में एक थे वास्तव में ये जियाओ की स्थिति एक अस्तित्व थी जो इश्वरिय समराटों के बीच दस हजार में से एक थी तथा कथित स्वर्ग के चुने हुए लोग वे थे जिन्हें स्वर्ग का अनुगरः प्राप्थ हुआ था इश्वरिय समराटों में उनके पास उच्छ स्तर की प्रतिभा, उच्छ उन्नती की गती और समान स्तर पर मजबूत युद्ध शक्ती थी. स्वर्ग के चुने हुए केवल एक ही नहीं थे, बलकि अतीत में वे केवल शीर्ष दस देव कुलों में दिखाए देते थे. ऐसा कहा जाता था कि शीर्ष कुछ, जैसे की ड्रेगन, फीनिक्स और किलिंकुल, देव कुल थे जिन्हें स्वर्ग से आशिरवाद मिला था. इसलिए लगभग हर पीडी का पवित्र बच्चा स्वर्ग के चुने हुए लोग थे. देव कुलों की बाद की पीडियों ने उस अफसर का उप्योग स्वर्ग के चुने हुए लोगों को पैदा करने के लिए किया. दूसरे शब्दों में देव वन्ष जितना मजबूत होगा स्वर्ग के चुने हुए लोगों को पैदा करने की संभावना उतनी ही अधिक होगी शीर्ष दस से आगे वालों के लिए यह उतना ही कठिन था जितना स्वर्ग में चरना और लोटरी जीतना स्वर्ग के चुने हुए लोगों में से प्रत्येक के पास अत्यंत विशेश परिस्थितिया थी जुवान युवान कभीले के क्रिपान तलवार अमर के पास क्या परिस्थिती थी मूल रूप से हुवान युवान कभीले के लिए इश्वरिय समराट के रूप में साधना करना पहले से ही अत्यंत दुरलब था कांथ में उन्होंने कभी उम्मीद नहीं कि थी कि स्वर्ग का चुना हुआ प्रकट होगा उस समय हुवान युवान कभीले ने विस्फोटक रूप से मुनाफा कमाया था जेंग तिन्या रोने से खुद को रोक नहीं सका एक स्वर्ग का चुना हुआ जुवान युवान कभीले के पास क्या अक्षमता थी ऐसा ही एक और अस्तित्व प्रकट हुआ था 2000 साल पहले ऐसा अस्तित्व प्रकट हुआ था फिर एक दूसरा था यह बहुत अच्छा था जुवान युवान कभीले का भविश्य असीम होना तै था उधर चार महान देवकुलों के चारों देवतुल्य सम्राट जिन्हे वास्तविक स्थिती का ज्यान नहीं था वे भी अत्यन तुत्साहित थे उन्होंने अपनी मुठिया का स्कर भींच ली और उनकी आखों के कोने कुछ नम थे स्वर्ग के चुने हुए के आगमन के साथ भले ही वे इश्वरिय सम्राट थे वे एक पल के लिए अपनी उत्तेजना को नियंत्रित करने में असमर्थ थे स्वर्ग हमें आशिरवाद दे यह सोचना की स्वर्ग का चुना हुआ हमारे देव वंच में प्रकट हुआ है हमारे चार महान देवकुल निश्चित रूप से और भी अधिक गौरवशाली होंगे पहले यह बता दूँ कोई फर्क नहीं पढ़ता की किस देवता के पास स्वर्ग का चुना हुआ है हमारे चार महान देवता समूव उनका समर्थन करने की पूरी कोशिश करेंगे हम इस देवकुल को तारकिय आकाश में शीर्ष दस अस्तित्वों में उन्नत करेंगे इस तरह हम भविश्य में और भी अधिक लाब प्राप्त करेंगे भाई चेन सही कह रहे हैं भले ही किसी भी देव वंश का पवित्र बच्चा स्वर्ग का चुना हुआ हो चार महान देव कुलो का गठ बंधन अटूट होना चाहिए उस समय दिव्य मकबरे के अंदर जब ये जियाओने ट्रू लाइटनिंग मास्टर पीस तकनीक को समझ लिया था उसके बाद वह बिजली के हमलों से दर्ता नहीं था उसने बिजली को बेरहमी से अपने शरीर पर हमला करने दिया अपने शरीर में दिव्यरक्त की हर बून को परिश्कृत किया यहां तक की बालों की हर लटको भी उसके शरीर की सतह पर तरह तरह के पैटन उभराए एक अत्यंत दबंग एश्वर्य और एक भयानक आभा जिसे पहले कभी महसूस नहीं किया गया था और जल्दी से उसके शरीर से फैल गया अंत में यह जियाओ आखिरकार ईश्वरिय सम्राट के दाइरे में आगे बढ़ने में सफल हो गया जिसका उसने हमेशा सपना देखा था उस सेकेंड में पूरे नौ प्रांतों की मानव जाती की साधना भी उची उडान भरने लगी डौट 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 गड़गड़ा हट की आवाज के साथ नौ प्रांतों के उपर का आकाश धने बादलों की एक परत से धका हुआ था हाला कि बादलों की वह परत उस तरह के गहरे काले काले बादल नहीं थे बल्कि ये सुनहरे बादलों की एक परती जो फी की सुनहरी उर्जा उत्सजित करती थी उस अजीब द्रिश्य के कारण वहां मौजूद अंगिनत लोग मदद करने में असमर्थ हो गए लेकिन थोड़ा आश्चर्य महसूस किया हाला की जल्द ही सभी ने अपनी असमा निताओं का पता लगा लिया पॉप जेयांग हाई शहर से शुरू होकर बेहत कम खेती वाले कुछ मार्शल कलाकारों ने अचानक एक लहर से अपनी खेती बढ़ाए और फिर जल्दी से अन्यक शेत्रों में फैल गए मार्शल आर्टिस्ट जो सडकों पर चल रहे थे, मार्शल आर्ट स्कूल में अभ्यास कर रहे थे या यहां तक की शौचाले भी जा रहे थे, अचानक बेवज़ा आगे बढ़ गए और पूरी तरह से स्तब्ध रह गए एब, कई लोगों ने तुरंट अपने इरादे के पत्थरों पर अपना स्टेटस पोस्ट कर दिया क्या चल रहा है, जब मैं अचानक आगे बढ़ा तो मैं सिर्फ श्रौच कर रहा था और मैं अभी भी आगे बढ़ रहा हूँ मैं मूल रूप से केवल हावटियन वृतिय श्रेनी में था, लेकिन मैं सीधे हावटियन सात्वी कक्षा में उन्नत हुआ हाला कि आगे बढ़ना पहले से ही धीमा होना शुरू हो गया है, फिर भी ऐसा लगता है कि यह लगातार बढ़ रहा है क्या ऐसा हो सकता है कि मैं एक दुरलब मार्शल आर्ट जीनिस हूँ और इस मल ने मेरी गर्भाधान और शिरोबिंदू को अवरूद कर दिया एक दुरलब, अब जब यह बाहर हो गया है तो मेरी गर्भावस्था और शिरोबिंदू अभी खुल गये है इसे भूल जाओ, गर्भाधान और मेरी डियन सिर्फ आपके मल से नियंत्रित नहीं होते है मेरी खेती भी बढ़ गई है, मुझे नहीं पता की क्या हो रहा है मैंने भी सुधार किया है, न सिर्फ मैं सुधर हूँ, मेरी मा भी सुधरी है मेरे पिता भी सुधर गए है मेरी पतनी भी सुधर गई है मेरा बेटा जो अभी अभी पैदा हुआ है अभावतन पहली कक्षा में है क्या बक्वास है मैं बस अपनी प्रेमिका के साथ push forward साधना तक्नीक का प्रयोग कर रहा था मेरी प्रेमिका ने लगातार कई बार पाद मारा हम दोनों आगे बढ़ चुके हैं लेकिन मुझे लगता है कि हमारा रिष्टा खत्म हो गया है मैं अपने शेश जीवन के लिए इस छाया से बाहर नहीं निकल पाऊंगा किन यूलियान जो खेती कर रहा था अच्छानक तेजी से आगे बढ़ा जल्द ही वह राजा के दायरे से समराट के दायरे में आगे बढ़ी फिर 108 ड्रेगन को आगे बढ़ाया और इश्वर के दायरे में प्रवेश किया वह तब तक नहीं रुकी जब तक कि वह इश्वर के दाइरे के तीसरे स्थर पर नहीं पहुँच गई वह इतनी चौप गई कि वह अवाक रह गई क्या, क्या चल रहा है जिया बिंगींग वही थी उसकी साधना भी ईश्वर लोक के तीसरे स्तर तक बढ़ गई थी। हाला कि वह पहले से ही समराट के दाइरे में थी और उसने दरजनों ड्रेगन की खेती की थी। उसकी रक्तरेखा शक्ती किन युयान की तुलना में बहुत आधिक मजबूत थी इसलिए उसका वर्तमान सुधार वास्तव में किन युयान की तुलना में बहुत कम था। वास्तव में, हाला कि वह और किन युयान दोनों हुआन युआन कबीले से संबंदित थे, फिर भी उसके और ये जियाओं के बीच रक्ट संबंध अभी भी पहले जैसा नहीं था। किन युयान और ये जियो दोनों जियांग हाई शहर में पैदा हुए लोग थे, उनके रक्ट संबंध भी बहुत करीब थे। इसलिए किन युयान का सुधार और भी बढ़ा था। हाला कि मार्शल आर्ट विशेशग्यों की साधना जो की जिया बिंगिंग ने की थी, बढ़ गई थी। वे सभी समराट सामराज्य के अंतिम चरण में आगे बढ़ चुके थे और उनके लाब भी कम नहीं थे। विक्सित, सभी बढ़े अंतर से आगे बढ़े हैं। यह है, यह जियो इश्वरी यह समराट के दायरे में प्रवेश कर रहा है। निंग परिवार्ट समराट जिंग, चार आधरनी यह लोगों और अन्य लोगों की खेती भी तेजी से बढ़ी। वे शीग रही परमेश्वर के क्षेत्र में आगे बढ़े और तब तक आगे बढ़ते रहे जब तक की वे परमेश्वर के क्षेत्र में नहीं पहुँच गए। इसके बाद ही वे रुके निंग जियुवान अवाक रह गया। उसका साधना स्तर स्वाभाविक रूप से बह किन योयान की हाला कि उसका साधना स्तर किन योयान की तुलना में पहले से ही बहुत अधिक था इसलिए वह किन योयान की तुलना में थोड़ा मजबूत था हाला कि वह अभी भी समराट जिंग और ये जियों के खेती के स्तर के बराबर नहीं था समराट जिंग और दूसरों के अपने से मद्भेद देखकर और तुरंट उससे आगे निकलते हुए, निंग जियुवान को लगा कि उसकी विश्वद्रिष्टी द्वस्थ हो गई है। अपने भी बड़े पैमाने पर उन्नती प्राप्त की थी। उसकी इश्वरिय लोक साधना सीधे इश्वरियक शेत्र के तीसरे स्तर तक बढ़ गई थी। क्या ये जियाओ इश्वरिय समराट के दाएरे में आगे बढ़ गया है। अगर मैं ये जियो का पिता होता। अगर सच में ऐसा नहीं हो सकता तो मैं भी उनका बेटा हो सकता हूँ। उस स्थिती में शायद मेरी साधना एक पल में ही सीधे इश्वरिय राजा के स्तर तक बढ़ जाती। राजा जो मदद नहीं कर सकता था लेकिन ये जियो के प्रत्यक्ष रिष्टेदारों से इर्ष्य करने लगा। वह विशेश रूप से ये जियो के बेटे से इर्ष्य करता था। उन्होंने रूलिवादी रूप से अनुमान लगाया कि भाविश्य में ये जियो के बेटे की प्रतिभनिश्चित रूप से एक बहुत मजबूत बैच होगी। जब वह अभी पैदा हुआ था तब उसके पास बहुत बढ़ी खेती भी हो सकती थी। रेखा के हुआन युआन कभीले की सदस्य के रूप में, हाला कि वे नौ प्रांतों से नहीं थे, जहां ये जियो के रक्त संबंध अपेक्शाकृत दूर थे, उन्होंने भी सुधार का एक निशान प्राप्त किया था। यह वह मामूली बढ़ावा था जिसने उसे सफलता पूर्वक उस तर तक आगे बढ़ने दिया जिस तक वह पहुँचना चाहता था। सब लोग जल्दी से हटो, वह अपना कलेश शुरू करने वाला है और एक ईश्वरिय समराट बनने वाला है। युन कांद की ओन बेहद उत्साहित थे, उसे उम्मीर नहीं थी कि ये जियाओ की उन्नती वास्तव में इतना बड़ा हंगामा करेगी। वह स्पष्ट रूप से समझ सकता था कि उपस्थित सभी लोगों ने कमोबेश अपनी साधना में व्रिद्धी की थी। ये जियाओ की उन्नती के लिए उसे प्रभावित करना पहले से ही बहुत कठिन था। हाला कि ये कमोबेश उसे थोड़ी व्रिद्धी दे सकता है। हाला कि उसके लिए इतने सारे लोगों को सुधारना पहले से ही बहुत संतोश जिनक था। यदि उनका अनुमान सही था, तो नौ प्रांतों के वे वन्शज जिनके पास ये ज्याओ के समान रखत रेखा थी, उनकी खेती इस समय और भी अधिक बढ़नी चाहिए थी, और उनकी योग्यता और भी अधिक बढ़नी चाहिए थी. वे जुवान युवान कबीले के रुरिवादी सदस्यों के साथ पूरी तरह से तुलनिया थे. यह विशेश रूप से ज्यांगहाई शहर के लोगों के लिए था. शायद उनमें से कुछ ने सामान्य जुवान युवान की रक्तरेखा को भी पार कर लिया था और उन लोगों के स्तर तक पहुँच गए थे जो जुवान युवान परिवार के युवा उस्तादों के बराबर थे. हाला कि उन्हें नहीं पता था कि कृपान तलवार अमर ने जन दिया है या नहीं. यदि वह जन दे सकता है या यदि उसके पिता, माता, भाय या बहन है तो उसकी उन्नती बहुत बढ़ी होगी. उदाहरं के लिए क्रिपान तलवार अमर के ततकाल परिवार के सदस्यत भले ही वे इश्वरिय राजा के दाइरे में आगे नहीं बढ़े हो भविश्य में इश्वरिय राजा को विदा करने की गारंटी दी जाएगी जब तक कि उन्हें आधे रास्ते में मार नहीं दिया जाता यही कारण था कि जब उससे पता चला कि क्रिपान तलवार अमर इश्वरिय समराट के दाइरे में आगे बढ़ने वाली है तो वह बहुत उत्साहित था उस समय युन चानक्विंग ने पहले ही बिजली के संकट को पार करना शुरू कर दिया था उनका लाइटनिंग प्लेश भी बहुत मजबूत था आखिरकार वो ही इश्वरिय समराट के दाइरे में भी आगे बढ़ चुका था हाला कि किसी कारण से हर कोई घर में खेलता हुआ बच्चा लग रहा था ऐसा इसलिए था क्योंकि उसका लाइटनिंग प्लेश ये जियाओ की तुलना में वास्तव में बहुत छोटा था दोनों के बीच का अंतर अभी बहुत बढ़ा है युन जुआन युवान ने कुछ चिंता के साथ कहा मुझे नहीं पता कि दादा जी चांद किंग सफलता पूर्वक आगे बढ़ेंगे या नहीं यह सुनकर हर कोई चुप हो गया क्योंकि युन जुआन युवान ने ऐसा लग रहा था जैसे ये जियो की तुलना में युँ चांद कुइन बेकार था युन कांद कियों ने उसे आश्वस्त किया निश्चिंत रहें उसकी साधना अभी भी बहुत अच्छी है इस साधारन बिजली के क्लेश के तहट आगे बढ़ना कोई समस्या नहीं होनी चाहिए जब वही इश्वरीय समराट के दाइरे में आगे बढ़ता है तो आपकी रक्षक्ती दूसरे स्तर तक बढ़ती रहेगी हाला कि आप उनके प्रत्यक्ष रिष्टेदार नहीं है फिर भी आप युन परिवार के सदस्या है हाला कि आज से आपको और भी कड़ी मेहनत करनी होगी चून की वह आगे बढ़ चुका है इसलिए उसका वन्ष निश्चित रूप से एक प्रतिभा पैदा करेगा जो आपसे कम नहीं है युन जुआन युवान ने सिर हिलाया युन कांग की ओन सही था वह युन चांग की प्रत्यक्ष वन्शज नहीं थे इसलिए उन्होंने जो सुधार प्राप्त किया वह निश्चित रूप से युन चांग कींग के जैविक पोते से हीन था हाला कि वह अभी भी कुछ सुधार प्राप्त करेगा इश्वर ये समराट वू यंग ने बधाय दी भाई कांग की यौन इस बार आपने एक दिन में दो इश्वर समराट प्राप्त किये है बधाय हो युन कांग की यौन ने मुस्कराते हुए जवाब दिया हाला कि वह मदद नहीं कर सका लेकिन आभर गया अफसोस की बात है क्रिपान तलवार अमर के सामने चांग कींग अपर्याप्त प्रतीत होगी उसके इश्वर ये समराट बनने के बाद यून परिवार के शिश्वे जिन्हें वह अपने साथ लाया था निश्चित रूप से क्रिपान तलवार अमर से बहुत कम होंगे उतना ही कम आशिर्वाद प्राप्त कर सकते हैं साथ ही इश्वरिय समराट बनने से हुई वृद्धी इश्वरिय समराट के स्तर पर निर्भर थी ये जियो जैसे स्वर्ग के चुने हुए का उलेक करने की कोई आवश्यक्ता नहीं थी ये हनुमान लगाया गया था कि नौ प्रांतों के सभी 14 हरब लोगों को आशिर्वाद प्राप्त होगा हाला कि युन चांद की भी आशिर्वाद प्रदान कर सकता था लेकिन उसने सबसे आधिक युन परिवार को दिया युन परिवार का आकार 9 प्रांतों के 14 हरब लोगों से कहीं कम था अन्य परिवारों द्वारा प्राप्त आशीरवाद की तुलना निश्चित रूप से ये जियाओ द्वारा दिये गया आशीरवाद से नहीं की जा सकती वे दोनों ईश्वरिये समराट थे लेकिन दोनों के बीच का अंतरस्पष्ट था उसी समय दिव्यक कब्र में ये जियाओ का क्लेश पहले ही समाप्त हो चुका था ये पूरी तरह थप हो गया था ये जियाओ के शरीर को पोशन देने वाले बैंगनी बादल से शुध उर्जा की लहरे एक के बाद एक उतर रही थी ये जियों ने उस उर्जा का भरपूर आनंद लिया इश्वरिये समराट की शक्ती बहुत प्रबल थी कोई आश्चर्य नहीं की हर कोई इश्वरिये समराट बनना चाहता था वर्तमान ये जियाओ ने महसूस किया की वह वह व्यक्ती था जो आसानी से उन मास्टरपीस तक्नीकों की वास्तविक शक्ती को प्रदर्शित कर सकता था यह इतना प्रानपोशिक था कि यह फट गया उस सारी उर्जा को अफशोशित करने के बाद ये जियाओ ने बोलने के लिए अपना मुह खोला आखिरकार मैं आगे बढ़ने में सफर रहा चार महान देव कुलो के लोगों को जल्दी इसमें शामिल होना चाहिए मुझे नहीं पता कि उन्हें इश्वरिये सामराज्य के खजाने के बारे में पता होगा या नहीं जब वह समय आएगा तो बहुत संभावना है कि वे नौ प्रांतों पर हमला करेंगे मुझे अपने समय का अच्छा उप्योग करना है और पहले अपने शरीर में कानून की उर्जा को अफशोशित करना है उस बिंदू तक सोचते हुए ये जियो ने तुरंट स्पेस वार्पिंग मास्टरपीस तकनीक का इस्तिमाल किया और जहां वह था वहां से गायब हो गया वह पहले से ही एक इश्वर ये समराट था वह कानून की उर्जा को सीधे अपने शरीर में जमा कर सकता था और फिर धीरे धीरे उसे परिश्पृत कर सकता था चार महान इश्वर कुलों को क्रोधित किया गया था और दिव्यराजे के खजाने को जाग किया गया था जब बिजली का संकट गायब हो गया था तब ये जियो अभी अभी निकला था वे आदिकालीन वीर आत्माय भी लुप्त हो गई उस समय चार महान देव कुलों के इश्वरिय समराट बहर पहरा दे रहे थे वे सभी अत्यन तुत्साहित थे बिजली का क्लेश गायब हो गया है उन्हें क्लेश से सफलता पूर्वक पार हो जाना चाहिए था इस इश्वरिय समराट की कब्र में पुरातन इश्वरिय समराटों को पूरी तरह से नश्ट कर दिया जाना चाहिए था इश्वरिय समराट की समाधी का तंत्र अप्रभावी होना चाहिए जल्दी से अंदर जाओ और देखो हर कोई बिहद उत्साहित था और जल्दी से देखने के लिए दोर पड़ा हाला कि जब वे सभी अंदर पहुँचे तो वे तुरंथ हक्का बक्का रह गए अंदर कोई इश्वरिय समराट नहीं थे वास्तव में अंदर एक भी व्यक्ति नहीं था पहले के इश्वरिय राजाओं को उस दिव्य बिजली ने मेल में बदल दिया था जिसे ये जियाओं ने पार कर लिया था युन चांद किंग और अन्य ये जियाओं की मदद से भाग निकले थे लेकिन दूसरों के पास मौका नहीं था वे कहा हैं? हमारे लोग कहा हैं? कहा है हमारा इश्वरिय समराट? वह कहा गया? प्रशनवाचक चिन हो धरंग चिन है क्या ऐसा हो सकता है कि वह कलेश को पार करने में सफल नहीं हुआ? क्या वह विफल हो गया? असंभव यदि वह फ्लेश को पार करने में सफल नहीं हुआ, तो उन आदिम वीर आत्माओं के लिए अंत्मे घुटने टेकना और पूजा करना निश्चित रूप से असंभव होगा। फ्लेश को पार करना अवश्य ही सफल रहा होगा, लेकिन यहां क्या हुआ, उसी क्षन बाहर से कुछ आकृतिया दोरी चली आई, वे चार देव कभीले के आध्यात्मिक हवाय जहाजों की रखवाली करने वाले युद्धा थे, इश्वरी ये समराटों कुछ बुरा हुआ है देव कुल ने हमें एक संदेश भेजा है, क्या चल रहा है, चारों इश्वरी ये समराटों ने एक दूसरे की और देखा, उन्होंने तुरंत एक सोचा हुआ पत्थर थमा दिया, आश्य का पत्थर आध्यात्मिक हवाय पोत पर सर्नी से जुडा था, ये आध्यात्मिक हव इसे जुर सकता है, भले ही वे अंगिनत तार्किया क्षेत्रों से अलग हो गए हो। जब उन्होंने आश्य का पत्थर प्राप्त किया और उससे जानकारी प्राप्त की, तो चारों देवतुलिया समराट तुरंत फ्रोधित हो गए। चार महान देव कुलों में से इश्वरिये समराटो द्वारा इश्वरिये समराट की कब्र की पूरी स्थिती को जाना गया। हम वास्तव में किसी के द्वारा मूर्ख बनाए गए थे। यह सोचने के लिए कि हमने सोचा कि हमारे अपने लोग इश्वरिये समराट के दाएरे में आगे बढ़ गए हैं। अगर हमें पता होता कि यह कोई और है तो हम दोल कर उसकी परिशानी को दूर कर देते। D. इमेन बीट स्टार कौन है वो रहस्यमई शक्स। उसने वास्तव में हमारे चार महान देव कुलो के इतने सारे मार्शल आर्ट मास्टर्स को मारने का साहस किया। अगर मैं उसे पकड़ लेता तो मैं निश्चित रूप से उसके टुकड़े टुकड़े कर देता। अब यह कहने का क्या फाइदा। वह पहले से ही एक इश्वरिय समराट बनने के लिए आगे बढ़ चुका है और अब वह गायब भी है। हम उसे कहा ढून सकते हैं। दी, एमेनिट, चार इश्वरिय समराट इतने क्रोधित थे की वे लगभग ढह गए। उस पल वे मूर्खों के एक समूर की तरह महसूस करते थे जो दूसरों के साथ खिलवाल कर रहे थे। यह सोचने के लिए कि वे पहले इतने उत्साहित थे। आखिरकार जितना अधिक वे इसके बारे में सोचते थे उतना ही अधिक उन्हें लगता था कि वे अत्यंत मूर्ख हैं। हाला कि उस सेकंड में आशे का पत्थर एक बार फिर से प्रसारित हो गया। जब उन चारों ने खबर सुनी तो उनके शिश्य तुरंट सिकुर गए। वास्तव में इस तारों भरे आकाश में एक दिव्य सामराज्य का खजाना है। उस देविय सामराज्य का खजाना वास्तव में तेरह पुरातन इश्वरिय समराटो द्वारा खेती की गई कानून उर्जा को चुपाता है। चारों की आखे चमकने लगी। वह खबर बहुत ही रोमान चक थी। यहां तक की इसने उनके दिलों में बहुत सारा गुस्सा भी धो दिया। दूसरों को शायद पता ना हो की कानूनों की शक्ती क्या है लेकिन इश्वरिय समराटों के रूप में वे कैसे नहीं जान सकते थे। यही वह शक्ती थी जिसकी इश्वरिय समराट मुख्य रूप से साधना करते थे। जब कानूनों की शक्ती एक निश्चित स्तर तक यदि वे इसे प्राप्त कर सकते हैं, भले ही वे महान सर्वोच शाश्वत क्षेत्र में आगे नहीं बढ़ सकते, वे कम से कम अंतिम चरंग के इश्वरिय समराथ क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं। यदि कोई इश्वरिय समराथ के दायरे के दूसरे स्तर तक उन्नत होता है, तो वहाँ अपने शेश जीवन के लिए दूसरे स्तर पर रह सकता है और फिर कभी आगे बढ़ने में सक्षम नहीं हो सकता है। इसलिए था क्योंकि जब उन्न पुरातन इश्वरिय समराथ की मृत्यू हुई थी, तो वे पहले स्तर के इश्वरिय समराथ क्षेत्र में नहीं थे। जो शक्ती वे अब प्राप्त कर सकते थे, वो प्राचीन काल की शक्ती के एक प्रतिशत या एक बटा सो तक भी नहीं पहुँच सकती थी। उनकी सच्ची साधना इश्वरिय समराथ राज्य की मध्य अंतावस्था में थी। कानून उर्जा दिव्यरक नहीं थी। दिव्यरक लगातार सेवन किया जाएगा। हाला की समय बीटने के कारण कानून उर्जा का उपभोग नहीं होगा। वे अस्तित्व की दो पूरी तरह से अलग अवधारनाय थी। उनके लिए भले ही वे केवल एक दायरे से आगे बढ़े हो यह पर्याप्त था। ऐसा इसलिए था क्योंकि वे इसके बिना अपने पूरे जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते थे। मैं बस उनके साथ परेशानी ढूंधने वाला हूँ। मैं इस अफसर का उप्योग जुवान युवान देवता कभीले को नश्ट करने के लिए कर सकता हूँ। सही बात है। फुवान युवान देवता कभीले पहले भी कई बार हमारे खिलाफ जा चुके हैं। आज हम मिलकर पुराने हिसाब बराबर कर सकते हैं और उन्हें अच्छी सीख दे सकते हैं। तुरंट सभी सैनिकों को इकठा करो और जुवान युवान देवता कभीले से अपनी पूरी ताकत से लड़ो। नौ प्रांतों की तरफ ये जियाओ तुरंट दिव्य सामराज्य के खजाने में पहुँचे। कि वहां से दर्जनो स्टार्क शेत्र दूर थे। हाला कि ये सोचने का समय नहीं था। उसके पास अप करने के लिए बहुत सी चीजे थी। यहां तक कि गोल्डन बुग दिव्य आत्मा के पास संचलेशन का प्रबंधन करने का समय नहीं था। उसने नौ पुरातन ईश्वरिय समराटों के छलों की जाच नहीं की की अंदर कितनी अच्छी चीजे हैं। हाला कि वे चीजे थी जो उसकी पकड में थी इसलिए वह जल्दी में नहीं था। बहतर यहीं होगा कि पहले कानून की सत्ता को अपने पास ही रखा जाए जो पूरी तरह से उसके नियंतरन में नहीं थी। दिव्य सामराज्य के खजाने में आने और कानून की शक्ती के पास एक बार फिर से आने के बाद ये जियाओ अभी भी एक स्पष्ट दबाव महसूस कर सकता था। कि यह पहले से अलग था। इससे पहले की वही इश्वरिय समराट के दायरे में आगे बढ़े कानून की शक्ती का सामना करते समय उसने एक ऐसी शक्ती महसूस की जो उसे नश्ट कर सकती थी। इसके बावजूद उस समय उन्होंने एक ऐसी शक्ती का अनुभव किया जो उन्हें केवल थोगा सा ही दबा सकती थी। वे दो पूरी तरह से अलग अवधारनाय थी। यह बिलकुल असली चाकू और प्लास्टिक के चाकू जैसा था। एक असली चाकू वास्तव में आपको मार सकता है जबकि एक ब्लास्टिक का चाकू आपको केवल नुकसान पहुचा सकता है। ज्यादा तर मामलों में खत्रा अभी भी अपेक शाकू रित कम था। एक गहरी सास लेते हुए यह जियाओ ने अपना हाथ उठाया और डिवाइन किंगम के खजाने को सील कर दिया। वह पहले कानूनों की सारी शक्ति को उस्थान पर अपने शरीर में अफ्शोषित और संरहीत करना चाहता था और फिर भविश्य में धीरे-धीरे इसे परिश्वित करना चाहता था। ये जियाओ कानून की उर्जा के नीचे पालती मार कर बैट गया और अपने शरीर में दस महान पृती तकनीकों को प्रसारित करने के लिए अपनी पूरी ताकत का इस्तिमाल किया। दस महान कृती तकनीकों के संचलन शक्तिशाली शक्ती ने सीधे कानून की उर्जा को ये जियों के शरीर में डाल दिया और इसे अंतहीन रूप से अफशोशित कर लिया। यू चांकींग इश्वरिय समराट के दायरे में सफलता पूर्वक आगे बढ़ा। यू चांकींग की सफल उन्नती ने यू परिवार के सदस्यों की खेती को भी बहुत बढ़ा दिया। साथ ही इसने जुवान युवान कबीले के मार्शल कलाकारों की खेती में भी बहुत वृद्धी की। हाला कि इश्वरिय समराट बनने का उसका उपहार सपष्ट रूप से ये जियाओ के जितना मजबूत नहीं था। पूरे जुवान युवान कबीले में जो परिवर्तन लाया गया था वह ये जियो के स्तर की तुलना करने से बहुत दूर था। युव परिवार को जो तोफ़ा मिला वह काफी अच्छा था। पहले उन्हें पहले ही ये जियो से उपहार मिल चुका था। बाद में उन्हें युव चानकिंग से एक और उपहार मिला। जब दोनों को जोड़ा गया तो वास्तव में युव परिवार को सबसे अधिक लाब हुआ। युन जुवान युवान एक कम इश्वरिय राजा से सीधे पाँचवे स्तर के इश्वरिय राजा के दाएरे में आगे बढ़ा। वह 39 स्वर्ग पर चढ़ने के समान शक्तिशाली थी। युन परिवार के अन्य सदस्यों के सुधार भी अंगिनत थे। हाला कि उस समय हुआन युवान कबीले का एक सदसे अचानक आध्यात्मिक हवाई पोट से बाहर आया और जल्दी से युन कांकियों के बगल में देख पर आ गया। इश्वरिय समराट युन यह वह जानकारी है जो हमें अभी अभी आदेम इश्वरिय सामराज्य के खंधरों से मिली है। प्रिपया देख लीजिए, युकांकियों मुस्कुराया, क्या इतना महत्वपून है कि मुझे इसे व्यक्तिगत रूप से देखना होगा। जैसा कि उन्होंने कहा, उनकी दिव्य भावना ने इस पर जानकारी के माध्यम से स्कैन किया। अचानक उनके चेहरे की मुस्कान गायब हो गई। इसके बाद उन्होंने दूसरे पक्ष की रिपोर्ट छीन ली। इश्वरिय समराटवू यंग ने अपनी असामान्यता को महसूस किया और मदद नहीं कर सका, लेकिन पूछ रहा था। क्या हो रहा है। यून कांकियों ने एक गहरी सांस ली और उसे जानकारी दी। उसने इसे लिया और देखा। उसकी अभिव्यक्ति तुरंट बदल गई। मुझे उम्मीद नहीं थी कि नौ प्रांतों ने वास्तव में एक विशाल खजाना दफन कर दिया है। कारी एक अत्र करेंगे। अगर वे भी इसके बारे में जानते हैं तो मुझे लगता है कि वे बिना किसी हिचकी चाहट के तुरंट हामला करेंगे। उस भयानक और अत्यंत शक्तिशाली आभा को महसूस करने पर सभी की अभिव्यक्ती बदल गई। यह भावना यह चार महान देवकुल हैं। वे इतनी जल्दी कैसे आ गए। उन्हें पहले से ही दिव्य सामराज्य के खजाने के बारे में पता होना चाहिए था। वे बहुत जल्दी आ गए और हमें तयारी के लिए बिल्कुल भी समय नहीं दिया। यह मुश्किल होने वाला है। युन चांद किंग ने कहा, उनके मार्शल आर्ट मास्टर्स मूल रूप से इश्वरिय समराट की कब्र में हार गए हैं। अगर हम वास्तब में लड़ते हैं, तो स्थिती बहुत गंभीर नहीं होगी। अभी भी कुछ उम्मीद है। कम से कम, वे दूसरे पक्ष को कुछलने की स्थिती नहीं बनने देंगे। युन कांद कियोंड ने तुरंट युन जुआ नयुवान से बात की। जुआ नयुवान, तुम इश्वरिय राजाओं तुरंट एक रक्षात्मक जाल बनाते हो। चाहे कुछ भी हो, आपको चार महान देव खुलो के इश्वरिय राजाओं के नीचे मार्शल आर्ट मास्टर्स के खिलाफ बचाव करना चाहिए। युण जुआन युवान ने गमभीर अभिव्यक्ति के साथ कहा, हम निष्चित रूप से मिशन को पूरा करेंगे। तुरंट लोगों को लाओ और सभी आध्यात्मिक हवाई पोतों की व्यवस्था करो। हमें कम से कम समय में नौ प्रांतों के सभी लोगों को दूर करना चाहिए। वे सब ट्रिपान तलवार अमर के वंशज हैं। जब ट्रिपान तलवार अमर इश्वरिये समराठ के दाइरे में आगे बढ़ी तो इससे उनकी रक्त रेखा जागरित हो गई। कई लोगों की रक् श्वंश्चों से भी कम नहीं थी। उनका भविश्य असीम था, हमें उन पर हर नहीं माननी चाहिए। जेंग तिन्या ने उत्तर दिया। चिंता मत करो इश्वरिये समराठ के उन। अगर इस दुनिया में एक भी शक्स नहीं बचता है तो वो मैं ही होगा। मैं इस दुनि जेंग तिन्या ने तुरंट अपने लोगों को नीचे उतारा। उसी समय वो सभी आध्यात्मिक हवाई जहाजों को नौ प्रांतों में ले आया। यून जुआन युवान और अन्य नौ प्रांतों के उपर आकाश में पीछे हट गए और चार महान देव कुलों को हमला करन की अगले ही क्षंड चार महान देव कुल उनके सामने आ गए। आध्यात्मिक हवाई पोत अभी आना बाकी था लेकिन चार महान इश्वरिय समराट पहले ही आ चुके थे। तारों भरे आकाश में इश्वरिय समराटों के दबाव ने लोगों के दिलों को जग जोर कर रख तारों वाले आकाश में उन्होंने एक खाली क्षेत्र बनाया, जैसे की वे उनका स्वागत कर रहे हो। जमीन से ऐसा लग रहा था मानों आकाश के तारे दोनों तरफ इकटे हो गए हो, जिससे बीच में एक बड़ा खाली क्षेत्र बन गया हो। वो क्या चीज है? आकाश क और देखो, वेतारे दोनों और क्यों जा रहे हैं? मुझे नहीं पता, आज बहुत सी अजीब चीजे हुई हैं. हमारे छात्रावास के सभी साथियों ने अपनी साधना में उन्नती की और यह केवल एक छोटी सी उन्नती नहीं थी, बलकि बड़ी संख्या में उन्नती थी. मैं बस, केलो, हाला की, जैसे ही उन्होंने अपनी चर्चा समाप्त की, उनके शहर में अलार्म बजने लगे. सुवान युवान कबीले के सभी सदस्य तुरंत आध्यात में खवाए पोत पर चर जाते हैं. ध्यान दे, यह सब का है, खत्रा आ गया है, हम तुरंत चलेगे, वे पर को जिसने भी सुना, वह भौचक का हुए बिना नहीं रह सका. क्या चल रहा है? क्या हुआ? हम अचानक पीछे क्यों हट रहे हैं? यह सही है, हमारे खेती किस तर में सुधार हुआ है? इतनी अच्छी चीज़ पलक जपकते ही दुनिया के अंप में कैसे बदल सकती है? य यह फरजी खबर नहीं हो सकती है, है ना. एक ड्रिल, यह नहीं होना चाहिए. अपने उपर देखो, आध्यात्मिक हवाय पोत नीचे आ गए है. हे भगवान, हम वास्तब में अब बड़ी मुसीबत में हैं. मुझे नहीं पता, रहने भी दो, बस उनका पीछा करो और भाग गई थी. मार्शल ग्रेंड मास्टर्स गोभी की तरह थे, उनमें से अंगिनत थे. वे सभी अस्तित्व थे जो पहले से ही उड़ सकते थे. आकाश में, किसी ने एक बार फिर चिल लाया. हर कोई, घबराव मत. हाला कि हमारा समय बहुत तंग है, हमारे पास पर्यापत आध् हवाई पोथ हैं. सभी मार्शल ग्रेंड मास्टर्स ने अपने कबीले के लोगों को लाया, जो अभी तक उडान भरने और अस्थाय परिवहन कर्मचारियों के रूप में कार्य करने के लिए मार्शल ग्रेंड मास्टर्स के स्तर तक नहीं पहुँचे थे. किसी को भी जोख ऐसा करने की हिम्मत नहीं की. जुबान युवान कबीले द्वारा इतना बड़ा हंगामा करने के साथ यह मामला निश्चित रूप से सामान्य नहीं था. अगर इसे ठीक से नहीं किया गया, तो लोग वास्तव में मर सकते हैं. इसलिए किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी. जिय का शिनई को एक ऐसी जगह मिली जहां कोई नहीं था और उसने चुपके से ये जियो से संपर्क करने के इरादे का इस्तिमाल किया. ये जियाओ की उन्नती के कारण वह पहले ही ईश्वरिये राजा के दाएरे में आगे बढ़ चुकी थी. इस समय वह युन जुआन युवा के दुश्मनों को भी मार सकता था, बस उसकी ताकत ही पहले से ही इश्वरिये समराठ के दाएरे तक पहुँच चुकी थी. यदि वह तारों भरे आकाश में जाता तो यह चार के विरुद्ध चार होता. वह लड़ाई का रुख पूरी तरह से पलट सकता था. हाला कि यह अ सीनियर जिया क्या चल रहा है? जिया शिनई ने जल्दी से अपना हाथ हिलाया और कहा, नहीं, कुछ ज्यादा नहीं. युन जुवान युवान ने सिर हिलाया और तुरंत कहा, सब ठीक है, अगर कुछ होता है तो बस कहो, हम सभी अब सबसे खतरनाक समय में हैं, कोई भी ला परवाह नहीं हो सकता. जिया शिनई ने सिर हिलाया और हलकी से हाँ में जवाब दिया, युन जुवान युवान निरीक्षन करने के लिए तुरंत अन्य स्थानों पर चला गया. उस समयतार की आकाश में चारों देवतुलिया समराट आ चुके हैं. युन कांत की यौंग न परेपन से कहा. यहां हवा देना बंद करो. आपके हुआन युवान देवता कबीले ने इश्वरिय समराट की कब्र में हमारे कई कुलों को मार डाला. आपको अभी कीमत चुकानी चाहिए हैं ना. युकांत कियों ने थंडी सास ली. यहां बक्वास करना बंद करो. हमने त तनिक भी हानी नहीं पहुंचाए. एक सामान्य लडाए में अनिवारिय रूप से हताहत होंगे. हाला कि हमारा हुआन युवान कबीला और नीदरलेंड का कबीला निश्चित रूप से युद्ध शुरू करने की पहल नहीं करेगा. मैं आपको सलाह देता हूँ कि आप तु इस इल्लो वो मुश्यू ने बिना किसी कारण के सीधे हमला किया. यू कांद कियोंग और अन्य स्वाभाविक रूप से जानते थे कि दूसरी पार्टी का लक्षे क्या था. दूसरी पार्टी के रुखने की उम्मीद करना असंभव था. इसलिए जिसक्षन दूसरी करने के लिए हमला किया. उनके हमलों का समय दूसरी पार्टी से बिलकुल भी पीछे नहीं रहा. बूम! तारों भरे आकाश में दो मास्टरपीस तकनीकों का विसफोट हुआ. आकाश और प्रित्वी के बीच तुरंत प्रकाश का एक विशाल गोला चमक उठा. प्रकाश का यह गोला बहुत शक्तिशाली था. यह एक छोटे सूरज की तरह था जिसने पूरे तारों वाले आकाश को रोशन कर दिया. हाला कि यह केवल शुरुआत थी. अगले ही क्षन दोनों देवतुल्य समराट आपस में लड़ने लगे. अन्य तीन स्वाभाविक रूप से उनका समर्थन करने आए. युन चांद कींग और इश्वरिय समराट वू यंग भी उसी समय युद्ध में शामिल हुए. साथ इश्वरिय समराट तीन बनाम चार. इसके अलावा युन चांद कींग खुद उस दायरे में आगे बढ़े थे. वह उन लोगों से अलग था जो लंब के कभीले की हींता को निर्धारित कर दिया था. बूम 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 आकाश में मास्टरपीस तक्नीक लगातार प्रस्फुटित हुई. सभी प्रकार के प्रकाश पुंजापस में टकराए, प्रकाश की विशाल गेंदों को हिलाते हुए जो रात को रोशन कर सकती थी. मास्ट भयानक था. क्या वही इश्वरिय समराटों के स्तर की लड़ाई थी? यह बहुत शक्तिशाली था. इतनी दूर से भी उन्हें ऐसा लगता था जैसे वे उनके सामने हो. वे जानते थी कि ऐसा इसलिए था क्योंकि विरोधी का युद्ध का दबाव बहुत आधिक था. अतह इतनी दूर से भी उन्हें ऐसा प्रतीत होता था मानोवे उनके सामने हो. युन जुआनयुवान ने अपनी मुठी भीन्च ली और उसकी आँखों में रोश्नी आ गई. क्या वही एक इश्वरिय समराट की ताकत थी? प्रिपान तलवार अमर वही इश्वरिय राजाक्षे प्रत्र के शिखर पर था. उसने पहले भी ऐसे अस्तित्व के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी और जीत भी गया था. प्रिपान तलवार अमर तुम कितने मजबूत हो अभी तो तुम इश्वरिय समराट बन ही चुके हो. ऐसे में एक इश्वरिय समराट आपके सामने क्या मा रखता है. युन कांग कियों, जो आकाश में था, शिकायत करना बंद नहीं कर सका. उनमें से तीन-चार महान इश्वरिय समराटों के खिलाफ लड़ रहे थे. इसके अलावा, यह मुख्य रूप से वह और इश्वरिय समराट वुयंग थे. दो अनुभवी प्रतम स्तर के इश्वरिय समराट धारंग कर रहे थे. युन चांग किंग, जो अभी अभी आगे बढ़ा था, अभी भी थोड़ा कमजोर था. उन पर दबाव बहुत आधिक था. या उस समय क्रिपान तलवार अमर आ सके तो बहुत अच्छा होगा. विस्नयादि बुधक चिन्ह, जब च उम्हारा हुआन युवान देवता कबीला वास्तव में भाग्यशाली है कि उसने एक और इश्वरिय समराट को विक्सित किया है. इरश्या की लप्तों ने उन्हें उनकी समझदारी खो दी. हाला कि फिर भी आप सभी को अभी भी मरना है. तुम्हें कोई नहीं बचा सकता. तलवार तेज करने के आठ साल अस्तित्व में आया और दुनिया को चोका दिया. वे भागना चाहते हैं उन्हें धौने न दे. हमारे द्वारा लाए गए सभी दिव्य क्रिस्टल को बाहर निकाले, इंटेस्टेलर टेलिपोर्टेशन अरे को खोले और अधिक देव कबीले के सदस्यों को इकठा करें. मैं देखना चाहता हूँ कि वे मर चुके हैं या नहीं. उस समय, कुछ हीश्वरिय समराटों ने पहले से ही नौ प्रांतों की दुनिया में जुवान युवान देवता कबीले पर ध्यान दिया था. वे एक आत्मिक हवाई पोत पर सवार होकर भ अध्यात्मिक उर्जा लगातार अफ्शोशित होने लगी थी. जब उन्होंने इंतिस्टेलर टेलिपोर्टेशन व्यूल देखा, तो युन कांद की यौंग और अन्य इश्वरिय समराट अपनी भौहें उपर किये बिना नहीं रह सके. उनके एक्स्प्रेशन बेहत भद् इंतिस्टेलर टेलिपोर्टेशन अरे ने भारी मात्रा में उर्जा की खपत की. एक सामान्य व्यक्ति इसका इस्तिमाल नहीं कर सकता था. केवल उन शीर्ष तरियत देवकुलों में जो बेहत मजबूत थे, उनके साथ खेलने की ताकत थी. हाला कि चार महान देवकुलों मे कुछ ताकत थी जब उन्होंने हाथ मिलाया. वे इस कदम को दूर करने में सक्षम थे. उस चाल के प्रकट होने का अर्थ था कि चार महान देवकुल अपने सैनिकों की संख्या में बहुत वृद्धी करेंगे. उस समय यह उन लोगों के लिए बर्फ में बर्फ जोडने जै ऐसे ही वह आगे बढ़ने ही वाला था कि पलक जपकते ही वह फिर दब गया. चार महान देवकुल उन दोनों से अधिक शक्तिशाली थे. ना केवल दूसरे पक्ष ने उन्हें संख्या के मामले में दबा दिया, बल्कि उनकी उत्कृष्ट तकनीक को भी उनसे उच्चा दर उस तार की अक्षेत्र में तारो से भरा आकाश देदी प्यमान था. एक रहसे मया और असाधा रंग गठन पैटन बनाने के लिए एक साथ फ्यूज करते हुए तारो की किरने एक के बाद एक निकली. इसके अलावा इसका विस्तार जारी रहा और अंत में इसका व्यास 10,000 म से अधेक हो गया. जिसक्षन टेलिपोर्टेशन सरनी दिखाए दी, तारो वाले आकाश में उलकापेंड अगले सेकेंड में मन लगने लगे. यह ऐसा था जैसे आसपास की सारी उर्जा इसके द्वारा अफशोशित कर ली गई हो. उसी समय, शक्तिशाली प्रभामंडल सरन से बाहर निकल आया. वे चार महान देव कुलो के मार्शल आर्ट के स्वामी थे. उनके बीच गौडसलेर दाइरे और गौडली किंग्स थे. एक के बाद एक उनमें से अंगिनत थे. चार महान देव कुलखेती और योधाओं की संख्या के मामले में दो महान देव कुलो को दबाने में सक्षम थे. जैसे ही वे मार्शल आर्ट मास्टर्स दिखाए दिये, उन्होंने कई इश्वरिये राजाओं को दरकिनार कर नौ प्रांतों की भूमी पर हमला कर दिया. उस द्रिश्य को देखकर यून कान की उनने अपने दाथ पीस लिए. वह चिंतित और प्रो से कई मार्शल आर्ट मास्टर नहीं थे. उन्हें अभी भी एक दूसरे के डोमेन की रक्षा करनी थी. अगर वे उन्हें सूचित भी करते तो देवता कुल पर्याप्त लोगों को इकठा नहीं कर पाते. चार महान देव कुलों ने हमेशा जुवान युवान कबीले और नी उन्जुवान जो नौ प्रांतों के उपर आकाश में था, ने उस द्रिश्य को देखा और तुरंत कहा. सभी एश्वरिये राजाओ, तैयार हो जाओ. दुश्मन की उच्छस्तरिये लडाकों ताकत को नौ प्रांतों में प्रवेश्न करने दे. जैसे ही उन्होंने बोलना स माप्त किया, तारों भरे आकाश से पहले ही एक हमला हो चुका था. युन्जुवान जुवान ने अपनी मुठी से वार किया. दो महाशक्तियां आपस में टकराई, जिससे तुरंत शौक वेव और प्रकाश का विस्फोट हुआ. उसके बाद एक के बाद एक हमले हुए और महान युद्ध तुरंट शुरू हो गया. जमीन पर जेन तिन्या ने पहले ही खत्रे को भांप लिया था. उसने तुरंट नौ प्रांतों के जुवान युवान कभीले के सदस्यों को आध्यात्मिक हवाई पोत तक पहुँचने के लिए गती प्रदान की. हाला कि नौ प्र पहले ही लोगों को अपनी पूरी ताकत के साथ प्रतिरोध करने के लिए ला दिया था. दो महान देव खुलों में एक साथ कई इश्वरीय राजा नहीं थे. चार महान देव खुलों के निरंतर सुध्रिकरंग का सामना करते हुए वे अपनी बुद्धी के अंत में थे. व अध्यात्मिक जहाज लोगों से भरा हो, वे बाहर नहीं निकल पाएंगे. जेन तिन्या ने अपनी मुठी कसकर पकड़ ली. फिर मेरे लिए एक खुनी रास्ता मारो. अपनी पूरी कोशिश करो और जितना हो सके उतने कुलियों को भेजो. हाँ, पूरे नौपरांत अराजकता में थे. उस समय का संकट अतीत की स्टार बीस्ट से 10,000 गुना अधिक गंभीर था. उसी समय, Divine Kingdom के खजाने में, ये जियाओ, जो तेजी से कानुनों की शक्ती को अफशोशित कर रहा था. मूल रूप से कुछ महसूस कर रहा था, जब वह वहां कानुनों की शक्ती को अफशोशित कर रहा था, तो उसे चुपचाप अपने दिमाग पर ध्यान के बिंद्रित करना था और चुटकार पाना था सभी विचलित करने वाले विचारों का। इसलिए वह यहां आशे पत्थर से समवाद भी नहीं कर पाए। हाला कि एक बिंदू था। ये जियाओ आखिरकार एक इश्वरिय समराथ था। इसलिए उनकी धरनाना केवल पहले से पहसूस कर सकता था। जिससे उसका मन व्याकुल हो गया। एक और वहन और प्रांतों को बचाना चाहता था लेकिन दूसरी और वह कानूनों की शक्ती के अफशोशन को काटने में असमर्थ था। इश्वरिय सामराज्य के खजाने में कानूनों की बहुत आधिक शक्ती थी इसके अलावा नियमों की शक्ती को नियंत्रित करना बेहद मुश्किल और बेहद अस्तिरस्तित्व था। यह परमानू शक्ती की तरह था। जरा सी चूप भी दुनिया के विनाश का कारण बन सकती है। ऐसा नहीं था कि उन्होंने कानूनों की शक्ती को आत्मसात करने से पहले चार महान देव कुलों से लड़ने के बारे में नहीं सोचा था। हाला कि चार महान देव कुलों के बहुत से लोग थे। वो एक समून को मार सकता था लेकिन वो उन सभी को नहीं मार सकता था। अगर उसने उन सभी को मार डाला तो कौन इस बात की गारंटी दे सकता ह कि बाद में और लोग नहीं आएंगे क्या होगा यदि बाद में आने वाले लोग भी तब थे जब वह कानूनों की शक्ती को अफशोशित कर रहा था क्या यह और भी अधिक शक्तिशाली देव कुलों को आकर शित करेगा इसलिए यह एक जूटा प्रस्ताव था जिसे बिल्कुल भी स्थापित नहीं किया जा सकता था जैसे ही उनका दिमाग गरबढ़ा गया एक के बाद एक मुसीबते आई ऐसा लगता था कि कानूनों की शक्ति ने ये जियाओ के दिल में अराजक्ता को भांप लिया था और हल्चल शुरू कर दी थी वह बहुत खतरनाक संकेत था कानूनों की एक अत्यंत अस्थिर और शक्तिशाली अतुलनिय शक्ति के रूप में एक बार अराजकता दिखाई देने पर यह निश्चित रूप से घातक होगा हाला कि उसी क्षण एक और भी शक्तिशाली शक्ति अचानक प्रकट हुई ये जियो का दिल घबरा गया लेकिन दूसरी पार्टी ने धीरे से कहा चिंता मत करो, पर्याप्त समयलो, हर चीज की अपनी नियती होती है जिस क्षण ये शब्द बोले गए, यह ऐसा था जैसे कोई जादूई शक्ति थी जिसने ये जियाओ के कुछ अराजक दिमाग को तुरंट शान्त कर दिया उसके बाद दूसरे पक्ष की मदद से ये जियाओ ने कानून की उर्जा को तेजी से आत्मसात कर लिया गती बहुत बढ़ गई, लेकिन आदेश जरा भी अराजक नहीं हुआ अंत में, कुछ ही समय बाद, ये जियाओ ने अपनी आखे खोली और उसके मुँँ के कोने थोड़े मुले हुए थे ये हो, चुका है, सभी कानून उर्जा पहले से ही उनकी शरीर में अफशोशित हो चुकी थी और भाविश्य में धीरे-धीरे परिश्कृत हो सकती थी उस समय, डिव्य सामराज्य का खजाना पहले ही अपने अस्तित्व का अर्थ हो चुका था ये जियो को कानून की उर्जा को दूसरों से छीनने के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं थी हाला कि वह मदद नहीं कर सकता था लेकिन अपने आसपास को उर्जन में देख रहा था अभी अभी मुझे लगा कि मैंने एक आवाज सुनी है जो बहुत हद तक मेरी जैसी थी अब यहां कोई क्यों नहीं है रहने भी दो शायद यह उनकी अपनी मनुवे ज्यानिक समस्या थी इसके अलावा भले ही वास्तव में कुछ था दूसरी पार्टी निश्चित रूप से उसकी मदद करेगी सद्भावना होती तो उस पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं थी सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा अब उप्रोक्त नौ प्रांतों का था यह चार महान देव कुल थे यह सोचकर यह जियाओ की आखे थोड़ी हिल गई और उसका शरीर तुरंत मौके से गायब हो गया नौ प्रांतों की जमीन पर विभिन शहर पहले से ही अस्त्व्यस्त थे चार महान देवता कभीले जुवान युवान कभीले को अच्छा समय नहीं देने के लिए द्रिर थे विशाल इंटिस्टेलर टेलिपोटेशन व्यून ने उन्हें बहुत सारे कुलों को ला दिया था उन में से मार्शल आर्ट मास्टर नदी पार करने वाली काप की तरह थे उन में से अंगिनत थे यद्यपी नौ प्रांतों के हुआन युवान कभीले ने ये जियाओ को एक इश्वरिय समराठ बनने का उपहार प्राप्त किया था उनकी खेती बहुत बढ़ गई थी हाला की एक उपहार अभी भी एक उपहार था इसके अलावा वे लोग ये जियाओ के ततकाल रिष्टेदार नहीं थे जैसे की उसके माता-पिता, भायक, पत्निया और बच्चे इसलिए उनके लिए उनस्तित्वों से तुलना करना स्वाभाविक रूप से असंभव था जो दशकों, सदियों या यहां तक की हजारों वर्षों तक श्रमसाध्य रूप से समवर्दित किये गए थे हर कोई अपनी पूरी ताकत से लड़ रहा था और हर जगा हराजकता थी यदि आध्यात्मिक वायूपोतों ने अपने रक्षात्मक अवरोध को सक्रिये नहीं किया होता, तो शायद वे वायूपोत भी उसी क्षन द्वस्थ हो गए होते निराशा और चीक पुकार की आवाजें जैसे जैसे वे लगातार आपस में जुरते गए चार महान देव कुलों के अधिक से अधिक मार्शल आर्ट मास्टर प्रकट हुए लडाई से सदमे की लहरे हर जगह थी, विस्फोर्ट हर जगह थे और विनाश की उर्जा हर जगह थी जयांगाई शहर में किन युयान मार्शल आर्ट अकादमी के चार महान देव कुलों के तीन गौड रियल मार्शल आर्ट मास्टर्स के साथ मारपीट का आदान प्रदान करने के लिए इंतजार कर रहा था उन में से दो इश्वरियक शेत्र के दूसरे चरण में थे और एक इश्वरियक शेत्र के तीसरे चरण में था उसने पहले भी लोगों के कई समूहों को आध्यात्मिक हवाय पोत पर भेजा था जब वह उस समय वापस आई और छात्रों के एक समूर को ले जाने वाली थी तो उसे चारमहान देव कुलों के मार्शल आर्ट मास्टर्स द्वारा लक्षित किया गया था दोनों पक्षों के पास लड़ने के अलावा कोई चारा नहीं था किन युयान ने उन में से तीन के खिलाफ अकेले लड़ाए लड़ी उसके पास केवल इश्वरी अक्षेत्र के तीसरे स्तर की साधना थी और उसे ये जियाओ की कृपा से यहां लाया गया था उसने संचलेशन करना बिलकुल भी समाप्त नहीं किया था उस समय यह अवश्यम्भावी था कि लड़ते समय वह शक्तिहीन महसूस करेगी फिर भी उसने उन छात्रों से बचने में कोई कसर नहीं छोड़ी कई दोर की लड़ाई के बाद उसके शरीर पर पहले से ही कई घाब थे और ताजे खून ने उसकी लंबी पोशाक को लाल कर दिया था सीनियर किन आपको जल्दी जाना चाहिए हमारे बारे में चिंता मत करो तुम अवश्य ही बच निकलने में समर्थ होगे चात्र सभी चिंतित थे और रो रहे थे किन युयान ने अपने चान्दी के दातों को कसकर भींच लिया बकवास की बात मत करो जब तक मेरी सांस बाकी है मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूंगा विप्रीद पक्ष के तीन लोग थंडे धन से मुस्कुराए आपका लहजा काफी सक्त है दुर्भाग्य से आपकी हड्डिया हमारी मुठी जितनी सक्त नहीं है उसे उसके रास्ते पर भेज दो इसी दोरान तीनों ने हमला कर दिया किन युयान महसूस कर सकती थी कि वो उस हमले का सामना नहीं कर सकती शायद वो ही यही था उस पल उसके दिमाग में उसके जीवन का अतीत कौंध गया अपने जीवन में उन्होंने ज्यादा तर खेती की वो कुछ लोगों और कुछ चीजों से मिली और उसके दिल में उससे भी कम लोग थे उसके दादा, उसके चाचा, लू वानवान का परिवार उसके रिष्टेदार और दोस्त सभी को उसके द्वारा हवाई पोत पर ले जाया गया था उसे अब चिंता करने की कोई बात नहीं थी अगर उसे अभी भी एक बात की चिंता थी तो वह बड़ा ललका होना चाहिए जिसे उसने पहले पसंद किया था किन यूवान को लगा कि उसका दिल पिघल गया जब उसे याद आया कि जब वह पढ़ता था तो वह हमेशा कितना कोमल दिखता था हाला कि उसे उसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं थी ऐसा इसलिए था क्योंकि उसके पास चिंता करने के लिए पहले से ही कोई और था जिया परिवार की जिया बिंगीं के पास एक महान स्थिती थी इसलिए वह उसकी रक्षा के लिए उसे पहले ही ले गई होगी। वह भी ठीक था, वह मन की शांती के साथ जा सकेगी। दूसरे पक्ष के हमले की रोशनी ने पहले ही उसकी आखों को चमका दिया था। वह आध्यात में कूर्जा जो उसने छोड़ी थी, अब उसकी तलवार उठाने के लिए पर्याप नहीं थी। वास्तव में यह उसके कमजोर शरीर को सहारा देने के लिए भी पर्याप नहीं था। अलविदा, हर कोई, इस खशन से, इस यूग को ये जियो के नाम से ब्रांडेट किया गया। अत्यदेक निराशा में किन यूयान ने अपनी आखें बंद कर ली और शांती से मौत का सामना किया। बूम, एक चौकाने वाले विसफोट के बाद फूराक शेत्र विसफोट के जटके से गिर गया। प्रचंद वायू चली और चारों दिशाओं में धूल उठी। सभी के कानों की सीटी की हवा अत्यंत कर्ण भेदी थी, मानों किसी के भी कान के परदे को खरोंच सकती हो। हाला कि किन यूयान ने महसूस किया कि उसके शरीर पर पहले चोट के अलावा कोई नई चोट नहीं थी। इससे वह थोड़ी हैरान हुई। क्या ऐसा हो सकता है कि विरोधी की चाले बहुत मजबूत थी। वह बहुत जल्दी मर गई और दर्द महसूस भी नहीं कर पाए। उसने धीरे-धीरे आखे खोलने की कोशिश की। उसके चारों और की धूल धीरे-धीरे गायब हो रही थी। उसके सामने की जमीन अप्रभावित थी जिसका अर्थ था कि प्रतिद्वंद्वी ने उस पर हमला नहीं किया। उसके सामने एक आक्विती प्रतीत हो रही थी। यह बहुत जाना पहचाना एहसास था लेकिन वह नहीं बता सकती थी कि यह कौन था। जब धूल पूरी तरह से छड़ गई और दूसरे पक्ष की पीट पूरी तरह से प्रकट हो गई तो उसकी सुंदर आखे तुरंत चौर हो गई और उसकी पुतलिया संकुचित हो गई। उसने क्या देखा? एक ऐसी शक्सियत जिससे वह बेहत परिचित थी। यह आखिरी व्यक्ति भी था जिसके बारे में उसने पहले सोचा था ये जियो। ये जियाओ ने वास्तव में उसके सामने ब्लॉक कर दिया था। फिर कि वह इस बात को लेकर भी बहुत स्पष्टी की शक्ती में वृद्धी भी सीमित थी। इसके अलावा अधिकांश वृद्धी पिछली ताकत नीव और योग्यता पराधारित थी। उदाहरं के लिए वह अचानक ही राजा के राज्य से परमेश्वर के राज्य के तीसरे स खराब थी। वह उससे ज्यादा मजबूत कैसे हो सकता है। हाला कि उसके सामने का व्यक्ती एक ऐसे अस्तित्व का विरोध करने के लिए स्पष्ट रूप से एक व्यक्ती पर निर्भर था जिसे वह अपने चरम पर भी विरोध नहीं कर सकती थी। वह क्या चल रहा था। लगता है मैं समय पर आ गया। ये जियाओ घूमा और मुस्कुराया। उस समय अन्य तीन गौड रियलम मार्शल आर्ट मास्टर्स ने देखा कि उनकी चालो को ये जियाओ ने रोप दिया था। उनकी आखे ठंडी हो गई और उनकी हत्या का इरादा और भी मजबूत हो गय मैं तुम्हें मार दूनगा। तीनों ने फिर हमला किया। उनके आकड़े तीन अलग-अलग दिशाओं से आए और सीधे ये जियाओ के चेहरे की ओर बढ़े। ध्यान से किन युयान डर के मारे चिल लाए। अगले ही पल उसने कुछ ऐसा देखा जिसे वह जीवन भर नही भूल पाएगी। तक्राना, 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 तीन आकृतियां जो उड़ने वाली थी बीच हवा में खूनी धुंद की तीन गेंदों में फट गई। तुरंत मारता है। ये जियों ने कुछ नहीं किया। उनमें से कुछ तुरंत मारे गए और मलबे में फट गए। अधिक से अधिक, उन्होंने केवल यही सोचा कि ये जियाओ उनमें से एक था, केवल किन युयान को पता था कि ये जियाओ के पास पहले कम साधना थी। उसमें अपनी दिव्या आत्मा को सक्रिय करने की क्षमता भी नहीं थी। बाद में उन्होंने अपनी दिव्या आत्म को एक प्रक्रिया से गुजना पड़ता है है ना अन्य स्थानों पर वधभी भी जारी था पर उसकी सड़क पर चीखने चिलाने की काफी आवाजे आ रही थी ये जियों ने अपनी मुस्कान वापस ले ली और एक तेज सास छोड़ी उसके बाद उसने आकाश का सामना किया औ और अपना दाहिना हाथ उपर उठाया ये जियों के नाम पर नौ प्रांतों पर आक्रमन करने वाले चार महान देव खुलों के सभी सदस्यों को मार दालो एक को भी जीवित नहीं छोड़ा चौकाने वाली आवाज ने किन योयान का दिल अचानक तापने लगा हाला कि जिस बात ने उसे और भी भयानक बना दिया वही यह थी कि अगले सेकंड में पूरे शहर में विसफोटक भणियों की एक अनवरत धारा निकलने लगी बैंग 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 विसफोटों की आवाजे अन कहे थे, फिर भी वह ऐसा करने में सक्षन था, क्या वह बहुत जादूई नहीं था, यहां तक कि महान इश्वरिय समरार भी शायद ऐसा नहीं कर सकते थे, है ना, ये जियो, उसने ये कैसे किया, ये जियो, तुम, तुम, किन युयान के दिल में एक बड़ा तूफान आ गया, उस वक्त वो इतनी शौक्ट थी कि बोल भी नहीं पा रही थी, ये जियो ने उदासिंता से कहा, मुझे अभी भी कुछ करना है, मैं पहले चुट्टी लूनगा, जैसे ही उन्होंने बोलना समाप्त किया, उनका फिगर तुरंत वहां से गायब हो गया जहां वह थे, उसी सम कुछ समझ चुकी थी, ये जियो कृपान तलवार अमर थी, कोई आश्चर्य नहीं, कोई आश्चर्य नहीं, ये जियाओ हमेशा आलसी धंग से पढ़ता था, जैसे कि उसने कभी भी साधना पर ध्यान नहीं दिया हो, तो यह इसलिए था क्योंकि उसे अब और खेती करने की आवश्यक्ता नहीं थी, वह पहले से ही बहुत मजबूत था, हास्यास पद बात यह थी कि वह अभी भी उसे चीजे दे रही थी, खेती करने में उसकी मदद करना चाहती थी, उस पल में ऐसा लगा कि उसे आखिरकार समझ आ गया है कि ये जियाओ के मन में उसके लिए कभी क कोई भावना क्यों नहीं थी, उसने शायद पहले कभी उसकी आखों में प्रवेश नहीं किया था, है ना, एक मार्शल आठ कौतुक में एक ननी चीटी के लिए भावनाए कैसे हो सकती है, यह तब था जब किन युयान ने एक आत्महीन मुसकान प्रकट की, तो वह व्यक्त बुब बनने के लिए साधना में रुची रखता था, कम से कम इस समय तो वह महिलाओं के साथ नहीं जुड़ना चाहता था, नौ प्रांतों के उपर आकाश में युन जुआ नयुवान और अन्य जो गतिरोध में लगे हुए थे, उन्होंने अचानक अपने में संधनित हो गया था, उसी समय प्रकाश की एक किरन जो इतनी तेज थी कि इसने किसी के रोंते खड़े कर दिये, तेज गति से तारोव वाले आकाश की ओर चली गई, एक पल में इसने सारे खून के कोहरे को बहा दिया, उस द्रिश्य को देखकर जिया शिनई तुरंत उत के वह तुरंत गायब हो गया जहां वह था और प्रकाश की उस किरन का पीछा किया, जब अन्य ईश्वरिय समराटों ने वह द्रिश्य देखा तो वे भी दोड़ पड़े, ये जियों ने स्पेस वार्पिंग मास्टरपीस तकनीक का इस्तेमाल नहीं किया ओ, तुरंत तारो भरे आकाश में पहुँच गये, इसके बजाए वह उड़ता था, जैसे ही उसने उड़ान भरी, उसने चार महान देवता वंच के सदस्यों के दिव्यरक्त को अफशोशित कर लिया, जो अभी अभी नौ प्रांतों के विभिन हिस्सों में मारे गये थे, हाला कि वे छोटे- एक बुच्छा थे और उसके लिए ज्यादा नहीं उगाते थे, चाहे मच्छर कितना भी छोटा क्यों नहों, फिर भी वह मास का एक टुकड़ा था, इश्वरिय समराट के क्षेत्र में उसकी साधना के उन्नत होने के बाद, ये जियाओ की उन्नती की गती पहले की तुलना में बहुत धीमी हो जाएगी, इसलिए चाहे कुछ भी हो, वह खुद को उपर उठाने का हर मौका नहीं गवाएगा, तारों भरे आकाश में, चार महान इश्वरिय समराटों ने हुआन युवान और नीदरलेंड के कुलों के तीन इश्वरिय समराटों को दबा दिया, सभ ताकृती उसकी पीट के पीछे अपने हाथों से आकाश में खड़ी थी, उसने उपर देखा और धीवे से कहा, क्या यहाज युवान देवता कभीले के उस लड़के के बारे में चिंता करने की आवश्रक्ता क्यों है, यहाँ लगभग कोई भी आपका मैच नहीं है, वह उ दासींता से मुस्कुराया, मैंने ओयांक शेंडे ने कहा है कि मैंने जो कहा है, मुझे वह करना चाहिए, मैंने कहा कि मैं चाहता हूँ कि वह बिना कभरिस्तान के मर जाए, इसलिए मैं चाहता हूँ कि वह बिना कभरगाह के मर जाए, उसे कोई नहीं बचा सकता, यह मैंने क युद्ध के मैदान में चार इश्वरिय समराथ जो मूल रूप से उपरी हाथ रखते थे उस आभा को महसूस करते हुए और भी उत्साहित हो गए। दूसरी पार्टी ने बहुत से इश्वरिय समराथ भेजे थे वे शायद अब और नहीं टिक पाएंगे। जब वे चार इश्वरिय समराथों के विरुद्ध लड़े तो उन्हें पहले ही बहुत चोटे लग चुकी थी। नए इश्वरिय समराथों के शामिल होने से वे शायद कुछ सांसे भी नहीं रोब पाएंगे। चार महान देव कुलों में से एक इश्वरिय समराथ ने अचानक नौ प्रांतों के दिशा से चांदी की रोषनी की एक लखीर देखी। जब उसने चांदी की रोशनी की उस लकीर को देखा, तो वो मदद नहीं कर सका और अपना सिर नीचे का लिया और आश्चर्य से देखा. वो क्या है? जैसा कि उन्होंने कहा कि प्रकाश की लकीर एक पल में आ गई. इससे पहले कि वो कोई प्रतिक्रिया कर पाता, उसके सीने में दर्द महसूस हुआ. उनके पूरे शरीर को तुरंट अनैच्छिक रूप से पीछे की और उर्ते हुए भेजा गया. क्या हुआ? उस पर हमला किया गया. यह किसने किया? वो इतना तेज कैसे हो सकता है? इसके अलावा, वो एक इश्वरिय सम्राट था. एक इश्वरिय सम्राट के मजबूत शरीर के साथ उसे एक पल में कैसे ख़देड़ा जा सकता था? हाला कि वास्तविक्ता ने उससे बताया कि उसकी चेतना कम हो रही थी और वो धीरे-धीरे अंधेरे में डूब रहा था. वो मर चुका था. वो किस्म जो पूरी तरह से मर चुकी थी. उस खशंग अन्य तीन इश्वरिय सम्राटों के भाव बदल गए. दी एमेनिट एक दुश्मन का हमला है. उनके पास वास्तव में एक बैकप योजना है. कितना शक्तिशाली आभा है? यह उर्जा शायद हमसे नहीं हारती. वो है एक इश्वरिय सम्राट भी है. युन कांत कियोंग और अन्य लोगों के भाव भी बदल गए. उन तीनों ने जल्दी से अपना सेर घुमाया और देखा कि नो रंगों का प्रकाश उलका की तरह तेजी से तारों वाले आकाश की ओर उर रहा है. नो रंगों वाली रोश्नी के भीतर एक व्यक्ति धीरे धीरे अपने हाथों को अपनी पीच के पीछे करके चला गया. उसने जो आत्म वि आप ट्रिपान तलवार अमर नहीं हो सकते है ना. ये जियो ने सिर हिलाया और एक फीकी मुस्कान के साथ कहा कितना समय हो गया है. सीनियर यून मुझे पहले से ही नहीं पहचान सकते. यूँ चानकिंग शर्मिंदगी से मुस्कोराई. पहले इश्वरिय समराट की कबर में उसने कवच और हेलमेट पहन रखा था. यूँ चानकिंग ने अपना असली चहरा नहीं देखा.